Hello everyone, good afternoon. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब अच्छे होंगे। स्वागत है आपका एक बार फिर से TopCoaching YouTube Channel पे। मेरा नाम है शिखर सिंह और आज वही अपना जो Shaktiman Batch चल रहा था उसके अंडर आज से अपन सैंपल पेपर सॉल्व करेंगे साइंस का। आज अपन साइंस का करने वाले हैं, फिर आप मैथ्स का भी करेंगे, ठीक है। तो आज अपन साइंस का सॉल्व करने वाले हैं। क्लास टेंथ वालों फटाफट आ जाओ, कहानी करते हैं स्टार्ट। पता होगा जो मैंने मतलब हम लोगों ने जो बैच स्टार्ट किया था धुरंधर था क्लास ट्वेल्थ का, और जो Shaktiman Batch है क्लास टेंथ में, इसके अंडर oneshot चल रहे थे बढ़िया तरीके से, मेंटी चल रही है। आज से अपन सैंपल पेपर सॉल्व करेंगे जब तक एग्जाम नहीं हो जाते, ठीक है। तो अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे वो ध्यान से सुनना। देखो साइंस में आपको पता होगा हम लोग मतलब फिजिक्स की फैकल्टी अलग है, मैं केमिस्ट्री पढ़ाता हूँ, बायो वाली फैकल्टी अलग है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, जैसे सेक्शन है आपके A B C D E ऐसे सेक्शन है, तो पहले मैं सेक्शन ए के केमिस्ट्री वाले सॉल्व कर दूंगा, then physics वाले सर आएंगे वो सॉल्व करेंगे, फिर बायो की मैम आएंगी वो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो आप समझ गए ना कि पहले section A chemistry physics bio, फिर section B chemistry physics bio, ऐसे चलेगा ताकि तुम लोग अच्छे से डिफरेंशिएट कर पाओ और फिर मजा आएगा, ठीक है। तो एक बारी सारे दोस्तों आ जाओ, सेशन शेयर करो अपने दोस्तों के साथ जो भी आपके दोस्त हैं क्लास टेंथ में, फिर अपन आज की कहानी करते हैं स्टार्ट। आ जाओ भाई, कुणाल, अशोक, सुमित, रिया, सोनम, आस्था, अशोक, नीरज, सभी को गुड आफ्टरनून दोस्त। I hope तुम लोग बढ़िया तरीके से पढ़ लोगे और उसी पढ़ाई को चेक करने के लिए आज अपन क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। पूरा पूरा सैंपल पेपर आज सॉल्व कर लेते हैं। चलने से पहले पता होगा आपको ये अपना क्रैश कोर्स चल रहा है जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो इसके अंडर ही ये सारी चीज़ें चल रही है। oneshot चल रहे हैं, आपको पता होगा डेली चलता है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो सब कुछ आपको मिलती है। और क्या क्या चल रहा है देखो, oneshot है, सैंपल पेपर शुरू हो गया आज से, मेंटी तो चली रही है, और डाउट सेशन तो तुम लोग अपने Telegram Group पे तुम लोग भेजते ही रहते हो, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। शेड्यूल के हिसाब से ये शेड्यूल है। आज अपना सैंपल पेपर हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया है, then आपके जो अपकमिंग है वो देख लेना, P Y Qs, oneshot, तो सब कुछ आपको मिलेगा। देख लो प्रोबेबिलिटी, सम एप्लीकेशन, ये सब आगे की कहानी है, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो और बने रहिए चैनल पे। सब कुछ आपको कंटेंट सिस्टमेटिक फॉर्म में मिलेगा और तुम इतने पैसे खर्च करते हो इधर उधर, उससे अच्छा तुम यहाँ पढ़ो। यहाँ पे हर एक कंटेंट पहले तो फ्री ऑफ कॉस्ट है, फ्री ऑफ कॉस्ट साइड में रखो, क्वालिटी कंटेंट है दोस्त, हर चीज़ आपको सिस्टमेटिक फॉर्म में मिलेगी, बस पढ़ाई करो, मार्क्स आपके कहीं नहीं जाएंगे, इस बात की गारंटी है, ठीक है भाई। सोनम, रिया, अशोक, सभी को गुड आफ्टरनून। यस, एक बारी मैं अपना यूट्यूब स्टार्ट कर लेता हूँ। चलते हैं आज के सैंपल पेपर सॉल्व करते हैं। तो ये सारी कहानी दोस्त चलती रहेंगी, आप लोग प्लीज़ चैनल पे बने रहिएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब करके रखना क्योंकि आगे के और सैंपल पेपर अपन सॉल्व करेंगे। एनीवे, आगे बढ़ने से पहले ये तो आप सबको पता होगा पच्चीस नंबर की आपकी क्या केमिस्ट्री आएगी।
देन यहाँ पे आपका कुछ मतलब बायो जो थोड़े ज़्यादा नंबर की आती है और पच्चीस ही नंबर का आपका एग्जैक्ट फिजिक्स आने वाली है, ठीक है। तीस नंबर जो बचे रहेंगे वो बायो है, ठीक, ऐसे डिवाइडेड है। और ये तो सब आपको पता होगा, अरे मैं दिखा रहा हूँ, ये सैंपल पेपर है पूरा पूरा, ऐसा ही डिट्टो आएगा पेपर भी, ठीक है। सेक्शन ए में बीस क्वेश्चन एक नंबर के, सेक्शन बी दो नंबर, सेक्शन सी तीन नंबर, सेक्शन डी पांच नंबर और सेक्शन ई में आपको पता है केस बेस्ड स्टडी क्वेश्चन आते हैं जो कि चार नंबर के होते हैं। क्लियर? अपन बढ़ते हैं आगे और चलते हैं पहले क्वेश्चन पे। आ जाओ भाई, कौन कौन साथी जुड़ गए हैं? सोनम, दीपक, प्रिंस, सरगम, गुड आफ्टरनून दो सभी को। सुमित, यार, कुंदन, महीप, भारद्वाज, बहुत बढ़िया। चलते हैं और ये है आज का अपना पहला क्वेश्चन। मैंने आपको पहले बता दिया है, मैं पहले सेक्शन ए के केमिस्ट्री के क्वेश्चन सॉल्व करूंगा, देन फिजिक्स वाले सर फिजिक्स के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, फिर आपकी बायो वाली मैम आएंगी। क्लियर है? क्वेश्चन करते हैं और आंसर देना स्टार्ट हो जाओ। सबका मतलब आज जो भी तुम पढ़ने वाले हो सबके वन शॉट्स कंप्लीट है। वन शॉट एज इन मतलब एक ही वीडियो में सब कुछ कंप्लीट है। तो अगर आपने वो मिस कर दिया है तो वो भी मैं फटाफट दिखा देता हूं। यहां पे नीचे जाना, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, देखो उधर, ठीक है। अगर आप इसको खोलोगे यहां पे, यस, ये वाली सीरीज है शक्तिमान सीरीज दोस्त, इधर आपको सब कुछ मिल जाएगा, वन शॉट वन शॉट जो भी आपको चाहिए रहेगा मैथ्स और साइंस के मिल जाएंगे। यस, एनीवे अपन चलते हैं और आंसर दो अब फटाफट इसका। क्या लिखा हुआ है? On heating ferrous sulphate, Bhavna observed that it turns into brown colour substance which also releases foul smelling as shown in the given. मतलब क्या है, एक बीकर है, मतलब ये तो तुम्हारा टेस्ट ट्यूब है, नीचे से बंसन बर्नर लगा हुआ है, इसमें थोड़ा सा फेरस सल्फेट पड़ा है, ठीक। तो जब इसको हीट किया तो यहां से गैस निकली निकली S O two S O three gas. बहुत बढ़िया। पूछा क्या है सुनना, help to identify what type of reaction has been taken place. तो डिकम्पोजिशन है, डिस्प्लेसमेंट है, कॉम्बिनेशन है, या फिर नन ऑफ दीज। इजी है, इजी है। यहां पे मैंने सिर्फ एक डाला है, एक कंपाउंड डाला है और मुझे दो गैसेस मिल रही हैं। तो अब अपना दिमाग लगाओ। हाँ भाई, आंसर तो आना स्टार्ट हो गए हैं। यहां पे तो सबने ठीक दिया है तरुण भाई को छोड़ के। तरुण भाई बी कह रहे हैं, बाकी सब ए ही कह रहे हैं। अब तुम लोग इतना ए कह रहे हो तो दोस्त ए ही होगा। होगा क्यों, सुनो फटाफट। क्या है, F E S O four है। ये लोग क्या कर रहे हैं, F E S O को हीट किया, F E S O four. जब आप इसको हीट करते हो होता क्या है ना, ये तीन तीन टाइप में टूट जाता है, टूटना, ठीक है, एक ही तुम्हारा कहा गया decomposition reaction, when a single reactant decompose to form two और मोर देन टू कंपाउंड। तो ये जब डिकम्पोज होता है तो ये F E two O three plus S O two plus S O three बनाता है। दोस्त इंपॉर्टेंट है, आगे भी एक क्वेश्चन इस सैंपल पेपर में आएगा तो ध्यान रखना। तो आंसर क्या है मेरा, डिकम्पोजिशन रिएक्शन। ये रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, ये रिएक्शन इंपॉर्टेंट है।
यस ए, बहुत बढ़िया, सब लोगों ने ठीक किया है। जो भी जुड़े हुए हैं प्लीज ऐसे सेशन चलते रहेंगे, तो मैं नहीं चाहता तुम लोगों की ये सारी चीजें मिस हो जाएं। बने रहिए चैनल पे, तो जितना भी नोटिफिकेशन आएगा तो आप सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबा के रखना, ठीक है। ये सारी चीजें आपको डेली मिलेंगी। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर सेकंड पे। देखो है केमिस्ट्री का क्वेश्चन नंबर सेकंड, पर यहाँ फिफ्थ लिखा हुआ है, क्यों? क्योंकि बीच में फिजिक्स और बायो के क्वेश्चन है, तो पहले मैं केमिस्ट्री करा देता हूँ, फिर फिजिक्स, फिर बायो करेंगे। पूरा सैंपल पेपर ऐसे सॉल्व करेंगे। यस आ जाओ भाई, राम राम दीपू कुमार, डिकम्पोजिशन सोनम सिंह सही है, बाकी प्रिंस, वेद, दिव्यांशु तुम लोग भी ठीक कह रहे हो, रोशन, असीम, आस्था मनोचा, अक्षता मेवारा सही है। अब आए हैं गुलशन, गुलशन भी पढ़ाई करते हैं, गुलशन भी लैब में जाते हैं, इन्होंने भी रिएक्शन करी, क्या किया? Gulshan wants to write a balanced chemical equation for the following chemical reaction. ठीक, मतलब ये मेरे रिएक्टेंट है, कंबाइन करते हैं, दो प्रोडक्ट बनाते हैं, बहुत बढ़िया। यहां पे दे भी रखा है, बस तुम्हें बैलेंसिंग करनी है, बहुत ईजी है, फटाफट बताओ। हाँ भाई आर्यन लकी बताओ बताओ। देखो बैलेंसिंग कुछ नहीं है, बहुत ईजी। अगर तुम्हें चेक करना है इसमें बैलेंस, सबसे पहले तुम इसका जानोगे भैया बैलेंस करते क्यों है रिएक्शन, तुम करके बैठ गए, क्यों कर रहे हैं भाई? देखो लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन पढ़े, लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन में दो लॉ होते हैं, law of conservation of mass और लॉ ऑफ डेफिनेट प्रोपोर्शन। जो आपका law of conservation of mass है वो यहां अप्लाई होता है कि जितना मैं रिएक्टेंट में मास लूंगा उतना ही मुझे प्रोडक्ट में मिलेगा। एनीवे अब मुझे रिएक्शन बैलेंस करनी है। देखो BaCl2 Al2SO4 का whole thrice BSO4 AlCl3, बहुत बढ़िया। बस काउंट करो बराबर एटम्स है या नहीं है। यहां बेरियम के तीन, बेरियम के तीन, क्लोरीन छह, छह है, ये थ्री टू जा सिक्स, यहाँ क्लोरीन कितना है थ्री टू जा सिक्स, बहुत बढ़िया। एल्यूमिनियम भी दो है, एल्यूमिनियम भी दो है, सल्फर तीन, सल्फर यहाँ पे भी तीन है, फिर ऑक्सीजन फोर थ्री जा ट्वेल्व, ऑक्सीजन फोर थ्री जा ट्वेल्व, ये तो पहली वाली ही है, पहली वाली ही है। ए कौन कौन बोल रहा है? हाँ भाई लकी बलानी सही बोला है, to satisfy the law of conservation of mass, that is correct. Type all one, yes A है, ए तुम लोगों ने सही दिया है, आंसर ए ही है, पहला वाला ही है। कुछ नहीं करना होता है भाई, एटम काउंट करो रिएक्टेंट के, एटम काउंट करो प्रोडक्ट के, अगर बराबर है तो law of conservation of mass satisfy हो रहा है, दैट मींस रिएक्शन मेरी बैलेंस्ड है। क्लियर है? अगर आपको नहीं पता है रिएक्शन कैसे बैलेंस करनी है तो डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहां oneshot करा रखा है मैंने, पहला ही चैप्टर है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, उसका क्वेश्चन है। क्लियर? यस। अपन चलते हैं आगे और आ गए हैं अपना असर्शन और रीजन वाले पार्ट पे। देखना, बताओ भाई, ये थोड़े से ट्रिकी होते हैं, समझ आया? ये थोड़े से ट्रिकी होते हैं क्योंकि तुम लोगों को, तुम लोग इतना तो समझ जाते हो कि सही है गलत है, पर जब ये आता है मेरा कि दोनों करेक्ट हैं पर ए इज नॉट, मतलब उसका वो सेटिस्फैक्शन है या नहीं है, उसका आंसर है या नहीं है, उसमें फंस जाते हो। तो इसलिए असर्शन एंड रीजन की प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट है।
यस, यहाँ तो सब लोग सही ही दे रहे हैं, बढ़िया पढ़ाई चल रही है, इसका मतलब तुम लोगों की है, बढ़िया तरीके से पढ़ रहे हो। आ जाओ सॉल्व करो इसे। Hydrogen is not included in the activity series of metal. अच्छा ऐसा ये बोल रहा है, ठीक। उसके बाद like other metals hydrogen can lose electrons to form positive ions. तो बताओ ये दोनों बात सही है या ये दोनों बात गलत है? अगर दोनों बात सही है तो सही है, तो पहली वाली दूसरी वाली का रीजन है या नहीं है, मतलब इसको सेटिस्फाई कर रही है या नहीं कर रही है, वो बताओ। सबसे पहले देखना, hydrogen is not included in the activity series. पागल हो गए हैं क्या ये? भाई हाइड्रोजन ही मेरा रेफरेंस होता है, इसके ऊपर ज्यादा मतलब जो हाइड्रोजन को रिड्यूस कर सकती है वो ऊपर और उसके नीचे जैसे कॉपर आती है, मरकरी आती है, ठीक। आंसर तुम लोगों को क्या आया? डी। कोई ए कह रहा है, कोई डी कह रहा है। देखो ए तो गलत है, इतनी बात पक्की है, मतलब A is false, A is false यहां लिखा हुआ है, और कहीं है बोथ ए, और तो कहीं है ही नहीं। डी होगा वैसे तो, पर ऐसे छोड़ेंगे नहीं, पूरा करेंगे। Like other metals hydrogen can lose electrons to form positive ion, सही बात है, सही बात है। अरे वहां जाओ ना, एल्कली मेटल्स, हाइड्रोजन है कहां? हाइड्रोजन इधर होता है, है लीना की, है लीना की रब से फरियाद, सही है। तो हाइड्रोजन किसके नीचे आ रहा है? लिथियम। लिथियम क्या होता है बताना? Hydrogen helium lithium two comma one, और ये होता है तुम्हारा वन। तो भैया एक इलेक्ट्रॉन लूज करके तभी तो एच पॉजिटिव शो करता है। समझ में आया? सही। तो ये वाली बात बिल्कुल गलत, ये बात सही, तो A is false, R is true. D वाले कौन है? बहुत बढ़िया, प्रेम बिष्ट, सॉरी प्रमेश बिष्ट, पहाड़ी बॉय का भी ठीक है, सोनम भी आंसर सही बता रही है। H is included in activity series, Sanjana Pal, that is correct. हाँ उससे कम नीचे होते हैं, बहुत बढ़िया। ए नहीं होगा मही भारद्वाज, खुद गलत बता रहे हो, बाकी दूसरों को भी बोल रहे हो कि भैया मैंने सही किया है, पहले तुम तो अपना सही कर लो। ठीक है, चलते हैं अपन आगे। सेवनटीन्थ में किसी को कोई दिक्कत? हाँ भाई शेयर कर दो यार, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। अब यहाँ पे चैट में भी बोल रहे हैं तो शेयर कर दो, मजा आ रहा है, कुछ नया सीखने को मिल रहा है तो प्लीज वीडियो लाइक करिएगा, बाकी अपने दोस्तों को बुला लो। और ऐसे ही सेशन चलते रहेंगे। पता होगा बहुत सारे बच्चे यहाँ पुराने जुड़े हुए हैं तो पता होगा कि भाई अपना oneshot oneshot वो भी चलता रहता है, तो बने रहिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबा के रखना, क्योंकि तुम लोग सब्सक्राइब करके चले जाते हो, नोटिफिकेशन आता नहीं है, क्या फायदा। ठीक, चलते हैं अपन आगे। आ जाओ क्वेश्चन नंबर एटीन पे। क्या है assertion reason? A reaction between a metal and nitric acid does not evolve hydrogen gas. अच्छा ये मतलब बात बोल रहा है, तुम लोगों को बतानी है सही है गलत है। उसके बाद reason, nitric acid is a strong oxidising agent. बताओ भाई क्या होगा? Reaction between metal and a nitric acid. देखो मेटल मैंने मान लिया एम, नाइट्रिक एसिड तुम लोगों को पता है क्या होता है, एच एन ओ थ्री, ठीक है। Does not involve hydrogen gas, ये बात सही है या गलत है बताओ फटाफट।
आर रजनीश कुमार, आर क्या नहीं समझ आया उसमें? पीछे वाले में, पीछे वाले में तो अरे hydrogen can lose electron, hydrogen electron lose कर सकता है, एच पॉजिटिव बना सकता है, तो ये बात तो सही है, ये बात तो सही है। बोलो समझ आया हो तो। हाँ भाई, इसका किस किसने क्या आंसर दिया बताओ, देख लेते हैं। यहां प्रिंस पंडित सही कह रहे हैं, आर्यन का भी ठीक है, UP gamer, lucky Balani, Deepu Kumar, astro, इन सब का गलत है। देखो गलत कैसे सुनना, ये तुम लोगों को पता है कि मेटल के साथ कोई भी मेटल है अगर मैं एसिड से रिएक्ट कराऊंगा तो वो हाइड्रोजन गैस लिबरेट करती है, लेकिन नाइट्रिक एसिड ऐसा नहीं करता। क्यों? क्योंकि उसका रीजन इधर लिखा हुआ है, ये बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का मतलब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, अरे एलआईसी एजेंट सुने, एलआईसी एजेंट क्या करते हैं, तुम्हारी एलआईसी कराते हैं, तो ऐसे ही ऑक्सीडाइजिंग एजेंट तुम्हारा ऑक्सीडेशन कराएगा, खुद का रिडक्शन। अरे बहुत कंफ्यूजन लगेगा तुम्हें सर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, भैया एजेंट दूसरे का कराता है, एलआईसी एजेंट वाला अपनी एलआईसी कराता तो नहीं फिरेगा ना, ठीक है। अगर इतना समझ आ गया तो देखो एच एन ओ थ्री यहां से अब बनता क्या है, यहां से निकलती है तुम्हारी एन ओ टू गैस निकलती है, ठीक, और थोड़ा बहुत तो तुम्हारी हाइड्रोजन भी यहां से एच टू की फॉर्म में निकल जाती है। कहने का मतलब यह है कि मेरी एच टू नहीं आता है, ठीक है। तो ऊपर क्या लिखा हुआ है, बात तो सही है, बात सही है, और उसको बढ़िया तरीके से एक्सप्लेन भी किया गया है। अब तुम्हारे मन में डाउट आ रहा होगा सर एच एन ओ थ्री इतना स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है क्यों? इसके लिए तुम नाइट्रोजन के पास जाओ, नाइट्रोजन के पास गए, नाइट्रोजन की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालो। देखो एच एन ओ थ्री है, इसकी क्या होगी वन, इसकी क्या होगी, मैंने एक्स मान ली, यहां से क्या आएगा six is equal to zero, तो जो एक्स आया क्या आ गया प्लस फाइव, प्लस फाइव। इसका मतलब ये हुआ कि नाइट्रोजन मेरा अपनी हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में, अब वो हाईएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट में है तो अब इसके पास ये ऑप्शन नहीं है कि ये प्लस सिक्स प्लस सेवन में तो जा ही नहीं सकता, तो इसके पास यही है कि भाई प्लस फोर या फिर प्लस थ्री में आएगा, और जब ये नीचे आएगा तो खुद का रिडक्शन करेगा और दूसरे का ऑक्सीडेशन। कौन कौन है ए वाले? Sir because M G and M N में मेटल डिस्प्लेस कर देते हैं। तरुण सही है भाई, बहुत बढ़िया। आस्था मनोज मैंने दे दिया एग्जाम्पल, तो इसका क्या हुआ, इसका है आंसर ए, ठीक। तो both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of A, सही है, ठीक है, बहुत बढ़िया। आस्था मनोज यहां पर मैंने रिएक्शन लिख दी है। अब बढ़ते हैं अपन आगे, ठीक, ये हो गया। अब देखो आ गए हैं तुम्हारे फिजिक्स वाले क्वेश्चन, तो फिजिक्स वाले मैं तो करूंगा नहीं, मुझे आते भी नहीं है, मुझे तो बस केमिस्ट्री आती है, जो कि मैंने बढ़िया तरीके से तुम्हें बता दिया है। अब एक काम करते हैं, हाँ भाई लेट गाय को आ रहे हो भाई नीरज, और तुम लोग प्लीज दीपू की बात सुन लो और वाला काम कर दो। अब एक काम करते हैं, फटाफट फिजिक्स वाले सर को बुलाते हैं, उनके क्वेश्चंस करेंगे, देन बायो के करेंगे, उसके बाद जैसे ही सेक्शन ए कंप्लीट हो जाएगा फिर मैं वापस आके तुम्हारी केमिस्ट्री सेक्शन बी से सॉल्व करूंगा। चले आ जाओ सर।
गुड आफ्टरनून गाइस, कैसे हो आप सभी? अच्छे से पढ़ाया सर ने? अरे बहुत मज़ा आया यार सुन के मुझे भी। चलिए तो अब बात करते हैं फिजिक्स की, ठीक है। और ये आपका इस वाले सैम्पल पेपर में पहला क्वेश्चन है, एमसीक्यू टाइप है, ठीक है। और आपके कौन से क्वेश्चन पे डिपेंड है, आपके कौन से कॉन्सेप्ट पे डिपेंड है, डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट। तो which diagram displays the electrical circuit for a home. हमारे होम में इनमें से कौन सा डायग्राम है जो आपका सही है, जो हमारे होम में आपका इलेक्ट्रिकल सर्किट होता है कौन सा सही है। तो गाइज हम बहुत अच्छे से जानते हैं क्या कि हमारे उसमें तीन वायर होती है, एक अर्थ वायर होती है, ठीक, एक होती है आपकी लाइव वायर, ठीक, और एक होती है आपकी न्यूट्रल वायर। तो ये आपकी तीन वायर होती है, अर्थ, ठीक, उसके बाद आता आपका लाइव और उसके बाद आता आपका न्यूट्रल। उसके बाद हम चेक करते हैं कि इनमें से कौन सा सही है। आइए एक बार देख लेते हैं भाई, इसमें अर्थ वायर है, लाइव वायर है, न्यूट्रल वायर है, ठीक है। अर्थ वायर आपके कहाँ कनेक्ट होती है, आपके एक बोर्ड से कनेक्ट होती है और वो बिल्कुल आपके एंड में होती है, मतलब अर्थ में दाब दिया जाता है ताकि आपके घर में इलेक्ट्रिक शॉर्ट सर्किट ना हो, ठीक है। लाइव वायर और न्यूट्रल वायर एक साथ जाते हैं, पहले वो आपके फ्यूज से कनेक्ट होते हैं, फिर आपके मीटर से, भाई बिल्कुल सही दे रखा रखा है, फिर आपका डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स, फिर वहाँ से आपके सर्किट में, ठीक। तो इसका मतलब ए तो भाई यहाँ पे दिख रहा है, बिल्कुल सही है। बाकी बी में देखें तो बी में आपके दो ही वायर दे रखे हैं, न्यूट्रल और लाइव वायर, मतलब ये आपका गलत है, दिख रहा है भाई साफ, ये तो है नहीं। इसमें देखें लाइव वायर न्यूट्रल, ये भी गलत, अर्थ वायर दिखाई नहीं रखा। इसमें दिखा रखा लाइव वायर ऊपर, अर्थ वायर बीच में, ये तो ये भी गलत। तो राइट ऑप्शन कौन सा होगा गाइस, ए। क्या सभी सहमत हैं इस बात से? चलिए, तो काफ़ी बच्चों ने यहाँ पे ऑलरेडी ऑप्शन दे दिया है, एज I can see भाई, आर्यन, बबली, सोनम, ठीक है, गुड आफ्टरनून बीना, ओके दीपक भाई आंसर भी दे देते हैं यार। चलिए बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही, ठीक है, ए होगा, ठीक है, बहुत बढ़िया, ठीक है महीप, हम बात मान गए आपकी, ए ही होगा भाई। बहुत अच्छे से हमने इस कॉन्सेप्ट को समझ लिया, ठीक है, बहुत ईजी क्वेश्चन था। अब आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन की। इस सैंपल पेपर में जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है आपका question number eight, which of the following statements about magnetic field of magnetic field is incorrect. क्या बोला है, इनकरेक्ट कौन सा है, कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो गलत है। तो बहुत अच्छे से क्वेश्चन पढ़ लो, कुछ बच्चे जल्दीबाजी में क्या करते हैं, अच्छा ये है तो भाई फटाक से कर दिया, नहीं, क्वेश्चन पढ़ो, इनकरेक्ट ढूंढना है। चलिए तो पहले देखते हैं ए ऑप्शन में क्या बोला, the north pole of a magnetic compass is assumed to point in the direction of the magnetic field at a point. यानी अगर आपका कोई मैग्नेटिक फील्ड, मान के चलो कि मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ये है और आपका कोई कंपास नीडल होती है इस तरीके से, तो उसमें आप डिफ्लेक्शन देखते हो तो क्या देखते हो कि नॉर्थ पोल आपका इसके तरफ डिफ्लेक्ट होता है, साउथ उसके अपोजिट जाता है। अगर आप इसको नीचे रखोगे तो नॉर्थ ऐसे, मतलब नॉर्थ ही आपका डिफ्लेक्ट होता है। इस बात को ध्यान रखना बहुत अच्छे से। तो पहला आपका सही है गाइस, तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे, फर्स्ट वन इज करेक्ट। दूसरा, magnetic field lines are curled close lines. भाई ये तो हमने प्रॉपर्टी में पढ़ा है, यस, कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आपकी क्लोज लूप होती हैं, वही यहाँ पे इन्होंने बोला।
तीसरा, zero field strength is represented by parallel and evenly spaced magnetic field lines. क्या बोल रहा है? ये बोल रहा है जो आपके पैरेलल मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती हैं वो शो करता है जीरो स्ट्रेंथ को, मतलब ये शो करता है कि आपका मैग्नेटिक फील्ड की जो स्ट्रेंथ है वो जीरो है। क्या ऐसा है? सोच के बताना मुझे। आगे बढ़ते हैं। The degree of closeness of the field lines indicate the relative strength of the magnetic field. बिल्कुल सही, मैंने आपको प्रॉपर्टी में पढ़ाया हुआ है कि जहां पे मैग्नेटिक फील्ड जितनी ज़्यादा पास में होती है वहां पे उतना ज़्यादा आपका स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड होता है। तो इसका मतलब सी आपका कहीं ना कहीं यहाँ पे खटक रहा है आपके माइंड में, होना भी चाहिए, क्योंकि अगर आपके पैरेलल मैग्नेटिक फील्ड लाइंस है तो भाई इसका मतलब ये होता है, क्या मतलब होता है? That magnetic field is uniform, magnetic field is uniform, ना कि magnetic field strength is zero. Uniform magnet, magnetic field को रिप्रेजेंट करती हैं आपकी पैरेलल लाइंस। तो यहाँ पे ऑप्शन कौन सा है गाइस? आपका सी इनकरेक्ट है, इसलिए हम इसको टिक करेंगे। आई बात समझ में? चलिए हाँ, बहुत बढ़िया। तो काफ़ी बच्चों ने यहाँ पे सही जवाब दिया है। बच्चा कौन सा सैंपल पेपर है इस बात में आप ना घुसे, हम आपको बता देंगे, हर एक नोट्स आपको मिल जाएगा, ठीक है। आपने अगर हमारे Telegram Group को ज्वाइन कर रखा है, जो यहाँ के आपके डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रखा होगा, उसमें जाएं, ग्रुप को ज्वाइन करें, आपको हर एक चीज़ प्रोवाइड हो जाएगी, ठीक है। चलिए गाइस, हाँ हाँ सही है भाई, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए आई होप आप सभी को अच्छी चीज़ समझ में आ गई। यहाँ पे भाई ए किसने बोला? अरे समीर, अरे समीर भाई ए कैसे हो जाएगा यार, ए कैसे हो जाएगा, आप खुद सोचो, ठीक है। तो राइट आंसर सी है। अब आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं हम question number 13। Light refraction on a mirror is depicted, depicted in the figure. मतलब इस फिगर में डेपिक्ट कर रखा है, लगा रखा है आपके सामने एक डायग्राम। ये किसका डायग्राम है? ये आपका रिफ्लेक्टेड रे, ठीक है। चलिए गाइस थोड़ा सा क्वेश्चन में यहाँ पे गड़बड़ लिख रही है, यहाँ पे लिख रहा है लाइट रिफ्रैक्शन, लेकिन इस क्वेश्चन में देखें आप यहाँ पे ये जो डायग्राम है ये किसका है? रिफ्लेक्शन का। तो ये थोड़ा सा कई बार हो जाता है, ये रिफ्लेक्शन है, ठीक है। Light reflection on a mirror is depicted at the figure. तो आप यहाँ देख सकते हो कि आपके सामने रिफ्लेक्शन वाला पार्ट दिखा रखा है, इसका डायग्राम दिखा रखा है। अब इसमें इन्होंने क्या पूछा है क्वेश्चन में, what conclusion can be drawn from the figure. इस फिगर से आपको क्या कंक्लूजन मिलता है? पहला कि angle of incidence and reflection at the point of reflection all line on the same plane. अच्छा, ये कह रहा है कि angle of incidence, angle of reflection और आपका वो पॉइंट जहां पे रिफ्लेक्शन हो रहा है, जिसको हम पॉइंट ऑफ इंसिडेंस भी कह देते हैं, ये तीनों सेम प्लेन में। ठीक है, इसने बात कही, हमें समझ में आ गई, बट ये कंप्लीट नहीं लग रही है। Angle of incidence and normal, यानी एंगल ऑफ इंसिडेंस ये और ये आपका नॉर्मल, ठीक, at the point of reflection all lie on the same plane. ठीक है भाई, इसकी बात भी समझ में आ रही है कि एंगल ऑफ इंसिडेंस, नॉर्मल और पॉइंट ऑफ रिफ्लेक्शन एक ही प्लेन में लाई करते हैं, लेकिन यहां भी इन्होंने कुछ चीज छोड़ दी। सी में देखते हैं, angle of incidence I, angle of reflection R, ये आपका आई हो गया, ये आपका आर हो गया, ठीक है।
आगे at the point of reflection, भाई ये इन्होंने रिफ्रैक्शन बच्चा लगता है कुछ गड़बड़ है, यहाँ पर रिफ्लेक्शन आएगा, ठीक है। All lie on the same plane, incidence, reflection at the point और रिफ्रैक्शन, मतलब कि angle of incidence I, reflection at the point ये वाला पॉइंट, ठीक, all lie on the same plane. But ये भी थोड़ा मुझे भाई लग रहा है कि इसमें भी पूरा इन्होंने सही से नहीं बताया। Angle of incidence I, R, reflection and normal at the point of reflection all lie on the same plane. भाई इसने बिल्कुल सही दिया। ये आपका क्या है, ये आपका लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन का पार्ट है। पहला लॉ क्या होता है, I is equals to R. दूसरा लॉ ये होता है कि आपके angle of incidence I, angle of reflection R, और वो पॉइंट जहां से रिफ्लेक्शन हुआ या फिर वो पॉइंट जहां पे आपकी लाइट इंसिडेंस करती है, जिसको आप पॉइंट ऑफ इंसिडेंस भी बोल देते हो। बट इन्होंने यहाँ पे इसको बोल दिया है पॉइंट ऑफ रिफ्लेक्शन, कोई चेंज नहीं है, आप अपने हिसाब से पॉइंट ऑफ इंसिडेंस भी लिख सकते हो, पॉइंट ऑफ रिफ्लेक्शन भी ले सकते हो, क्योंकि दोनों ही पॉइंट एक हैं और ये सभी एक ही प्लेन में लाई करते हैं। तो राइट आंसर इज डी. तो जिन सभी का डी था भाई बहुत बढ़िया, आपने आपको शाबाशी दे, बिल्कुल सही तरीके से आपने चीज़ें समझ ली, ठीक है। चलिए गाइस, तो आई होप आपको चीज़ समझ में आ गई। ऐसे आप इस तरीके से एमसीक्यू देखेंगे अपने एग्जाम में, ये नहीं कि इसी टाइप के आपके सारे यही क्वेश्चन आएंगे, हम आपकी प्रैक्टिस करवा रहे हैं ताकि आप अच्छे से एग्जाम में मार्क्स ले आएँ। चलिए गाइस, तो अब आ, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 को देखते हैं, ठीक है। आप सभी देख सकते हैं क्वेश्चन आपका क्या दे रखा है, calculate the amount of charge, यानी आपको क्यू फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है, Q. Pass through any area of cross section of the conductor. कोई कंडक्टर है, उस कंडक्टर के एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन से, यानी यहां से कितना चार्ज पास हो रहा है, ठीक। When a current of 20 ampere flow through it for 3 times, अगर इसमें से आपने एक करंट 20 एम्पियर का करंट 3 मिनट तक फ्लो कराते रहे तो कितना चार्ज यहां से पास हुआ। लेट्स सी कितने बच्चे इसका सही जवाब देते हैं, ठीक है। चलिए, अगर अच्छी बात है, अगर आप सभी को ये आता है, और गाइस जो हमारे प्लेटफॉर्म पे नए हैं और उनको लग रहा है भाई पढ़ाई बहुत अच्छी कराई जा रही है, अच्छा कंटेंट मिल रहा है, सारी चीज़ टाइम पे मिल रही है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आगे की जो भी क्लासेज होंगी आपको सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन वाला जो बेल आइकन है दबाओगे तभी मिलेगी, ठीक है। अच्छे से भाई अभी भी आप पढ़ लो, मार्क्स आ जाएंगे, मौज मस्ती मार्च के बाद करेंगे अपन लोग, ठीक है। चलिए ठीक है, तो यहाँ पे काफ़ी बच्चों ने आंसर दिया है B B B B. B माने ये आपका ये 1800 सी। चलिए देखते हैं कितनों का सही जवाब है। भाई बी बोला है, यहाँ पे बात किसकी करी गई, यहाँ पे बात करी गई चार्ज की। आपका एक फॉर्मूला है that I is equals to Q upon T, यही है। अमाउंट ऑफ चार्ज निकालना है, यानी आपको क्यू निकालना है। तो क्यू के लिए आप क्या करोगे, क्यू को लिखोगे आप I into T. Guys आपका आई कितना है भाई, आपका आई है 20, आपका टाइम कितना है सेकंड्स में बदल लो भाई यहाँ से तुरंत।
तीन गुना साठ, वन एटी सेकेंड्स, ठीक। तो टाइम कितना हुआ, वन एटी सेकेंड्स। एटीन टू जा कितना होता है, थर्टी सिक्स और दो जीरो, तो यानी छत्तीस सौ कूलोम आपका सिंपल सिंपल जवाब हो गया। तो बच्चा बी सही जवाब नहीं है इसका, इसका जवाब है, ओ अच्छा ये बी बी, अच्छा दोनों ही बी कर रखे हैं, ये, ये क्या गड़बड़, ये सी मान के चलो आप, ठीक है। बहुत बढ़िया भाई, जिसका बी था, अगर छत्तीस सौ कूलम आए बिल्कुल सही है, ठीक है, आप अच्छे से देख सकते हैं, ठीक, हाँ बिल्कुल सही, छत्तीस सौ। भाई डी, डी नहीं है बच्चा, एक सौ अस्सी कूलम यार, यार लगता है तेरी मैथ खराब है बच्चा थोड़ा सा। असीम देखो अच्छे से बच्चा, छत्तीस सौ आएगा, बहुत अच्छे से देख लो, कैलकुलेशन भी कर दिया यहाँ पे, आप अच्छे से देख सकते हो। अगर स्टिल कोई कन्फ्यूजन कोई डाउट है तो आप बता सकते हो, ठीक है। आई होप आप सभी एग्री हैं कि इसका जवाब है ऑप्शन बी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और आगे का क्वेश्चन देखते हैं क्या है। ये सभी आपके एक एक मार्क्स के हैं, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगाना, आपको तुरंत सॉल्व करके आंसर निकालना है ताकि आप बाकी पार्ट्स पे ध्यान दे सके अच्छे से। चलिए गाइस अब बढ़ते हैं question number sixteen. Which of the following defines the electric current. इनमें से कौन सी ऑप्शन सही है, ऐसा ऑप्शन जो आपके इलेक्ट्रिक करंट को डिफाइन कर सके। इलेक्ट्रिक करंट की डेफिनेशन आप सभी ने पढ़ी है, क्या है भाई? अगर पढ़ी है तो आप अच्छे से देख के आप बता सकते हैं क्या राइट ऑप्शन है। लेट्स सी भाई कितने बच्चे जवाब दें, ये मैं नहीं बताऊंगा, आप बता आप बताना, ठीक है, फटाक से बताओ, ठीक है। अरे सर मैं समझ गया सिटी निराज, वो पीछे दो ही ऑप्शन को भी दे रखा था, मैं आपकी बात समझ गया। छत्तीस सौ कूलम आंसर है, ठीक है, बट फिलहाल मुझे यहाँ देख के बताओ कि कौन सी सही डेफिनेशन होगी। डेफिनेशन सही होनी चाहिए, बात किसकी कर रहा है, इलेक्ट्रिक करंट की बात कर रहा है। चलिए तो यहाँ पे एक बच्चे ने बोला बी, आस्था ने बोला ए, ओके चलिए और और I need more more answers guys, ठीक है। तो ए बी ए बी में बच्चे फ्लक्चुएट कर रहे हैं, कुछ कह रहे हैं बी, कुछ कह रहे हैं। चलिए देखते हैं भाई क्या सही जवाब है। अब यहाँ पे पहला बोला है the amount of charge flowing through a particular area in unit time. Amount of charge flowing through a area per unit time, this is called electric current. फॉर्मूले और डेफिनेशन को मिला के देख सकते हैं कि पहला वाला बिल्कुल सही बोल रहा है। आगे भी देखते हैं, बी में बोल रहा है one coulomb of charge flowing per second. ये बोल रहा है जब एक कूलोम का चार्ज एक सेकंड में फ्लो होगा तो हम उसको इलेक्ट्रिक करंट बोलेंगे। क्या सिर्फ तभी बोलेंगे भाई? ज्यादा अमाउंट का हुआ, ज्यादा टाइम के लिए हुआ, क्या तब नहीं बोलेंगे उसको इलेक्ट्रिक करंट? तो मतलब ये पूरी पूरी डेफिनेशन सही नहीं है, समझ रहे मेरी बात को? ये आपकी एक एम्पियर वाली डेफिनेशन है। कौन सी डेफिनेशन है? वन एम्पियर वाली। जब आपका एक कूलोम एक सेकंड के लिए पास होगा तो बच्चा आपको वन एम्पियर मिलता है। तो ये डेफिनेशन वन एम्पियर के लिए अगर इन्होंने बोली होती तो हम सही बोलते, ठीक है, सही है। The amount of current through a particular area in unit time, the amount of current, amount current का अमाउंट थोड़ी है भाई, गलत है ये भी। दूसरा one coulomb of charge flowing per minute, ये भी गलत है। तो राइट ऑप्शन है ए। तो जिसका ए था भाई बिल्कुल सही, उसकी डेफिनेशन बिल्कुल सही है, ठीक है। अब बताओ भाई बी और ए में कंफ्यूजन मिटा आप सभी का?
अच्छा, you are always right devil. चलिए देखते हैं अभी आगे और भी क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए, तो बहुत ही सारे बच्चों ने ए बोला और कुछ बहुत ही सारे बच्चों ने बी भी बोला। मुझे ये बताओ कि आपका कन्फ्यूजन मिटा ए और बी में? बिल्कुल सही, चलिए अच्छी बात है अगर मिट गया है तो। अब हम आगे बढ़ते हैं, लेट्स सी। अब आपका बायोलॉजी वाला पार्ट आ गया गाइस, ठीक है। तो बायो वाली मैम आएंगी और वो आपको अच्छे से चीज़ समझाएंगी, ठीक है। इतना आप क्वेश्चन देख लो, पढ़ लो, समझ ले, समझ लो अच्छे से।
ठीक। Hello everyone, good afternoon to all. मैं रजनी परिहार, आपकी बायोलॉजी टीचर। उम्मीद करती हूँ कि सारे अच्छे होंगे। केमिस्ट्री और फिजिक्स तो आपने पढ़ ही ली और आपको पता है कि बायोलॉजी का सेक्शन भी जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। काफ़ी ज़्यादा पोर्शन आता है हमारा किससे, बायोलॉजी साइड से। तो अब आपको देखते हैं कि पहला क्वेश्चन क्या है हमारी स्क्रीन पे। The following figure show a type of movement in plant. Plant की मूवमेंट दिखा रहे हैं इसमें और उनमें हमें बताना कि कौन से टाइप की मूवमेंट है, ठीक है। पहला इन्होंने दे रखा है हाइड्रोट्रॉफिज्म, दूसरा दे रखा है जियोट्रॉफिज्म और थर्ड दिया इन्होंने थिग्मोट्रॉफिज्म। अब आप इस फिगर में देख पा रहे हैं, तो अगर हम टर्म डिवाइड इनको तोड़ें तो हाइड्रो का क्या मतलब होता है? हाइड्रो का मतलब होता है, हाइड्रो जो टर्म है ये वाटर से रिलेटेड है, है ना, पानी से रिलेटेड है। तो यहाँ पे इस फिगर में कहीं आपको पानी देखने को मिल रहा है? नहीं देखने को मिल रहा भाई। तो ऑफकोर्स पहला क्वेश्चन तो, पहला ऑप्शन तो बिल्कुल ही गलत है। देन उसके बाद जियो, जियोट्रॉफिज्म। जियोट्रॉफिज्म का मतलब होता है अर्थ, ठीक है, अर्थ से रिलेटेड। तो यहाँ पे जो हमें ये प्लांट दिख रहा है, इसकी एक टेंड्रिल है, वो किसी वायर के साथ लिपटी हुई है। टेंड्रिल क्या होती है? टेंड्रिल एक मॉडिफाइड फॉर्म होती है किसी स्टेम की या किसी लीफ की, ठीक है। तो वो किसके साथ, किसी वायर के साथ टच होके ऐसे कॉइल हो रही है। तो इसमें ये, ये जो दिया ऑप्शन सी हमें थिग्मोट्रॉफिज्म, तो थिग्मो का मतलब होता है टच, ठीक है, और ट्रॉफिक का मतलब होता है टर्निंग, ठीक है। तो इसमें जो ऑप्शन सी है हमारा, ऑप्शन सी इन्होंने बिल्कुल सही दिया हुआ है। लेकिन अब आपको ये चीज़ हमने चारों के चारों ऑप्शन पढ़ लिए, मे बी नेक्स्ट ईयर आपको या अगली बार आपको ये चीज़ पूछ सकते हैं वो कि हाइड्रोट्रॉफिज्म बता दो या जियोट्रॉफिज्म, तो हमने चारों ऑप्शन पढ़ लिए, ठीक है। तो कंसेप्ट आपका बिल्कुल क्लियर हो गया, ठीक। अब हम नेक्स्ट उस पर जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारी स्लाइड पे? Given below is the picture of teeny pore present on the green part of the plant that help in gases exchange. Identify A, B, C and D in the given diagram. हमें इन्होंने, इन्होंने हमें क्या दिया, डायग्राम दी है और इसमें हमें पहचानना है, और तो और हमें इन्होंने सीक्वेंस भी दिया है, ठीक है। बट हमें इस सीक्वेंस को अरेंज करके बताना है इनको कि इसमें जो ए है वो क्या है, बी क्या है, सी क्या है और डी क्या है।
तो देखो ये जो है ना, पहले तो इसको हम बोलते हैं स्टोमेटा। कहाँ पे प्रेजेंट होता है ये? ये हमारे जो लीव्स होते हैं ना, पत्ते, ठीक है, उसका अगर हम ये वाला पार्ट, जैसे आप फोन में जूम करके देखते हो ना पिक्चर, वैसे अगर हम इस पार्ट को जूम करके देखें ना तो इस तरह से हमें बीन शेप स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं, जिसको हम क्या बोलेंगे, स्टोमेटा, ठीक। तो स्टोमेटा क्या काम करते हैं, इन्होंने दे रखा है, क्या काम करते हैं, गैसेस एक्सचेंज करते हैं ये, है ना। तो इन्होंने पहला ऑप्शन दिया, ऑप्शन ए में क्या दिया, ए इन्होंने बता रखे है सब्सिडेंट्री सेल, बिल्कुल भी नहीं। हम सेंटर से चलते हैं, बीच में क्या देखा है, यहाँ पे हमें ओपनिंग सी दिख रही है ना, तो हमारा क्या है ऑप्शन ए जो है, ऑप्शन सी जो है वो हमारा क्या है, स्टोमेटल ओपनिंग, तो ऑप्शन सी यहाँ पे इन्होंने दे रखा है, ठीक है। ऑप्शन फिर हमारा जो ए पार्ट है ना, ये हमारे क्या है, एपिथेलियल, ठीक है। एपिथेलियल क्या होती है, ये outer most boundary of the cell, ठीक है, सबसे बाहर वाली बाउंड्री होती है, ठीक है। वो क्या करती है, प्रोटेक्शन देती है किसको, लीफ को, ठीक है, कि कोई मैकेनिकल इंजरी ना हो जाए उससे बचाती है ये, ठीक। उसके बाद हमारा नीचे है सब्सिडेंट्री सेल। सब्सिडेंट्री सेल क्या काम करते हैं कि जो हमारे गार्ड सेल दिख रहे हैं ना, ये जो दो है ना बीन शेप के, ये जो दो गार्ड सेल दिख रहे हैं, इनको क्या करता है कि ये हमारे गार्ड सेल का क्या काम होता है कि ये पानी स्टोर करके रखते हैं। जब इनमें पानी भर जाएगा ना तो ये खुल जाते हैं। अब भाई अगर इन्होंने पानी खो दिया तो ये ओपन ही नहीं होंगे, अगर ये ओपन नहीं हुए तो गैसेस भी एक्सचेंज नहीं होंगी। तो क्या काम करते हैं कि गार्ड की रक्षा कौन करते हैं, हमारे सब्सिडेंट्री सेल। अब यहाँ पे देखते हैं कि ऑप्शन ए इन्होंने दे रखा है, कौन सा इसमें सही होगा बताओ मुझे, बी बी सी सी। तुक्का नहीं लगाना है, अब आपको मैंने सारे एक्सप्लेन करके दे दिए, अब मुझे यहाँ पे सीक्वेंस बताएंगे बच्चे कि सही वाला कौन सा है। तो इसमें ऑप्शन बी जो है ये बिल्कुल सही आंसर होगा आपका। जिन्होंने ऑप्शन बी दिया है उन्होंने क्वेश्चन अच्छे से समझ लिया है, ठीक। Next, the following picture of an experimental setup show the response of root toward the water. देखो हमने पहले ही क्वेश्चन में देख लिया था कि ये क्वेश्चन घुमा के भी पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे हमें क्या दिख रहा है कि एक रूट दिख रही है, ठीक है, और ये मॉस सॉइल है, ठीक है। और दूसरे यहाँ पे दूसरे हमें डायग्राम में क्या दिख रहा है कि यहाँ पे एक कोई मिट्टी का घड़ा, उसमें पानी डाल रखा है और रूट की डायरेक्शन किस तरफ हो रही है, जहाँ पानी है। तो इसमें क्या करता है कि हमारी जो रूट्स हैं वो वाटर की तरफ मूवमेंट करती हैं। अब यहाँ पे हमें, मैंने आपको पहले ही बता दिया कि थिग्मो क्या था, टच, ठीक है, थिग्मो जो था वो टच से रिलेटेड था। जियो जो है हमारा ये अर्थ से रिलेटेड है, ठीक है। तो जब जियोट्रॉपिज्म होगा तो उसमें क्या होगा कि प्लांट मूव करेंगे टूवर्ड द ग्रेविटी, नीचे की ओर मूव करेंगे, ठीक है। हमने देखा है हमेशा, ऐसा तो नहीं है कि जड़ें कभी ऊपर को उगती हों, या किसी ने देखा है, नहीं होता ऐसा, है ना, जड़ें हमेशा नीचे को ही जाती हैं और शूट जो है वो ऊपर को ही फ्लो वो करता है, मूव करता है। फोटोट्रॉफिक होता है, फोटो क्या है, लाइट से रिलेटेड है। तो जो चीज़ें जो आपने देखा होगा कि आपके घरों में अगर आप ये चीज़ खुद भी करके देख सकते हो कि आप कोई प्लांट लेना और उसको बालकनी में लगा देना, तो उसकी मूवमेंट ना जहाँ पे लाइट होगी ना उसी तरफ जाएगी, ठीक है। अगर आप विंडो पे एक प्लांट रखते हो तो उसकी मूवमेंट जहाँ पे लाइट होगी उसी तरफ वो मूव करेगा। तो यहाँ पे क्या है, हमारा वाटर है, तो वाटर क्या है, हाइड्रो, हाइड्रो मतलब वाटर, तो ऑप्शन डी जो है हमारा बिल्कुल सही है। हाँ जी, बच्चों ने बहुत सही जवाब दिया, बहुत अच्छा, आप मेरी उम्मीदों पे बिल्कुल खड़ा उतर रहे हो। ऑप्शन डी इसमें बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the following diagram show the process of reproduction that occur in Plasmodium. ये प्लाज्मोडियम क्या है, कौन बताएगा? तो प्लाज्मोडियम एक क्या है, पैरासाइट है, ठीक है, पैरासाइट है ये, ठीक है। आप सभी ने मलेरिया, मलेरिया तो नाम सुना होगा। तो मलेरिया जो है, आप ये भी जानते हो कि भाई मच्छर काटने से मलेरिया होता है। जी नहीं, मच्छर तो एक जरिया है, ठीक है। मच्छर के अंदर जो उसका पैरासाइट होता है उसका नाम है प्लाज्मोडियम, और वही क्या करता है, हमें क्या करता है, मलेरिया कॉज करता है। अब हमने देखी है यहाँ पे इन्होंने डिवीजन दे रखी है अलग अलग तरह की, ठीक है। और यहाँ पे हमें बताना है कि प्लाज्मोडियम जो है वो कैसे डिवाइड करता है, budding, binary fission, spore formation या मल्टीपल फिजन। तो आपको इस स्लाइड में क्या दिख रहा है, छोटे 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 बहुत सारे अलग अलग दिख रहे हैं ना, है ना, अलग अलग तरह के वो न्यूक्लियस दिख रहे हैं, डिवाइड हो रहे हैं। तो इसमें क्या होगा कि ऑप्शन डी जो है, इसमें जो हमारा प्लाज्मोडियम है ये कैसे डिवाइड करता है, मल्टीपल फिजन। जी ऑप्शन डी बिल्कुल सही, ऑप्शन डी बिल्कुल सही है। कैसे डिवाइड करेगा ये, सपोज कि ये एक हमारा क्या है, सेल है उसका, ठीक है, प्लाज्मोडियम का, प्लाज्मोडियम का ये एक सेल है। जब अनफेवरेबल कंडीशन आती है, उसको लग जाएगा कि बाहर का इन्वायरमेंट सेफ नहीं है, वो बच नहीं पाएगा, तो उसका सेल बहुत चालाक होता है। कब होता है ये, अनफेवरेबल, अनफेवरेबल कंडीशन के टाइम पे, ठीक है। तो इसके बाहर क्या बन जाएगी, एक सिस्ट बन जाएगी, सिस्ट बन जाएगी। यो जो ये क्या है, सिस्ट क्या है, एक प्रोटेक्टिव लेयर है और ये न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती है सेल को, ठीक है। इसके अंदर ही सेल डिवाइड करता रहेगा, एक से दो बन जाएंगे, दो से फिर देन चार, ठीक है। और जैसे ही क्या होगा, फेवरेबल कंडीशन आएंगी, ये सिस्ट क्या होगी, ब्रेक हो जाएगी और हमारे जितने भी न्यूक्लियस हैं वो सारे बाहर आ जाएंगे, ठीक है। और ये जो सीक्वेंस होता है हमेशा जब भी आप सेल, अगर आप पेपर में डायग्राम भी बनाते हो तो डायग्राम इसी सीक्वेंस में बनाना कि अगर आपका एक सेल है तो वो आगे दो में ही डिवाइड होगा और दूसरा सेल जो है वो आगे चार में डिवाइड होगा। कभी ऐसा नहीं बना देना कि अंदर आपने तीन बना दिए तो वो आपकी डायग्राम गलत कंसीडर होगी। चार अगर बनाए तो उसके बाद डायरेक्ट एट सेल स्टेज आती है, उसके बाद सिक्सटीन, थर्टी टू नेक्स्ट ऐसे होगी, ठीक है।
ऐसा नहीं है, या फिर बेटर है कि आप फोर सेल स्टेज तक बनाओ, उसके बाद फाइनल ऑर्गेनिज्म बनाओ। अदरवाइज अगर बना रहे हो तो काउंट करके बनाओ, नहीं तो आपकी डायग्राम गलत भी कंसीडर की जाती है। ये छोटी छोटी गलतियां ध्यान में रखनी है, ठीक। Next, the following picture show a leaf which is tested with iodine solution in an experiment. Light is essential for photosynthesis. इस लाइन पे जोर देना है, light is essential for photosynthesis, ठीक है, light is essential for photosynthesis. क्या बोल रहे हैं कि एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया है, ठीक है। एक्सपेरिमेंट में क्या है कि इन्होंने एक लीफ ले लिया, ठीक है, एक पत्ता ले लिया, उसको कवर करके रखा हुआ है और उसमें क्या किया कि धूप में रखा। तो धूप में हमने देखा कि प्लांट क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करते हैं। फोटोसिंथेसिस परफॉर्म करेंगे तो वो अपना खाना बनाएंगे, ठीक है, और खाना उनका किसकी फॉर्म में स्टोर रहता है, स्टार्च की फॉर्म में, ठीक है, स्टार्च की फॉर्म में उनका खाना स्टोर रहता है, ठीक है। स्टार्च की फॉर्म में जब उनका खाना स्टोर रहेगा तो उन्होंने क्या किया कि उस लीफ को लिया दोबारा से और आयोडीन का जो सोल्यूशन है उसमें उसको डाल दिया। जिस जगह पे क्या होगा, जिस जगह पे स्टार्च होगा ना, तो वहां पे आयोडीन रिएक्ट कर जाएगा उसके साथ और हमारे लीफ की जो कलर है वो ब्लू ब्लैक हो जाएगा। लेकिन जहां पे खाना नहीं बना है, ठीक है, यहाँ पे हमने कवर किया था, वहां पे तो स्टार्च है ही नहीं, तो वो जगह उस पर कोई भी रिएक्शन नहीं होगा। तो इसमें इसमें ऑप्शन कौन सा हमारा सही है, starch react with iodine, option A जो है वो हमारा बिल्कुल सही है। हाँ जी, बहुत सारे बच्चों ने ऑप्शन सही चुना है जी, तो ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, choose the hormone which is responsible for bending of plant shoot toward sunlight. Hormone, यहाँ पे किसकी बात हो रही है, प्लांट हार्मोन्स की। तो ये चार अलग अलग टाइप के हार्मोन्स हैं, ह्यूमंस में भी हार्मोन्स होते हैं, उसी तरह प्लांट में भी हार्मोन्स होते हैं, ठीक है। तो इसमें हमें ये चीज़ बताना है कि इसमें से कौन सा हार्मोन रिस्पॉन्सिबल है किस चीज़ के लिए कि प्लांट की जो ग्रोथ होती है वो टूवर्ड द लाइट होती है, ठीक। तो अगर आपको मैं बताऊं कि आपका कभी देखा होगा आपने अपने घरों में भी, अगर आपका कोई गमला है, ठीक है, और वो नीचे गिर जाता है, तो वो जो गमला जब नीचे गिर जाएगा तो आपका जो फूल होगा वो आगे को ग्रो ना करके ऊपर की तरफ ग्रो करेगा। या आपने सूरज का फूल देखा होगा, ठीक है, सनफ्लावर देखा होगा, तो वो जिस तरफ फूल जाता है उसी तरफ क्या होता है, जिस तरफ सन जाएगा उसी तरफ वो मूव करेगा, ठीक है। तो ये किसकी वजह से होता है, ऑक्सीन की वजह से, ठीक है। ऑक्सीन इस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल है और इसको क्या बोलते हैं, इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे हम, फोटोट्रॉफिज्म। फोटोट्रॉफिज्म।
ठीक है। और देन उसके बाद ये जो हमारे हैं ये भी आपको आगे एग्जाम में आ सकते हैं, ठीक है, तो स्किप नहीं करना है। जो हमारा ये जिबरलिन है ना, जिबरलिन किसके काम आता है? सीड की डोरमेसी ब्रेक करने के लिए। आप रखते हो ना अपने घरों में दालें रखी हैं आपने, ठीक है, या सर्दियों में आप देखते हो कि कोई पेड़ है, इस तरह से कोई पेड़ है तो उसमें ना इस से बर्ड से बन जाएंगे, ठीक है, और जैसे कोई फेवरेबल कंडीशन आती है ये पत्तों में बन जाएंगे, ठीक है, यहाँ से पत्ते निकल आएंगे, ठीक है। तो इसकी जो डोरमेसी ब्रेक करेगा वो कौन करेगा? हमारा जिबरलिन हार्मोन। साइटो का मतलब होता है सेल, ठीक है, तो ये वाला जो हार्मोन है ना ये हमारा सेल डिवीजन में हेल्प करता है, ठीक है। सेल जब डिवाइड होगा तभी तो वो इलोंगेट होगा। देन उसके बाद इथाइलिन, जो हमारा इथाइलिन है ना, ऑप्शन डी जो इथाइलिन है, इथाइलिन का क्या काम है? इथाइलिन क्या करता है कि फ्रूट को पकाने में हेल्प करता है, ठीक है। आप खाते हो ना फ्रूट, तो वो किसकी मदद से पकता है? वो इथाइलिन का। और ये इकलौता ऐसा हार्मोन है जो गैसेस की फॉर्म में होता है, ठीक। चलिए ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। Next question, although the sex of an organism is genetically determined, there are some organism whose sex is not genetically determined. Example of this is, अब हमने देखा है कि जितने भी ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनका सेक्स जो है वो जेनेटिकली डिटरमाइंड, मतलब पेरेंट्स पे डिपेंड करता है कि ये बच्चा आगे मेल होगा या फीमेल होगा। लेकिन हमारे नेचर में कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स भी हैं बच्चों कि जो क्या है उनके जो सेक्स है वो जेनेटिकली डिटरमाइंड नहीं होता। तो उसमें से मुझे कौन बताएगा, अगर किसी को पता है तो बताओ मुझे, कौन बताएगा कि जिसका सेक्स जेनेटिकली डिटरमाइंड नहीं होता? हाँ जी, राइपनिंग ऑफ फ्रूट्स। हाँ जी, वंशराज ने बिल्कुल सही जवाब दिया। हमारा जो डी है, स्नेल जो है, स्नेल क्या होती है? ये हर्माफ्रोडाइट होती है भाई। इसकी मर्जी, जब ये मेल बनना चाहेगी मेल बन जाएगी, जब ये फीमेल बनना चाहेगी फीमेल बनना बन जाएगी, ठीक है। तो ये क्या होती है? हर्माफ्रोडाइट होती है। हर्माफ्रोडाइट मतलब इनमें क्या होगा, both male and female character दोनों ही, स्पर्म एंड ओवम दोनों ही पाए जाएंगे, ठीक है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली लास्ट में क्या होता है, जो स्ट्रॉन्गर वाला होगा वो मेल बन जाएगा, जो क्या होगा, जो वीकर वाला होगा वो फीमेल बन जाएगा। But most of the time क्या होता है कि ये क्या होते हैं, मोस्ट ऑफ द टाइम क्या नेचर में ये पाए ही कैसे जाते हैं, हर्माफ्रोडाइट। एक और होते हैं हमारे टर्टल, ठीक है। नेक्स्ट टाइम में भी आपके साथ ऐसा हो कि आपको एग्जाम्पल ही ना दी हो, है ना, ये स्नेल ऑप्शन में ना दियो, तो इसका ऑप्शन हमारा डी जो है वो बिल्कुल सही है। अगला हमारा क्वेश्चन है, Sita studied in her biology lecture that plant produce oxygen during the process of photosynthesis as a bioproduct. याद रखो इस लाइन पे ज्यादा जोर दो, क्योंकि जो हमारी क्या है ऑक्सीजन जो है वो, वो एज अ बायो प्रोडक्ट है, ठीक है। और उसके बाद and give out oxygen during the day time, whereas plant produce carbon dioxide during the respiration and give out carbon dioxide during the night. Do you agree with that? All plant give O2 during the day and CO2 during the night. क्या आप एग्री करते हैं इसके साथ?
बताओ कौन बताएगा? यस, नो, मे बी और डेटा इज इनसफिशिएंट। बताओ, मैं वेट करूंगी आपके आंसर का। नो, नो, ए, ए, बताओ। तो इसका जो आंसर है वो हमारा यस। यस क्यों है? देखो हमारे जो प्लांट्स हैं वो दिन में तो फोटोसिंथेसिस करते हैं, है ना? नहीं, ये थोड़ा कंट्रोवर्सी वाला क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें बहुत बच्चों का ऑप्शन क्या होगा, अपने अपने अलग अलग राय देंगे, लेकिन मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। देखो जब हमारी क्या होगी, दिन के टाइम जब फोटोसिंथेसिस होगी तो उस टाइम जब गैसेस एक्सचेंज होंगी, है ना, तो CO2 तो निकलेगी, CO2 जो है वो दिन में तो रिलीज होगी ही होगी, लेकिन वो नाइट के टाइम पे भी रिलीज होती है। लेकिन फोटोसिंथेसिस जो है वो मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होती है, दिन में ही होती है। तो ऑक्सीजन जो है वो सिर्फ हमारी दिन में रिलीज होगी, लेकिन जो O2, CO2 है हमारी वो बोथ रात को भी और दिन को भी रिलीज होती है। तो इसलिए हमारा जो है ऑप्शन ए जो है ये बिल्कुल सही दिया हुआ है इन्होंने, ठीक है। थोड़ा सा कंट्रोवर्सी वाला क्वेश्चन है, घूमना नहीं है, ये घुमाने की कोशिश करते हैं और आप बच्चे घूम जाते हो। असर्शन एंड रीजन वाले क्वेश्चन है, इसमें बेटा आपकी बेसिक नॉलेज चेक की जाती है, ठीक है। आप ऐसे रट्टा मार के तो थ्योरी लिखाओगे और एमसीक्यू भी, भी आपने रटे रटाए होंगे या कुछ आपको पता होगा थोड़ा बहुत तो लगा दोगे, ठीक है। एमसीक्यूज तो मोस्ट ऑफ द टाइम ऐसा होता है कि अगर आपको पता है तभी आप सही लगाओगे, नहीं तो तुक्का जय माता दी करके आते हैं कुछ बच्चे तो, है ना, जय माता दी नहीं करनी है। अब देखो इसमें आपकी असली नॉलेज जो है वो चेक होगी। असली नॉलेज कैसे चेक होगी, देखो यहाँ पे क्या पूछा है, a geneticist crossed two plant and got fifty per, 50% plant with white flower and 50% with red flower. Geneticist क्या होते हैं, जो हमारे हेरिडिटी वगैरह पढ़ते हैं, ठीक है, जैसे न्यूरोलॉजिस्ट हो गए, है ना, कार्डियोलॉजिस्ट हो गए, उसी तरह जो जेनेटिक्स की स्टडी करते हैं उनको हम जेनेटिस्ट बोलते हैं, ठीक है। उन्होंने एक क्रॉस परफॉर्म किया, किसके बीच, प्लांट कौन कौन से थे, उन्होंने क्या देखा, 50% रेड फ्लावर मिले उनको और 50% वाइट फ्लावर मिले। अब इसका इन्होंने रीजन दिए, एक्सप्लेनेशन दी है। One plant is heterozygous for the trait and the other is homozygous recessive. अब ये आपको टर्म्स जो है आपको हेरिडिटी में पढ़ ली होंगी, है ना, इतना डिटेल में तो मैं पढ़ाऊंगी नहीं, लेकिन फिर भी आपने मेंडल के बारे में ज़रूर पढ़ी होंगी ये सारी चीज़ें। तो चलो आपको थोड़ा सा बता दूं कि हमारे जो मेंडल थे उन्होंने क्रॉस लिया था, ठीक है। तो मान लो आपको एग्जाम्पल के तौर पे समझा रही हूँ, ये हमारे हैं टॉल प्लांट, ठीक है, इनको समझ लो आप वाइट है, ठीक है। देन उसके बाद ये थे हमारे ड्वार्फ, ठीक है, यही चीज बोल रहा है ये। इसके आगे हम देखते हैं तो गैमेट्स आएंगे, ये हमारा कैपिटल टी और ये हमारा स्मॉल टी, ठीक।
अल्टीमेटली ये बात क्या बोल रही है, ये टेस्ट क्रॉस की बात हो रही है, कंफ्यूजन आपकी दूर कर दी। अब टेस्ट क्रॉस कैसे परफॉर्म होता है, इस पे जब इन्होंने रिजल्ट मिला इनको, तो रिजल्ट में क्या मिला कि एक हाइब्रिड मिला, ठीक है, हाइब्रिड मिला। अब भाई इसको जानना था कि ये होमोजाइगस है या हिट्रोजाइगस है, क्योंकि हिमो होमोजाइगस टॉल है ये या हिट्रोजाइगस, क्योंकि ये जो हाइब्रिड था ना ये टॉल था, ठीक है, ये क्या था हमारा टॉल था, ये हमारा टॉल है और ये हमारा ड्वार्फ है। अब मेंडल को ये चीज जाननी थी भाई जो हाइब्रिड बना ये टॉल तो है, बट ये कौन सा टॉल है, ये हमारा होमोजाइगस टॉल है या हिट्रोजाइगस टॉल है। तो इन्होंने क्या किया कि टेस्ट क्रॉस परफॉर्म किया किसके साथ, जो हमारा रिसेसिव था, रिसेसिव के साथ इन्होंने जब टेस्ट क्रॉस किया तो कैसा उनको रिजल्ट मिला, देखो यहाँ पे, ठीक है, ये हमारी हिट्रोजाइगस होगी और ये हमारे क्या होगी, होमोजाइगस रिसेसिव कंडीशन, ठीक है, ऐसा ही दिया ना एग्जाम में। अब देखो पेपर में ऐसा ही दिया ना। अब अब जब हम इसका परफॉर्म करते हैं तो यहाँ पे हमें मिलेगा हाइब्रिड मिलेगा, इसके साथ जब परफॉर्म करते हैं तो यहाँ हमें ये मिलेगा प्योर रिसेसिव, ठीक है, इसके साथ जब करते हैं तो ये भी हाइब्रिड मिलेगा और दोबारा इसके साथ करेंगे तो ये हमें मिलेगा, ठीक है। अब इसमें क्या हुआ, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट हो गया, फिफ्टी परसेंट क्या है हमारे प्योर क्या है रिसेसिव है, और फिफ्टी परसेंट क्या है हमारे ये टॉल है, ठीक है। तो इसकी क्या हुई फिफ्टी फिफ्टी हो गया ना दोनों ही चीजें, और वन इस टू वन इसकी क्या होगी रेशो आ गई, ठीक। अब इसका कौन सा करेक्ट आंसर है, इसकी ये दोनों जो चीजें इन्होंने बिल्कुल सही दी हैं, ठीक है, दोनों जो है असर्शन इज द राइट क्या है रीजन दिया है इन्होंने, ठीक है। हाँ, तो इसका ऑप्शन ए जो है ये बिल्कुल सही एक्सप्लेनेशन है, ठीक है, A is the correct explanation of R, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, असर्शन में क्या दिया, the dropping of leaves in touch me not plant occur due to smelling. आपने टच मी नॉट प्लांट तो देखा होगा या सुना तो होगा ही, जिसको शर्मीली बोलते हैं, कुछ लोग छुई मुई बोलते हैं, है ना, सुना तो होगा सबने ही। किस किस ने देखा है? और इसका रीजन क्या दिया है, by changing the amount of water in leaves the plant cell change their shape. तो देखो अब इन्होंने दिया स्मेलिंग, तो प्लांट्स के पास नाक होता है क्या? प्लांट सेंस कर सकते हैं? ऐसे तो सेंस कर सकते हैं वो, ठीक है, इन्वायरमेंट स्ट्रेस वो समझ सकते हैं, लेकिन भाई वो स्मेल नहीं कर सकते। तो भाई असर्शन तो उन्होंने गलत दे रखा है, ठीक है, तो ये हमारा हो गया गलत। उसके बाद इन्होंने बोला कि द अमाउंट ऑफ वाटर, तो ये इसका जो हमारा सही आंसर है द, uh, जो इनमें इसकी शेप चेंज होती है ना, वो जब टर्गर प्रेशर, टर्गर प्रेशर क्या होता है कि मान लो एक बलून है, है ना, तो बलून के अंदर जब आप पानी भर लेते हो तो उसमें क्या होगी, उसकी वॉल पे जो प्रेशर बन रहा है ना वो एक टर्गर प्रेशर है, ठीक है। तो जब इसके जो सेल है, ये हमारा मान लो बीच से कटा और ये हमारा एक लीफ है, ठीक है, यहाँ पे क्या होगा, इसके जो सेल होगा ना यहाँ पे पानी पड़ा होगा, ठीक है। जैसे अगर तुम हाथ लगाते हो तुम्हारी जो मैकेनिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट होगी, ये केमिकल रिलीज करेगा, उससे क्या होगा, पानी सारा इसका गिर जाएगा। तो उससे क्या होगा कि ये अपने लीफ जो है वो गिरा देगा नीचे। इसमें क्या दिया इन्होंने, R is false and R, A is false and R is true. Option D जो है इसका राइट आंसर रहेगा। चलिए ये तो हो गया हमारा। अब ये वाला क्वेश्चन मुझे नहीं आता भाई, ये तो केमिस्ट्री का, चलो केमिस्ट्री पढ़ लो आप, मिलते हैं अगले सेक्शन में।
हाँ भाई दोस्तों, इसी के साथ तुम्हारा सेक्शन ए कंप्लीट होता है, ठीक है। मालूम पड़ गया ना अब कैसे चलेगा कि भाई आपका सबसे पहले वही सेक्शन वाइज, सबसे पहले केमिस्ट्री, देन फिजिक्स और उसके बाद बायो। आई होप तुम लोगों को सारी चीज़ें समझ आ रही होंगी, मज़ा आ रहा है तो प्लीज़ एक बारी थम्स अप कर देना, है ना। सेक्शन ए पूरा समझ आया है? दिल्ला सिंह नाइनटीन क्वेश्चन, चलो मैं वो फिर से रिपीट करा दूंगा जब वो वापस आएंगे। अभी के लिए तुम बताओ अगर मज़ा आ रहा है, बढ़िया चल रहा है तो प्लीज़ एक बारी थम्स अप कर देना, ठीक है। आ गए हैं अपन सेक्शन बी पे, सेक्शन ए पूरा प्रॉपरली कंप्लीट हो गया है, चलते अपन आगे। और तुम लोग जो यहाँ पे इतनी देर से जुड़े हुए कर क्या रहे हो भाई, हैं लाइक वाइक सारे वहीं पड़े हुए हैं, बस अपने काम में लगे हुए हो, पढ़ाई कर रहे हो बस। आ जाओ जल्दी फटाफट। हाँ भाई कहाँ हो, इतने सारे जुड़े हुए हैं, वहीं सब्सक्राइबर बने हुए हैं, बने रहो भाई आगे। मैंने आपको पूरा शेड्यूल दिखा दिया है, कल भी परसों भी, और बहुत सारे सैंपल पेपर करेंगे, ये तो एक ही है, ठीक। और बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन अपन लेके आएंगे। यस अर्जुन, अशोक, डेविल, दिलराज, प्रशांत, सब, अंजलि कुमारी, सबको चीज़ें समझ आ रही हैं, बहुत बढ़िया समझ आ रही हैं। तो चलते हैं अपन और सॉल्व करते हैं सेक्शन बी का पहला क्वेश्चन, जो कि क्वेश्चन नंबर 21 है। दो नंबर आपको पता है सेक्शन ए एक नंबर का रहता है, अब आते हैं दो नंबर पे, ठीक है। तो ये शॉर्ट टाइप रहते हैं, तीन चार लाइन में इनको खत्म करना होता है। और अगर एक्सप्लेन वाला है तो सिर्फ उसको मतलब डायग्राम वायग्राम या फॉर्मूला लिखना है, वो लिख दो, सफिशियंट है। दो नंबर इजीली मिल जाएंगे। क्या लिखा हुआ है पढ़ो इसको, पढ़ो क्या लिखा है। रीमा है, Reema went to the market with her mother where she saw, क्या देखिए, pickles kept in either glass और plastic jars and not in metal containers. क्या बोला कि रीमा अपनी मम्मी के संग बाजार में गई और वो जो पिकल होते हैं अचार, वो देखा कि भाई ग्लास जार में रखे हैं या फिर सेरेमिक वाले होते हैं, पता होगा सेरेमिक वाले तो उनमें अचार रखा हुआ है। कोई भी ऐसा नहीं है कि भाई कोई मेटल का कंटेनर है, जैसे कॉपर में या आयरन के कंटेनर में अचार या फिर पिकल्स नहीं रखे गए हैं। तो उसने अपनी मम्मी से पूछा, तो मम्मी तो नहीं बता पाई क्योंकि मम्मी ने केमिस्ट्री पढ़ी नहीं थी, लेकिन तुम लोग पढ़े हो, तुम लोग बता सकते हो कि भाई मेटल में मैं कोई पिकल या फिर कोई अचार क्यों नहीं रखता हूं, या फिर मैंने कॉपर की बोतल ली, मान लो ये मेरी कॉपर की बोतल है, ठीक है, अगर मैं इसमें अचार भर के रख दूं तो क्या होगा बताना, फटाफट बोलो। दिला सिंह लगता है दोस्त एक्सप्लेन करना है। अब वो जो यहाँ पचास मिनट लगे हैं तो मैं वहां पे पंद्रह बीस मिनट में वो चीज़ कंप्लीट करनी है, एक्सप्लेन भी तो करना पड़ेगा। अब यहाँ टिक टिक करके चले जाएंगे क्या फायदा, तुम्हें समझ नहीं आएगा, ठीक है, समझते हुए चलोगे तो टाइम तो लगेगा। अब ऊपर ऊपर से उड़ा दें फिर तो क्या है, आधे घंटे में पूरा भी सॉल्व हो जाएगा, ऐसे टिक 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 मार के तो वो चले जाएं सारे। हाँ बहुत बढ़िया। देखो होता क्या है कि मेरे पास जो ग्लास है या फिर सेरेमिक होते हैं, ग्लास मेरा बना होता है सैंड से, पता होगा S I O two silicates होता है, सोडा ऐश या फिर तुम्हारा लाइमस्टोन से मेरी ग्लासेस बनती हैं। लेकिन जो मेटल है, मेटल की कहानी अलग हो जाती है। मेटल है आइंस प्रेजेंट है, और जो मेरा पिकल होते हैं, पिकल जिनको मैं अचार बोलता हूँ, जैसे आम का अचार है, तो उन सब में क्या प्रेजेंट होता है, एसिड प्रेजेंट होता है, और मेनली जैसे टार्टरिक एसिड हो गया, ठीक है, जो खट्टे वाले होते हैं, खट्टे वाले, तो पिकल्स में प्रेजेंट होता है मेरा एसिड और साथ में ऑयल्स भी हैं। ऑयल्स ये क्या है, ये तुम्हारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हो गए। और जब आप ऑर्गेनिक कंपाउंड की रिएक्शन किसी मेटल से कराते हो तो दोस्त वहां पे टॉक्सिसिटी तो आएगी, और वो आएगी इन फॉर्म ऑफ मतलब तुम्हारी हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होगी, जो कि बहुत ज्यादा टॉक्सिक है। समझ आया? तो मेरी जो अचार है वो अब खाने लायक नहीं बचेगा। क्लियर? तो मैं ग्लास में रखता हूं, मेटल्स में नहीं। हाँ भाई, metals react with pickle, react क्यों करती हैं वो मैंने आपको बता दिया। मेटल भी बढ़िया तरीके से मैंने अभी तो वो तो आपको पता ही होगा कि मेटल अगर किसी एसिड से रिएक्ट करती है तो हाइड्रोजन गैस इवॉल्व करती है, और जो सब्सटेंस बनता है वो बहुत ज्यादा टॉक्सिक हो जाता है। क्लियर? बहुत बढ़िया, सही है भाई। अक्षत, प्रीति, अंजलि, सरगम, अक्षत पढ़ाई कर लो, कोई कहीं का कोई भी सैंपल पेपर हो, क्वेश्चन है ना, पेपर में ये नहीं आएगा कहाँ कौन सा सैंपल पेपर सॉल्व किया था, क्वेश्चंस आते हैं तो फालतू बातें नहीं करो। हाँ भाई वो तो रिएक्ट करी जाती है। आते हैं अपन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पे, क्या है सुनना। अब पेपर में और मतलब ऑप्शंस भी आ सकते हैं, तो दो चैप्टर के ऑप्शन होंगे जो तुम कर सकते हो वो कर लेना, ठीक। तो देखो अपन तो लेकिन दोनों सॉल्व करेंगे, कुछ भी आ सकता है तो दोनों सॉल्व करेंगे। How can you say that the difference in molecular mass of any two adjacent homologues is 14 AMU। ठीक है, एएमयू पहले यूज करते थे एटॉमिक मास यूनिट, अब अपन लोग को 14 यू बोले तो 14 फॉर्मूला यूनिट यूज करते हैं। आईयूपीएसी ने वो चीज चेंज कर दी है। एनीवे वो पुरानी बात है। आ जाओ इधर, ये है मेरा ऊपर वाला क्वेश्चन, और अगर और में लिखा हुआ है कि draw the electron dot structure of CO2। Easy है, फटाफट कर लेंगे। हाँ भाई बहुत बढ़िया, आ जाओ, तुम लोग तो जानते ही हो, फटाफट देखते हैं। देखो इसके लिए पहले वाले क्वेश्चन करने के लिए होमोलॉग्स जानने के लिए तुम्हें यह पता होना चाहिए कि भाई होमोलॉगस सीरीज क्या होती है। मैंने आपको बढ़िया तरीके से बताया था कि जैसे फॉर एग्जांपल एल्कीन है, एल्कीन का जनरल फॉर्मूला क्या होता है बताना। एल्कीन है मेरी, एल्कीन क्या होती है, C N H two N.
सही है। मैंने क्या किया, यहां पे अगर n is equals to one लगा दूं, वो तो पॉसिबल होता नहीं है, पता होगा। अरे अगर n is equals to one लगा दूंगा तो सी एच टू आएगा, ये क्या है, ये तो कुछ भी नहीं है, कार्बन चार बॉन्ड बनाता है दो, तो ये तो एग्जिस्ट करता नहीं है। मेरी जो एल्कीन शुरू होती है वो शुरू होती है n is equals to two से, तो क्या आएगा देखना, सी टू एच फोर। इसके बाद मैंने n is equals to three किया तो क्या आ जाएगा यहां से सी थ्री एच सिक्स, समझ आ रहा है। उसके बाद क्या आएगा सी फोर एच एट। तो यहां जब आप कोई भी होमोलोगस सीरीज बनाओगे, देखो ये है मेरी होमोलोगस सीरीज और ये जो है ये है मेरे होमोलॉग्स। होमोलोगस सीरीज में जो प्रेजेंट मेरे कंपाउंड्स होते हैं उनको मैं होमोलॉग्स बोलता हूं। तो होमोलॉग्स के बीच में अगर आप देखोगे डिफरेंस कितना है सी एच टू का, डिफरेंस कितना है सी एच टू का। ये मैं सिर्फ एल्कीन का एग्जांपल दे रहा हूं, सेम आप एल्केन जो कि C N H two N plus two या फिर alkyne C N H two N minus two के साथ भी करोगे तो सेम ही आएगा, ठीक है। तो वो सारी होमोलोगस सीरीज होती है। जब आप डिफरेंस देखा सी एच टू है और यही जब मैं सी एच टू का मोलर मास निकालूंगा, कार्बन का क्या होता है, कार्बन का बारह, बारह, हाइड्रोजन का क्या होता है वन, कितने प्रेजेंट हैं दो, तो ओवरऑल जब मैं निकालूंगा तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा मेरा फोर्टीन you. वही क्वेश्चन में दिया गया है कि भाई फोर्टीन एटॉमिक मास होता क्यों है, क्योंकि हर एक होमोलॉग के बीच में जो डिफरेंस है वो है आपका सी एच टू का। क्लियर, बात समझ आई? यस, सी एच टू का डिफरेंस होता है और जो सी एच टू की मेरी मोलर मास है वो निकल के आता है फोर्टीन फॉर्मूला यूनिट। बहुत बढ़िया दोस्त, बहुत बढ़िया। तो ये कहानी ऊपर वाला क्वेश्चन तुम्हें समझ आ गया। How can you say that the difference in molecular mass, कितना डिफरेंस है वो है because of, because difference in two homologues is C H two, बस इतना लिखना है। उसके बाद इसका आप ये मॉलिक्यूलर मास लिख दोगे, खत्म हो जाएगा, पूरे नंबर मिल जाएंगे। क्लियर है, बहुत बढ़िया। यस, अब ऊपर वाला हो गया, और बनाते हैं, मतलब electron dot structure of CO two, आ जाओ अलग से बना लेते हैं, ठीक है। और वाला पार्ट कर रहे हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का और वाला पार्ट है, ठीक है, और वाला पार्ट करेंगे। CO2 का मुझे बनाना है इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर, ठीक है। अब तुम लोग ये टाइप तो कर नहीं पाओगे तो मुझे थम्स अप भेज देना, अब तुम स्ट्रक्चर तो यहाँ भेज नहीं पाओगे तो थम्स अप भेज देना कि हाँ सर मैं बना लूंगा। कैसे बना लोगे देखना, एक बारी मैं इसका ये चेंज कर दूं यार, आओ कैसे बनाएंगे सुनना। कार्बन है, सबसे पहले मैं कार्बन के पास गया, एटॉमिक नंबर छह कैसा दिखता है टू कॉमा फोर। ऑक्सीजन क्या होता है, ये होता है मेरा आठ, ठीक है, ये क्या आएगा टू कॉमा सिक्स, ठीक है। सबसे पहले क्या करोगे तुम, रखो कार्बन, ठीक, कार्बन के कितने होते हैं चार, तो पहले मैंने ऐसे रख लिए, रुक जाओ इनको मैं इधर ऐसे डिनोट कर देता हूं, ऑक्सीजन, और यहां मैंने लगा दिया ऑक्सीजन, ऑक्सीजन और कार्बन। यहां देखो आउटर मोस्ट शेल, केमिस्ट्री में इसको अपन क्या बोलते हैं, वैलेंस शेल। तो वैलेंस शेल में चार इलेक्ट्रॉन मैंने दिखा दिए, एक दो तीन चार। ऑक्सीजन के कितने होते हैं, छह, तो ये भी दिखाने पड़ेंगे। तो देखो छह मैंने इनको डॉट से दिखा देता हूं, एक दो तीन चार पांच छह। अब देखना यहां पे भी सेम, एक दो तीन चार पांच छह, ठीक। पहले मैंने क्या किया, पहले मैं सिर्फ और सिर्फ सिंगल बॉन्ड बनाऊंगा। पहले मैंने एक बॉन्ड बना दिया इनके बीच में, ये और ये। अब काउंट करो कि हर एक एटम या फिर हर एक एलिमेंट पे आठ इलेक्ट्रॉन है या नहीं है। मैं गया ऑक्सीजन के पास, तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, ऑक्सीजन खुश है, ऑक्टेट कंप्लीट है। अभी ऑक्सीजन का ऑक्टेट कंप्लीट हुआ है। मैं कार्बन के पास गया तो कार्बन के पास चार इलेक्ट्रॉन पहले से थे, उसने बॉन्ड बनाया एक के साथ, तो कार्बन अभी भी सिक्स इलेक्ट्रॉन है उसके आउटर मोस्ट शेल में। देखो ना सिंगल बॉन्ड में, तो जब छह इलेक्ट्रॉन है इसको दो और जरूरत है, तो ये क्या करता है, फिर ये ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड बनाता है। बात समझ आई? जब ये डबल बॉन्ड बना लेगा तो ये बनता है मेरा इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर। इसको अगर सुंदर तरीके से दिखाओगे तो पेपर में आप इसको ऐसे भी बना सकते हो, ऐसे, ठीक। उसके बाद दो मेरे लोन पेयर, एक दो, और यहां आ जाएंगे दो, ऐसा कुछ दिखता है। समझ आया? डबल बॉन्ड बनेगा वो तो तुम्हें पता है, लेकिन डबल बॉन्ड ही क्यों बनता है? क्योंकि अगर मैं सिर्फ और सिर्फ सिंगल बॉन्ड बना दूंगा तो कार्बन की आउटर मोस्ट शेल में छह इलेक्ट्रॉन ही रहेंगे, और भैया जब छह इलेक्ट्रॉन ही रखोगे तो वो बॉन्डिंग करेगा ही क्यों? लोग बॉन्डिंग या फिर ये लोग बॉन्डिंग क्यों कर रहे हैं भैया? स्टेबिलिटी के लिए। तुम लोग पढ़ाई क्यों कर रहे हो? स्टेबिलिटी के लिए। स्टेबल हो जाए, थोड़े बहुत नंबर आ जाए, थोड़े बहुत ही आएंगे जिस तरीके की पढ़ाई कर रहे हो तुम। अनसैचुरेटेड कंपाउंड, हाँ अनसैचुरेटेड कंपाउंड ही होता है। हाँ भाई प्रिंस कुमार, बहुत सारे सैंपल पेपर होंगे, बहुत सारे सैंपल पेपर होंगे, उसकी तुम टेंशन मत लो। इतने क्वेश्चन करा देंगे हम लोग साइंस के, मैथ्स के, के जरूरत नहीं पड़ेगी तुम्हें इधर उधर कहीं जाने की, बस बने रहो, बाकी हम लोगों पे छोड़ दो। यस बहुत बढ़िया। तो विकास, अलोन, सरगम, डेविल तुम लोगों का सही है। सोनू, वोनू, अंजलि बढ़िया समझ आ रहा है। क्वेश्चन नंबर बाईस होता है कंप्लीट। आते हैं अपन चौबीस के पास। तेईस फिजिक्स या फिर बायो का होगा, वो आगे तुम लोग देख ही लोगे, पता है कैसे कहानी चल रही है। पहले केमिस्ट्री करेंगे, फिजिक्स, देन बायो करेंगे। दो क्वेश्चन है, सॉल्व करते हैं, पढ़ो, कहानी लिखी हुई है। क्या है? Saloni was stung by a wasp while playing in the garden and she started crying due to pain and irritation. क्या हुआ? कोई मधुमक्खी काट गई, बर रही है, समझते हो ना, काट गई। अब तुम्हें पता है जलन होती है, जलन होती है काफी सारी, ठीक है, इरिटेशन भी होती है, और वो वहां पे थोड़ा सा रेडनेस भी आ जाती है। बहुत बढ़िया। Her mother immediately applied a coating of toothpaste on the affected area. Mummy ने क्या किया, फटाफट से टूथपेस्ट, ठीक है, वो लगा दिया।
which gave her an instant relief and then took her to doctor. ठीक है, तो जो उसकी इरिटेशन या फिर जो दर्द हो रहा था वो हल्का सा ठीक हो गया, मजा आ गया मतलब। तो ऐसा हुआ क्या? What does wasp sting contain and why did her mother apply toothpaste on the affected area? सबसे पहले ये समझो कि मेरी जो वॉस्प है, बर्रैया है या मधुमक्खी, उसमें कौन सा एसिड होता है। तो पेपर में आ सकता है, यहां से दूसरा क्वेश्चन भी बन सकता है एमसीक्यू की फॉर्म में कि जो मेरी वॉस्प है उसमें कौन सा एसिड होता है। तो क्या होता है, वो रहता है मेरा फॉर्मिक एसिड। ठीक है, फॉर्मिक एसिड आ सकता है पेपर में कि भैया फॉर्मूला क्या है, तो फॉर्मूला आप ऐसे बना दोगे। यह है मेरा फॉर्मूला, एसिड है, कार्बोक्सिलिक एसिड का बिल्कुल मतलब पहला फॉर्मिक एसिड ही होता है। ठीक, अब यह है तुम्हारा एसिड। मम्मी ने क्या किया, मम्मी ने टूथपेस्ट लगा दिया। मम्मी ने टूथपेस्ट इसलिए लगाया दोस्त, होता क्या है कि यह है आपका एसिड और जो मेरे टूथपेस्ट होते हैं जिससे हम कुल्ला करते हो, कभी गलती से सुबह उठ के कर लिया हो, तो उसमें आपका बेसिक नेचर होता है दोस्त। सुबह सुबह हमारा माउथ बहुत ज़्यादा एसिडिक होता है बैक्टीरियाज की वजह से। ठीक है, तो अब उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए अपन लोग टूथपेस्ट करते हैं ताकि सारे बैक्टीरिया और जो हमारा माउथ का मतलब ऑलमोस्ट जो बे मतलब पीएच वैल्यू है वो न्यूट्रल है। ठीक है, तो इसलिए हमने टूथपेस्ट किया। ऐसे ही जैसे ही फॉर्मिक एसिड डाला, टूथपेस्ट क्या है, टूथपेस्ट हो गया आपका बेसिक। तो फिर तो फिर ये हुआ ना कि भैया एसिड प्लस बेस रिएक्शन हो गई, और क्या होता है, यहां से मुझे मिलती है सॉल्ट प्लस वाटर, और ये एक टाइप की क्या है, ये एक टाइप की न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है। बात समझ आई? तो वो जो बर्रैया काट के चली गई थी वो टूथपेस्ट ने न्यूट्रल कर दिया, तो ये है मेरी एक न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। तो बात समझ आ गई, बात समझ आ गई। तो अब आपको कोई बर्रैया काट जाए तो फटाफट से उसके ऊपर कोलगेट लगा लेना। हाँ भाई, फॉर्मिक एसिड मिथेनोइक एसिड भी होता है, जैसे आंट्स हैं उनमें मिथेनोइक एसिड होता है। चौहान गीता, बहुत बढ़िया। To balance the pH, that is correct. Sonu Yadav, ये भी बोल सकते हो, एंटासिड भी कह सकते हैं आप। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया मत लगा लेना बस, वो चैट जाएगा। बहुत बढ़िया, चलते हैं अपन आगे। इतनी बात समझ आ गई तो सलोनी का बर्रैया अपना ठीक हो गया। अब आते हैं नीचे सुषमा की माँ के पास। ठीक है, क्या किया सुषमा की माँ केक बना रही है बढ़िया तरीके से। क्वेश्चन पढ़ना, क्वेश्चन अच्छे से पढ़ना, क्वेश्चन ऐसे ही आएंगे क्योंकि अभी जब तुम्हारा सेक्शन ई आएगा केस स्टडी में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं लंबे चौड़े, तो उनको आपको पूरी पूरी मतलब स्टेटमेंट समझना आना चाहिए। अगर वही समझ नहीं आएगा तो तुम पहचान ही नहीं पाओगे कि भैया आंसर क्या देना है। सुनो क्या लिखा हुआ है, Sushma's mother baked a cake but to her surprise she found that the cake is hard and small in size. Cake बनाया पर केक उतना ज्यादा फ्लफी या सॉफ्ट नहीं था, बहुत हार्ड था। केक बनाया पर वो पिज्जा बन गया।
तो ऐसा हुआ क्या, उन्होंने कौन सा इंग्रेडिएंट नहीं डाला, वो बात चल रही है। देखना क्या लिखा हुआ है, she thought and remembered that she forgot to add one important ingredient in her cake that would have made the cake fluffy. Fluffy समझते हो ना भाई, मतलब फूल जाता है और वो इजीली कट भी हो जा, हो जाता है, ठीक। तो वो कौन सा इंग्रेडिएंट है वो पूछ रहे हैं भाई साहब, बताना। Which is the ingredient that she forgot to add, also write the chemical reaction. हाँ भाई बोलना। देखो मैंने आपको कौन सा वो चैप्टर था, एसिड बेस सॉल्ट में मैंने कुछ कुछ आपको वो पढ़ाए थे, जैसे baking soda, baking powder, POP, याद है कुछ? तो वही मैंने एक चीज पढ़ाई थी, बेकिंग पाउडर, ठीक है। बेकिंग पाउडर फॉर्मूला क्या होता है, NaHCO3। देखना क्या होता है, NaHCO3। और बेकिंग पाउडर में थोड़ा सा टार्टरिक एसिड भी होता है सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ। तो होता क्या है, जब मैं इसका डिकम्पोजिशन कराता हूं, मम्मी ने क्या किया, मम्मी ने बेकिंग पाउडर केक में डाल दिया और उसको छोड़ दिया कुछ टाइम के लिए, तो कौन सी रिएक्शन होती है एग्जैक्टली होता क्या है? तो दोस्त ये कन्वर्ट होता है तुम्हारा सोडियम कार्बोनेट में, और यहां से मेरी निकलती है CO2। मेन रोल जो प्ले करती है वो करती है कार्बन डाइऑक्साइड। दोस्त कार्बन डाइऑक्साइड इवॉल्व हो रही है, तुम्हारा केक रखा हुआ है, तुमने उसमें बेकिंग पाउडर डाल दिया, कुछ टाइम के लिए छोड़ दिया, तो होगा क्या, वो जो मेरी CO2 इवॉल्व होगी ना, वो अब पोर्स बनाएगी, ठीक है। वो जो तुम्हारा फूड है, वो जो तुम्हारा केक है, उसमें पोर्स बनाने स्टार्ट करेगी और वो pore in the form of fluffiness मुझे दिखाई पड़ेंगे, ठीक। तो इसलिए वो जो अब जो केक है वो ईजिली आप काट सकते हो और उसे खा भी सकते हैं। बात समझ आई? गुड इवनिंग अमर, ठीक है। तो ये है और पेपर में आ सकती है रिएक्शन जो कि मैंने लिख दी है, और ये भी एक आपकी काइंड ऑफ डिकम्पोजिशन रिएक्शन है। ये एग्जाम्पल के लिए मैं बता रहा हूं, अगर पेपर में आ जाए write two example of decomposition reaction, तो यह वाला भी लिख के आप आ सकते हो। यस प्रियांशी पाराशर सही कह रहे हो, सरगम सोनू सही है भाई। CO2 अच्छे से रिलीज नहीं हुआ अंजलि कुमारी, जब आप NaHCO3 सोडियम कार्बोनेट डालोगे ही नहीं तो भाई CO2 रिलीज ही नहीं होगा, सही है। तो ये रहा मेरा। तो सलोनी की बर्रैया वाली कहानी समझ आ गई, तो मैं टूथपेस्ट डालना होता है, एसिड बेस रिएक्शन न्यूट्रलाइजेशन, और यहाँ पे अगर आप बेकिंग पाउडर नहीं डालोगे तो आपका केक रोटी की तरह बनेगा। हाँ CO2। अपन चलते हैं आगे। तो ये हो गए मेरे दो, बाईस हो गया, चौबीस हो गया। आते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस पे। देखना क्या है। Neha was given some syrupy liquid in a test tube by her teacher and she was told to dilute it with water. ठीक, क्या हुआ, एक टेस्ट ट्यूब दिया टीचर ने, दिया कि इसको पकड़ो और इसमें धीरे धीरे पानी डालो, ठीक है। मतलब सिरपी समझते हो ना, मतलब थोड़ा ज्यादा विस्कस सॉलिड उन्होंने पकड़ा, विस्कस विस्कस लिक्विड दिया, ठीक। उसके बाद क्या हुआ कि सलोनी, मतलब सॉरी सलोनी तो पीछे नहीं गई, नेहा आई है अब। तो नेहा ने क्या किया, बट बाय मिस्टेक, नेहा है गलती तो करेंगी, अब देखना, but by mistake she added water quickly to the tube. उन्होंने क्या किया कि भाई ये था मेरा टेस्ट ट्यूब, उसमें पानी एकदम बहुत ज्यादा डाल दिया, तो हुआ क्या, टेस्ट ट्यूब तो फटा ही, उनका हाथ भी जल गया नेहा का। तो भाई ऐसा एग्जैक्टली हुआ क्या, ये पूछ रहे हैं।
हाँ <clears throat> क्या कह रहे हो? अरे हाँ ठीक है, वो एक चार्ज हो जाएगा, खत्म करो उसे, खत्म करो। अरे यहाँ तुम चार्ज के पीछे पड़े हुए लो भैया, यहाँ पे पानी निकाल लो, खत्म हो गया, क्या करोगे तुम उसका? ठीक है, अब आओ इधर, ये वाला क्वेश्चन करो, क्या लिखा हुआ है? But by mistake she added water quickly. हुआ क्या, मेरा एसिड है, एसिड में भर भर के H प्लस आयंस होते हैं, ठीक है, पानी आया, पानी में H प्लस OH आयंस है। होता क्या है कि वहां बहुत ज्यादा एक्सोथर्मिक रिएक्शन हो जाती है। अब इसके लिए तुम्हें अगर एक्सोथर्मिक नहीं पता है तो भाई पता होना चाहिए यार, अब तो तुम्हारे एग्जाम पास में ही है। दो टाइप की रिएक्शन, एंडोथर्मिक, एक्सोथर्मिक। ऐसी रिएक्शन जिसमें मैं खुद से हीट प्रोवाइड करता हूं रिएक्शन स्टार्ट करने के लिए, वो है मेरी एंडोथर्मिक। और ऐसी रिएक्शन जिसमें हीट मुझे मिलती है, रिएक्शन कंप्लीट होने के बाद हीट मुझे मिलती है, या फिर अगर मैं इस वेसल में रिएक्शन करा रहा हूं तो ये वेसल गर्म हो गया तो मैं बोलूंगा ये एक आपकी एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, ठीक है। तो ये इतनी ज्यादा एक्सोथर्मिक होती है कि आपका जो वो जो टेस्ट ट्यूब था उसका ग्लास ब्रेक हो जाता है और आप जल जाते हो। क्लियर है? आ जाओ भाई आयुष, नए हैं, स्वागत है दोस्त, बने रहिएगा। यस, हाईली एक्सोथर्मिक है तो कभी भी कभी भी एसिड में पानी मत डालना। पहले तो ये उल्टा नहीं होता, आप क्या करते हो, पानी में हमेशा वाटर में एसिड डाला जाता है, ना कि एसिड में वाटर। तो ये वाटर है, इसमें आप ड्रॉप वाइज एसिड डालोगे। कैसे? ड्रॉप वाइज, समझ आया? और इसका ऑपोजिट मत कर देना, तुम एसिड में पानी डालोगे जल जाओगे, समझ आई? नेहा की तरह हो जाओगे फिर। हाँ भाई बहुत बढ़िया, exothermic, exothermic because beaker contains acid, that is correct Priyanshi, सही है भाई, तुम लोगों को तो समझ आ रहा है। रोहन, अलोन, डेविल, आर्यन, प्रियांशी, कोई दिक्कत अभी तक? कोई दिक्कत नहीं है तो एक बार थम्स अप करना, फिर अपन बढ़ते हैं आगे। चलें क्या? ठीक है, कोई दिक्कत अभी तक? हाँ चलते हैं। एसिड इन वाटर, अरे वाटर में ड्रॉप ड्रॉप डालनी होती है, एसिड में नहीं डालना होता है। सरगम गुड इवनिंग मीनू, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 25 हो गया, चलते हैं अपन आगे। और ये क्वेश्चन मुझे समझ नहीं आ रहा है क्योंकि आएगा भी नहीं, फिजिक्स का है, ठीक है। चलते हैं, बहुत बढ़िया, आ जाओ फिर सेक्शन बी फिजिक्स वाले क्वेश्चन अपने विषय सर से तुम फटाफट कर लो, उसके बाद बायो वाले क्वेश्चन आएंगे, तो फिर section C, section D, section E पूरा कंप्लीट करेंगे, बने रहिएगा, ठीक है। मजा आ रहा है तो प्लीज सेशन लाइक लाइक करिएगा और चैनल पे बने रहिए दोस्त, क्योंकि ऐसे सारे वीडियोज मतलब oneshot PYQs sample paper Menti आपको TopCoaching के यूट्यूब चैनल पे एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट हम लोग प्रोवाइड करते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट तो दूसरी कहानी है, जितना भी कंटेंट होता है वो दोस्त सिस्टमेटिक रहता है ताकि आपका एक भी टॉपिक मिस ना हो। करते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 26।
चलिए गाइस, आ गया फिजिक्स का टाइम, ठीक है। तो बहुत अच्छे से इस क्वेश्चन को हम समझेंगे, देखते हैं, पहले पढ़ लेते हैं कि भाई क्वेश्चन है क्या, ठीक है गाइस। चलिए <clears throat> ठीक है, तो क्वेश्चन पढ़ लेते हैं एक बार अच्छे से, ध्यान से पढ़ते हैं, बहुत ध्यान से पढ़ना हमें क्वेश्चन क्या बोला गया है भाई। क्वेश्चन नंबर 26 है, इसके दो पार्ट है, आप देख सकते हो। ए पार्ट में बोला है a potential source is connected in parallel V by two wires of the same length and area made of materials with resistivity of 1 and 2 respectively। यानी एक पोटेंशियल सोर्स है, उसको हमने पैरेलल कनेक्ट कर दिया दो वायर्स के साथ जिनका सेम लेंथ और same area of cross section है। मतलब कि मैं कह रहा हूं कि मेरे पास पहले एक वायर है, इसको नाम दे दिया मैंने L1, इसकी लेंथ सेम होनी चाहिए दूसरे वायर के साथ, इसको मैंने नाम दे दिया L2। हमने इनको कैसे कनेक्ट करा, हमने इनको कनेक्ट करा पैरेलल, ठीक, और हमने यहां पे लगा दिया एक वोल्ट मीटर। आई बात समझ में? बहुत अच्छे से देख ले। A potential source is connected in parallel V by two wires of the same length and area made up of material with resistivity of 1 and 2 respectively. What would be the equivalent resistivity B if the length and area were the same? मतलब क्या कह रहा है कि ये कह रहा है कि अगर इसका लेंथ L1 है और area of cross section A1 है और इसका L2 और A2 है, यहाँ पे दे रखा है that L1 is equals to L2 और area is area 1 is equals to area 2। बहुत अच्छे से देख लें, ठीक है। और ये कैसे कनेक्टेड है, ये पैरेलल कनेक्टेड है, पैरेलल कनेक्शन है गाइस आपका। और ये बोल दिया कि इसकी जो रेजिस्टिविटी है, अगर हम इसको बोलें रो वन, वो दे रखी है आपको 1 ओम मीटर, इसकी रेजिस्टिविटी 2, इसकी दे दी आपको 2 ओम मीटर, ठीक। और आपसे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस नहीं पूछा, बहुत ध्यान से देखें क्या पूछा है, what would be the equivalent resistivity, equivalent resistivity पूछिए। I hope आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। देखिए सीटी नीरज, यही चीज थी मैं ना जो आपको समझाने की कोशिश कर रहा था बच्चा। क्वेश्चन में पूछा है इक्विवेलेंट रेजिस्टिविटी, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस नहीं पूछा। आपने अभी तक इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकाला है हर जगह, लेकिन ये क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि इसमें क्या बोला जाता है, इसमें बोला जा रहा है कि रेजिस्टिविटी निकालें। उसी चीज़ को हम समझते हैं, बहुत प्यारे तरीके से समझते हैं, बहुत अच्छे से ध्यान दीजिएगा, एक ही बार में समझ में आना चाहिए आपके इस तरीके से, ठीक है। पेशेंस के साथ देखें क्या यहाँ पे कराया जाएगा। अब देखें यहाँ पे आपको पता है, क्या पता है भाई, आपको एक फॉर्मूला पता है that resistance equals to rho, मतलब रेजिस्टिविटी लेंथ बाय एरिया, ये आपको पता है। अगर यहाँ पे हमने इन दोनों वायर्स के डायमेंशन सेम रखे हैं, मतलब इनकी लेंथ और एरिया को सेम रखा है, इफ अगर length and area are constant, अगर कांस्टेंट है गाइस, तो रेजिस्टेंस किस पे डिपेंड करेगा, तो रेजिस्टेंस सिर्फ और सिर्फ डिपेंड करेगा आपकी रेजिस्टिविटी पे। समझे मेरी बात को?
आपको पता है कि एक ऐसी प्रॉपर्टी है कैसी कि अगर आप टेम्परेचर बढ़ाते हो तो रेजिस्टिव और रेजिस्टेंस बढ़ता है। तो इसका मतलब कह सकते हैं कि रेजिस्टेंस प्रोपोर्शनल है इस केस में रेजिस्टिविटी के, अगर आपका लेंथ और एरिया दोनों वायर्स का सेम है। आई बात समझ में? क्या यहां तक सब चीज क्लियर है? फिर हम आगे बढ़ते हैं। ओके, आई थिंक गाइज आपको ये सब चीज क्लियर होगी, मैंने जो आपको समझाया, ठीक है, इस क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया। अब यहाँ पे हम इसको आगे सॉल्व करते हैं। कैसे सॉल्व करेंगे इसको हम देखें भाई। ए पार्ट में आपसे बोला गया है कि आपको इक्विवेलेंट रेजिस्टिविटी निकालनी है, ना कि रेजिस्टेंस। इक्विवेलेंट रेजिस्टिविटी निकालनी है, बहुत ध्यान से सुने इस बात को, यानी आपको रो इक्विवेलेंट निकालना है। और ये केस कैसा है, पैरेलल कॉम्बिनेशन का। अगर पैरेलल कॉम्बिनेशन की बात करें तो वहां पे हम रेजिस्टेंस को लिखते हैं one upon R P is equals to one upon R one plus one upon R two, क्योंकि यहाँ पे दो ही थे तो हम दो ले रहे हैं। इसी तरीके से हम लिख सकते हैं that one upon rho P one upon rho one plus one upon rho two. याद आ रहा है गाइस कुछ? मतलब हम यहाँ पे रेजिस्टेंस के जगह रेजिस्टिविटी लिख सकते हैं, लेकिन ये केस तभी है जब आपका लेंथ और एरिया सेम हो आपके उन दोनों वायर्स का। आई बात समझ में? चलिए, तो यहां से हम लिख सकते हैं क्या कि यहाँ पर अगर हम एलसीएम लेंगे तो आपको नीचे तो मिलेगा रो वन रो टू और ऊपर आपको क्या मिलेगा rho two plus rho one. ठीक है, इसी को जब आप लिखोगे rho P is equals to क्या रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो rho one multiply by rho two और अपॉन में रो वन प्लस रो टू। क्या वैल्यू थी हमने देखा भाई, रो वन आपका कितना दे रखा है वन, और ये दे रखा है टू, और ये दे रखा है आपका टू। तो रखें वैल्यू, ये है वन, ये है टू और अपॉन में वन प्लस टू, तो गाइज आपको क्या मिला two plus two by three, तो टू बाय थ्री ओम मीटर आपका आंसर हो गया। क्या ये चीज सबको समझ में आई? आई समझ में? चलिए, आई होप आप सभी को चीज समझ में आ गई होगी। तो जितने बच्चे भाई सरगम, अंजलि, सोनू, आर्यन, ठीक है, सीटी नीरज, वेद प्रकाश, चलिए हाँ 0.6 से अगर आप पूरा कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, मैंने करा नहीं यहाँ पे, मैंने इसको फ्रैक्शन के फॉर्म में छोड़ दिया है। तो show me response, yes sir ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए गाइस बहुत ही अलग टाइप का क्वेश्चन है, अभी तक शायद ही आपने ऐसा कोई क्वेश्चन देखा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने बहुत अच्छे से चीज़ को क्लियर कर दिया, ठीक है। तो एज आई कैन सी सभी बच्चों को चीज़ क्लियर है। आइए इसके बी पार्ट पे चलते हैं। बी पार्ट में आपसे क्या बोला गया है, a source of potential V is connected in series, अब सीरीज की बात करी जा रही है, with the two wires that are of the same length and area. इस केस में भी आपके दोनों वायर्स की जो लेंथ है वो सेम है और एरिया भी सेम है, but made up of different resistivity, यानी मटेरियल डिफरेंट है। यहाँ पे रेजिस्टिविटी डिफरेंट का मतलब क्या है कि ये जो आपने यूज किए हैं वायर, इन दोनों का मटेरियल डिफरेंट है। ये कॉपर होगा तो ये शायद कुछ और होगा, समझ रहे हो मेरी बात को। अगर सेम ही मटेरियल यूज करते तो रेजिस्टिविटी सेम आती, क्योंकि रेजिस्टिविटी पूरी पूरी तरीके से आपके मटेरियल के ऊपर डिपेंड होती है गाइस।
ठीक, तो यानी हम दो अलग-अलग मटेरियल्स को लेके सीरीज में कनेक्ट कर रहे हैं। What would be the equivalent resistivity, ठीक, क्या होगी इक्विवेलेंट रेजिस्टिविटी इस केस में। चलिए तो बी पार्ट को देख लेते हैं भाई। बी पार्ट में इन्होंने क्या बोला है, बी पार्ट में बोला है कि आपके दो वायर्स हैं, उनको हमने सीरीज में कनेक्ट करा है इस तरीके से, ठीक है। इसको थोड़ा सही तरीके से अगर दिखाएं मैं आपको, इस तरीके से दो वायर्स हैं और अब हमने इनको सीरीज में कनेक्ट करा हुआ है। इसका रो वन है वन, रो टू टू। अब सीरीज में कनेक्ट करने के बाद आपको समझ में आ गया होगा क्या कि भाई सिंपल अगर हमने प-, बात पता करी कि अगर रेजिस्टेंस सीरीज में हम लिखते हैं that R S is equals to R one plus R two, और पीछे अभी मैंने आपको फॉर्मूले से दिखाया that R is directly proportional to resistivity in this case, कब, if length and area is are constant, अगर ये दोनों कांस्टेंट हैं तब आप कह सकोगे, ठीक। अब हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, that rho resistivity in series is equals to resistive one plus two, ये वन है, ये टू है और आंसर आ गया आपका थ्री ओम मीटर। ठीक है गाइस, तो बहुत अच्छा क्वेश्चन था, निराला क्वेश्चन था, हरा भरा क्वेश्चन था। चलिए आई होप आप सभी को चीज़ अच्छे से क्लियर आ गई। ठीक, कौन सी नॉइस आ रही है डेविल? हाँ आप कह सकते हो कॉपर सिल्वर, बट ज़्यादा रेजिस्टिव वाला मटेरियल मतलब उसका रेजिस्टेंस भी एक तरीके से ज़्यादा है, जिसकी कम होगी आप उसको कॉपर मान के कह सकते हो कि ठीक है। तो इसमें जो वन वाला होगा आप कह सकते हो इसकी रेजिस्टिविटी वन है, ये आप मान के चलो सिल्वर है, ये आपका कॉपर होगा। ठीक है, एक तरीके से आइडिया समझाने के लिए आपको। चलेगा, तो आई होप आप सभी का समझ में आ गया। अब बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये, अच्छा ये आपका बायोलॉजी का क्वेश्चन है गाइस। तो इस सेक्शन ए में आपका फिजिक्स का एक ही क्वेश्चन था, ठीक है। अब बायो वाली मैम आके बहुत अच्छे तरीके से आपको चीज़ समझाएंगे, ठीक है। चलिए
हाँ जी प्यारे बच्चों, अब बारी है फिर से बायोलॉजी की। तो चलो पढ़ते हैं क्वेश्चन, क्या क्वेश्चन दिया हुआ है। A student perform a cross between plant with pure flower and purple flowers and plant with white flowers. एक स्टूडेंट है, उसने क्रॉस परफॉर्म किया किसके साथ, किस किस के बीच में क्रॉस परफॉर्म किया? पर्पल फ्लावर थे प्योर, और कौन से थे? वाइट फ्लावर थे। पर्पल फ्लावर और वाइट फ्लावर के साथ उसने क्रॉस किया। Help him to complete the figure by finding P, Q, R and S. Also write the genotypic ratio obtained in F2 generation.
देखो यहाँ पे हमें उसकी हेल्प करनी है, इन्होंने कुछ चीज़ें बीच में जो है वो गायब कर दी हैं, जैसे P है यहाँ पे क्या आएगा, Q है यहाँ पे क्या आएगा, फिर क्या है R है यहाँ पे क्या आएगा, और S है यहाँ पे क्या आएगा। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, थोड़ा सा दिमाग लगेगा, थोड़ा सा ट्रिकी है। देखो हम यहाँ पे बनाते हैं, पहले अपना बनाते हैं, पेरेंट्स बनाते हैं, ठीक है। तो ये क्या दे रखे हैं इन्होंने, कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल डब्ल्यू, ये हमारा क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, व्हाइट फ्लावर, ठीक है। कैपिटल जो है ये हमारा व्हाइट फ्लावर है। देन उसके बाद जो हमारा स्मॉल डब्ल्यू है ना, ये हमारा क्या है, पर्पल फ्लावर, ठीक है। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ व्हाइट और ये हमारा पर्पल, ठीक। अब जब इनके गैमेट्स बनेंगे तो वो क्या होंगे हमारे, कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल डब्ल्यू, जब ये सेग्रीगेट हो गए, ठीक, तो इसके क्या होंगे, स्मॉल, ठीक है। देन जब इनकी हमने क्रॉसिंग करवाई, ठीक है, जब इनकी हमने क्रॉसिंग करवाई तो क्या मिला हमें, एक हाइब्रिड मिला, जिसमें एक क्या होगा हमारा कैपिटल डब्ल्यू आएगा और एक आएगा हमारा स्मॉल डब्ल्यू, ठीक। देन उसके बाद अब इन्होंने नीचे क्रॉस परफॉर्म किया है, तो सेकंड जनरेशन में क्या होगा, ये देखो इस तरह से कुछ, ठीक है। यहाँ पे आएगा हमारा कैपिटल डब्ल्यू, ये आ गया हमारा स्मॉल, ठीक है। और यहाँ पे क्या आया हमारा कैपिटल डब्ल्यू और ये आ गया हमारा स्मॉल। जब इन दोनों का क्रॉस करवाया यहाँ पे हमें प्योर वैरायटी मिलेगी, मतलब प्योर वाइट होगा ये, ठीक। देन उसके बाद जब इसकी इसके साथ करवाते हैं तो ये क्या मिलेगा हमें, ये भी हमें वाइट मिलेगा, ठीक। लेकिन क्या होगा, ये हाइब्रिड होगा। उसके बाद जब हम इसके साथ करवाते हैं तो इसकी भी क्या होगी, ये भी एक हाइब्रिड होगा, क्योंकि इसका क्या है, एक इसके साथ प्योर वाइट का हो रहा है और प्योर पर्पल के साथ इसका क्रॉस हो रहा है। देन उसके बाद जब हम लास्ट इसके साथ यहाँ पे दोनों ही स्मॉल स्मॉल डब्लू आएंगे, ठीक, तो क्या देखने को मिल रहा है हमें, इसमें हमें देखने को मिल रहा है एक फ्लावर जो है वो प्योर वाइट है, ठीक, प्योर वाइट है ये वाला, है ना। दूसरे हमें दो हाइब्रिड देखने को मिल रहे हैं, दो क्या है, हाइब्रिड है, ठीक। और लास्ट में यहाँ पे हमें क्या देखने को मिला, एक जो है वो क्या है हमारा प्योर पर्पल। इसको कैसे डिनोट किया है, कैपिटल डब्लू कैपिटल डब्लू के साथ। ये हाइब्रिड है तो इसमें हमारे दोनों आएंगे, कैपिटल डब्लू और स्मॉल डब्लू। देन उसके बाद जो हमारा क्या है, रिसेसिव है, ठीक है, जो हमारा क्या था पर्पल, उसमें क्या शो होगा हमारा स्मॉल डब्लू स्मॉल डब्लू, ठीक है। तो इसमें हमें जीनोटिपिक रेशो, जीनोटिपिक और फिनोटिपिक रेशो होती है, इनमें कंफ्यूज नहीं होना है। देखो फिनोटिपिक क्या होता है कि जो चीज़ आप अपनी आंखों से अब्जॉर्ब कर पा रहे हो, ठीक है, वो हमारी फिनोटिपिक में आती है। जैसे मैंने दो चीज़ें बना दी, ठीक है, एक मैंने ये बड़ी सी बनाया फ्लावर, ठीक है, और ये बनाया मैंने एक छोटा सा, ठीक है। तो इसमें आपको फिनोटिपिक डिफरेंस दिख रहा है, ठीक है, कि हाँ भाई ये वाला जो है ये टॉल है और ये वाला जो है ये ड्वार्फ है। लेकिन अब जो इनका जेनेटिक मेकअप होगा ना, मतलब कि इनके जो जीनोटाइप होगा ना ये अलग होगा, ठीक। जीनोटाइप जो होगा अलग होता है, जेनेटिक मेकअप जो होता है वो होता है हमारा क्या होता है वो जीनोटाइप। तो यहाँ पे हमें देखने को मिल रहे हैं तीन जो होंगे ना, three is to one ratio आएगी, थ्री इज टू वन, मतलब तीन जो है हमें ये तीनों के तीन टॉल देखने को मिलेंगे और एक इसमें हमें ड्वार्फ देखने को मिलेगा। या ऐसे भी बोल सकते हैं कि तीन जो है ये हमें वाइट मिलेंगे, एक हमें इसमें पर्पल मिलेगा, लेकिन इनका जो जीनोटिपिक रेशो होगी वो अलग, थ्री इज टू वन क्या होगी इसकी फिनोटिपिक रेशो। लेकिन हमें पूछा क्या गया है, हमें बतानी है इनकी जीनोटिपिक रेशो। तो जीनोटिपिक रेशो क्या आ गई हमारी, one is to two is to one, ठीक। तो ये इसकी जीनोटिपिक रेशो आ गई। और यहाँ पे क्या आना था हमारा, स्मॉल डब्लू स्मॉल डब्लू, इन दोनों का क्रॉस करवाया कैपिटल डब्लू स्मॉल डब्लू। यहाँ पे जब इन दोनों की क्रॉसिंग करवाई तो यहाँ पे हमें क्या मिलना था, प्योर वाइट, ये भी हमने देख लिया। और यहाँ पे हमें मिलना था प्योर पर्पल, ठीक। तो इस तरह से आपको ये क्रॉस बना के क्वेश्चन समझाना है, लिखना है, सॉरी, ठीक। तो अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, भाई ये तो सेक्शन सी का है और ये सर आपको करवाएंगे, केमिस्ट्री का क्वेश्चन है ये, ठीक।
तो दोस्तों दो सेक्शन अपने कंप्लीट हो गए, सेक्शन ए सेक्शन बी। अब फटाफट सेक्शन सी पे आते हैं और कहानी करते हैं स्टार्ट। ठीक है, कोई दिक्कत आ रही है अभी तक तो मुझे बताना। अभी तक जितने क्वेश्चन हुए सेक्शन ए सेक्शन बी में 26 क्वेश्चन हो गए, कोई दिक्कत आ रही है तो बताओ मुझे। क्लियर है, चीज़ें समझ आ रही है? फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, कोई दिक्कत? आ गए भाई डेविल, आ जाओ आ जाओ, पढ़ाई कर लो। अब फटाफट चलते हैं, स्टार्ट करते हैं अपना section E question, sorry section C question number 27। क्या लिखा हुआ है? Sunita and Rajesh shifted to their new house and decided to get it white washed. ठीक है, पेंट कराना, वही अपनी वॉल्स पे पुताई करानी है। हाँ, नहीं है ना कोई दिक्कत? बहुत अच्छा। क्वेश्चन करते हैं, क्या लिखा हुआ है? Sunita observe that the workers dissolved some white powdery material into water and the mixing resulted into a vigorous reaction and then they left it for some time. ठीक है भाई, मतलब वही वाइट वॉशिंग की बात चल रही है। याद करो पिछला एक क्वेश्चन आया था, मैंने आपको बताया था कि भाई पीओपी मैंने पढ़ाया था आपको, बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा, वही ये चीज़ भी पढ़ाई थी मैंने। ठीक है, वही कुछ है। क्या लिखा हुआ है? In the beginning the wall looked pale white and watery, but after 2 or 3 days the wall become shiny bright white in colour. ऐसा क्यों होता है ये बताना है। हाँ भाई, स्लेक्ड लाइम तो है, वो छोड़ो।
देखो सबसे पहले होता क्या है कि व्हाइट वॉशिंग के लिए मैंने आपको बताया था कि कैल्शियम ऑक्साइड, ठीक है, कैल्शियम ऑक्साइड को जब आप पानी में डालोगे, ठीक है, पानी में डालते हो तो क्या बनता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक। और ये एक मतलब एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है और बहुत ज़्यादा वॉयलेंट रिएक्शन नहीं है, ऐसा नहीं है कि आग लग जाएगी, मतलब आपको बबल्स मिलेंगे, ठीक है। हाइड्रोजन गैस जो इवॉल्व होती है, CO2 गैस, सॉरी, जो CO2 गैस निकलती है उसकी वजह से बबल्स बनते हैं, ठीक। तो ये है आपकी एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन, एक्सो, ये तो मैंने एक्सो लिख दिया। कॉमन नेम कैल्शियम ऑक्साइड, ठीक है, इसका जो कॉमन नेम होता है बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों, पेपर में आ सकता है, ये है मेरा क्विक लाइम, ये होता है क्विक लाइम। क्विक लाइम की जब मैं रिएक्शन कराऊंगा पानी के संग, ठीक है, तो ये बनता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। और जो इसका मतलब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है, मैं तो कॉमन नेम लिखूंगा, वो होता है मेरा स्लेक्ड लाइम, ठीक है, कॉमन नेम है मेरा स्लेक्ड लाइम, सही है, कोई दिक्कत? तो भाई ये जो स्लेक्ड लाइम बता बना, मतलब इसके बाद मैं इसकी पुताई, वही जो अपनी व्हाइट वॉशिंग है वो हो गई। लेकिन जब मैंने इसकी पेंटिंग करी, जब मैंने इसको वॉल पेंट कर दी, तब ये इतना ज़्यादा चमकता नहीं है, पेल मतलब थोड़ा डल कलर आता है। वही जब मैं दो तीन दिन बाद देखता हूँ तो उसका कलर बढ़िया तरीके से चमक रहा होता है, ठीक है। वो क्या रीजन है वो बताओ तुम लोग। एक्सोथर्मिक है, that is correct. Sonu Kumar गलत है, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड तुम यहां से कहां लेके आ रहे हो, ठीक। अब देखना ये जो मेरी स्लेक लाइम है, ठीक, कुछ दो तीन दिन के लिए जो छोड़ते हैं ना हम इसको वॉल पेंट करने के बाद, होता क्या है कि भाई एटमॉस्फेयर में भर भर के मेरी CO2 प्रेजेंट है, ठीक है, CO2 प्रेजेंट है तो CO2 रिएक्शन करती है, ठीक है, CO2 रिएक्शन करती है और जो मेरा बनता है वो बनता है कैल्शियम कार्बोनेट। अब जो मेरी वॉल है वो उसमें से कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कन्वर्ट हो गया, क्या बना है, कैल्शियम कार्बोनेट, और साइड में से आप क्या निकाल दोगे, पानी, तो वो थोड़ा हवा में उड़ जाता है, ठीक है, ड्रॉपलेट्स उसकी फॉर्म में निकल जाता है। इंपॉर्टेंट चीज ये है मेरी CaCO3, ठीक है, इसकी वजह से ये जो शाइनी ब्राइट वाइट यही होता है, शाइनी ब्राइट, क्लियर। पूछा क्या है, name the white powdery substance and write its chemical reaction. तो देखना व्हाइट पाउडरी सब्सटेंस क्या है मेरा, that white powdery substance is calcium hydroxide, ठीक है। और पूरी रिएक्शन मैंने आपको यहां पे लिख दी है, पेपर में लिखना दोस्त, ये वाली रिएक्शन एग्जैक्टली मतलब है ही तुम्हारे तीन नंबर का, तो डेढ़ नंबर तो यहां से ले जाना। कॉमन नेम अगर आप लिख दोगे वहां तुम्हारे मार्क्स पूरे हो जाएंगे। क्लियर। क्या लिखा हुआ है, इज इट एंडो और एक्सो, क्या बोलोगे, एक्सो, एक्सो, हाँ, C O, C A C O three बन जाता है अंजलि कुमारी, बिल्कुल सही है। कैल्शियम कार्बोनेट बन चुका है लव कुमार।
बहुत बढ़िया, तो यहां बन गया। और नीचे क्या लिखा हुआ, why the wall, why the walls turned shiny bright white colour after two और थ्री डेज, तो क्या लिखोगे? अब इसमें देखो ये वाली रिएक्शन लिखनी है प्रॉपर, यहां पे इसको इधर लिखना है, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूं ना, ऐसे पेपर में आप कैसे करोगे, ये है मेरा फर्स्ट वाला, फर्स्ट में आप ये लिखोगे, सेकंड में आप ये लिखेंगे, और मतलब थर्ड में, सेकंड तो आपका एक्सो हो गया, थर्ड में ये हो गया, और सेकंड में आपको एक्सो कर देना है। एक दो तीन, तीन नंबर पक्के, तीन नंबर पक्के, समझ में आया तो बताओ। क्विक लाइम, कैल्शियम ऑक्साइड और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, स्लेक लाइम, यहाँ जो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड बोल रहे थे वो कहीं भी यहाँ तो नहीं आएगा, ठीक है। पेपर में तुम्हारा एक एमसीक्यू बन सकता है कि भाई ये बताओ जो मेरे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है वो दो तीन दिन बाद इतना चमकने क्यों लगता है, क्योंकि वो जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है वो कन्वर्ट होके कैल्शियम कार्बोनेट बन गया है, ठीक है। बहुत बढ़िया, चलते हैं अपन आगे। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड CO2 से रिएक्ट करता है, ये CO2 आई कहाँ से है भैया, हवा में, तुम जो छोड़ रहे हो, रेस्पायर कर रहे हो, वो CO2 ही है। यस, चलते हैं अपन आगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवेंथ। अब इसी का मतलब ट्वेंटी सेवेंथ में ही और वाला, मतलब दो पार्ट आते हैं, ऑप्शन है तो जो तुम्हारा मन करे करना, लेकिन हम तो भैया दोनों करेंगे। क्या है, Reshma heated green coloured crystals of ferrous sulphate in a test tube. ठीक है भाई, फेरस सल्फेट के मेरे पास क्रिस्टल है, टेस्ट ट्यूब में डालो, उसको हीट किया, ठीक है, बंसन बर्नर लिया, उससे हीट किया। क्या लिखा हुआ है, resulted in the formation of brownish black coloured residue. ठीक है, ये मेरा रेजिड्यू बना। पहले क्या थे, क्रिस्टल्स थे, मैंने इनको हीट किया, किसके क्रिस्टल है, फेरस सल्फेट के, हीट कर दिया तो इसका जो कलर आया क्या है, अब दिख ही रहा है, ये तो ब्राउनिश ब्लैक है, ठीक है, ब्राउनिश कलर आ गया। नीचे आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, क्या लिखा हुआ है बताओ भाई। Name the brown coloured substance formed on heating and gases that evolved along with it. देखो क्या है, फेरस सल्फेट, लेकिन जो फेरस सल्फेट के क्रिस्टल होते हैं ना दोस्त, वो जो मेरा फेरस सल्फेट है वो मुझे मिलता है F E S O four dot seven H two O की फॉर्म में। ये जो सेवन एच टू है ये है वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन होते हैं। अगर आप इसको ऐसे ही देखोगे तो यहां तो मालूम नहीं पड़ेगा कि भाई इसमें पानी भी है, लेकिन होता क्या है कि इनकी लैटिस में वाटर के ड्रॉपलेट्स होती हैं, ठीक है, वाटर अपना सॉलिड फॉर्म में है, लेकिन जब आप उसको हीट करोगे तो वो लिक्विफाई हो जाता है, तो वहां से विजिबल होता है, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। ठीक, पढ़ा होगा, पढ़ाया है मैंने, ठीक। तो यहां से निकला मेरा F E S O four dot seven H two O. जब आप इसको हीट करोगे, आपने इसको हीट किया तो देखना, जब आप इसको हीट करोगे क्या निकलेगा, यहां से निकलता है मेरा एफ ई टू ओ थ्री, ठीक है, फेरिक ऑक्साइड, और दो गैस निकलती हैं, that is S O two and S O three. ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्त। जब मैं फेरस सल्फेट को हीट कराऊंगा, ठीक है, तो जो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है, पानी पूरा बाहर, क्या बचता है यहाँ पे मेरे फेरिक ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड मिलती है, एसओ टू एसओ थ्री। किस किसने दिया है? प्रियांशी ने बिल्कुल सही दिया है भाई।
प्रियांशी का सही है, F two O three, S O two and S O three. हम्म, कोई दिक्कत अभी तक तुम मुझे बताना, क्या कह रहे हो? हाँ नाइस नाइस है ना, बहुत बढ़िया। स्लेक्ड लाइम का अदर नेम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड खतरी, केमिकल नेम और कॉमन, कॉमन नेम दो ही होते हैं और तीसरा तो कोई नाम नहीं है। ठीक है, बढ़ते हैं अपन आगे। क्या आ गया? Name the brown colour substance, और जो ब्राउन कलर सब्सटेंस क्या है वो है तुम्हारा F E two O three. ठीक, write the type of reaction that occurred above. ये कौन सी रिएक्शन है देखना, एक मेरे पास रिएक्टेंट है, प्रोडक्ट कितने हैं तीन, तो when one reactant decompose to form two और more than two products then that particular reaction is known as decomposition reaction. तो ये क्या है मेरी, ये है आपकी सेकंड, यहां पे लिख देना, ये है डिकम्पोजिशन रिएक्शन। डिकम्पोजिशन रिएक्शन की जो मैंने अभी डेफिनेशन बोली है, exact word to word paper में लिखाना, पूरा नंबर मिल जाएगा। आते हैं थर्ड पार्ट पे, क्या लिखा हुआ है? Give reason for the change in the colour of the green crystal. क्या है वो जो ग्रीन क्रिस्टल है, इसमें क्या लिखोगे सुनना, थर्ड पार्ट में, सी पार्ट, ग्रीन क्रिस्टल्स, क्या लिखोगे? Green crystals contain water of crystallization, और अगर एग्जैक्ट लिखना है तो लिख देना green crystals contain seven water of crystallization. Water of crystallization को डब्ल्यू ओ सी लिख दे रहा हूं मैं, ठीक है। Green crystals contain seven water of crystallization that gets decomposed, वो तुम्हारे डिकम्पोज हो जाते हैं व्हेन हीटेड, बस व्हेन हीटेड, थोड़ी सी स्पेस ले लेना यहाँ पे, व्हेन हीटेड, बस इतनी कहानी है। ठीक है, समझ आया? बोलो। हाँ भाई सर मिसिल्स, अरे लव कुमार मिसिल यार पढ़ा दिया है मैंने, पढ़ा दिया है बढ़िया तरीके से, तुम मेरे सेशन में देख लेना, ठीक है, सेशन में देख लेना। कार्बोहाइड्रेट्स कंपाउंड में मैंने पिछला ही सेशन जो कार्बोहाइड्रेट्स कंपाउंड का था उसमें कराया है। अपन आते हैं क्वेश्चन नंबर 29 पे, ठीक है, ये भी वही तुम्हारा सेक्शन सी का 3 नंबर का क्वेश्चन है। क्या लिखा हुआ है? Teacher explained in the class that metals lose electrons to form cation. हमें पता है मेटल इलेक्ट्रॉन लूज करती है, भाई हम बोलते ही हैं कि मैटर जो है मेरी, मतलब जो मेटल है वो समंदर है इलेक्ट्रॉन्स का, ठीक है, सी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बोलते हैं। तो वो इलेक्ट्रॉन्स लूज करती हैं और जो मेरी नॉन मेटल है वो इलेक्ट्रॉन गेन करती है, बहुत बढ़िया। लेकिन जब मैं कार्बन की बात करता हूं तो कार्बन भी ऐसा करना चाहिए कि भाई 4 इलेक्ट्रॉन या तो लूज करे या गेन करे, पर ऐसा करता नहीं है, क्यों वो पूछा है, बताना। हाँ सही है भाई, हाँ ग्रीन विट्रॉल ही बोलते हैं उसको, कॉमन नेम होता है। देखो इधर कार्बन दिखता कैसा है? कार्बन एंड इट्स कंपाउंड का चैप्टर नंबर फोर का क्वेश्चन है, ठीक है। कार्बन क्या है? टू कॉमा फोर। अब अगर इनके हिसाब से चला जाए, ये कह रहे हैं कि but carbon can neither form carbon C four positive, मतलब सी फोर का मतलब ये है कि अगर मैंने यहां सी फोर कर दिया तो क्या आएगा, देखना ये दिखेगा मेरा टू, दो, मतलब इतना ही बचा, चार इलेक्ट्रॉन चले गए। अरे पॉजिटिव चार्ज दान कर दिया ना, तुम कुछ दान करते हो तो तुम पे पॉजिटिव चार्ज आता है, बढ़िया इंसान हो तो पॉजिटिव चार्ज आ गया इस पे। अब जब पॉजिटिव चार्ज आ गया तो इसके पास जाना, दिखने में तो तुम्हें लग रहा होगा सर इसका डबल एट कंप्लीट है, स्टेबल है, दूर से तो स्टेबल है, लेकिन इसके अंदर जाओ, अंदर झांको, अंदर जब मैंने देखा तो भैया इसके पास इलेक्ट्रॉन बचे हैं कितने, दो, और प्रोटॉन्स का कभी लेन देन होता नहीं है, प्रोटॉन तो भैया न्यूक्लियस में प्रेजेंट है, तो प्रोटॉन कितने हैं, प्रोटॉन है मेरे छह, और इतना ज्यादा इम्बैलेंस कि भाई मेरे जो छह प्रोटॉन है वो दो इलेक्ट्रॉन को सिर्फ स्टेबल करेंगे, ये पॉसिबल नहीं है, फीजिबल नहीं है। तो यहां पे क्या लिखोगे, ये नॉट फीजिबल, ये तो भैया फीजिबल बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा एटम एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा। ठीक है, तुम बोलोगे बहुत बढ़िया, चार इलेक्ट्रॉन मतलब लूज नहीं करा पा रहे हो तो एक काम करो, चार इलेक्ट्रॉन इसको दे दो, मतलब कार्बन एक्सेप्ट कर ले। तो अगर कार्बन फोर निगेटिव हो जाए, मतलब अब निगेटिव चार्ज छीन लिया तुमने, किसी का कुछ छीन लिया, निगेटिव चार्ज आएगा तुम पे, तो इनने भाई साहब चार इलेक्ट्रॉन ले लिए, इन पे निगेटिव चार्ज आ गया। अब कैसा दिखेगा, पहले टू कॉमा फोर था, अब आ गया टू कॉमा एट। बहुत बढ़िया, ऑक्टेट कंप्लीट है, कार्बन मतलब चार इलेक्ट्रॉन ले सकता है। लेकिन यहां देखा तो बहुत बढ़िया भाई, इलेक्ट्रॉन तो मेरे दस हो गए, लेकिन जब प्रोटॉन्स की बात करी तो प्रोटॉन्स तो छह के छह ही रहेंगे। बात समझ आई? तो अब इन दोनों को, अब प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन अगर इक्वल क्वांटिटी में रहते हैं, इक्वल अमाउंट में रहेंगे, तो वो मतलब जो इलेक्ट्रोस्टैटिक क्रिएट होता है वो उसको स्टेबल करे रखता है, लेकिन थोड़ा सा भी इंबैलेंस बढ़ता है तो दोस्त अब थोड़ा बहुत चलता है कि भैया एक इलेक्ट्रॉन कम है या ज़्यादा है तो वो प्रोटॉन झेल सकता है, लेकिन अगर आपका इतना ज़्यादा डिफरेंस होगा तो ये भी फीजेबल नहीं होगा। क्या लिखोगे, नॉट फीजेबल। अगर आप एनसीईआरटी खोल के देखोगे तो यहाँ पे भी एग्जैक्ट वर्ड लिखा होता है कि नॉट फीजेबल या फिर फीजेबल। यस, तो फिर करेगा क्या, ना ले सकता है ना दे सकता है, तो कुछ नहीं है भैया, शांति से बैठो, जो आ रहा है उसके साथ समझौता करो, बोले तो शेयरिंग करिए। तो जो कार्बन होता है वो सिर्फ और सिर्फ कोवलेंट कंपाउंड बनाता है। क्या बनाता है, कोवलेंट कंपाउंड। कोवलेंट कंपाउंड क्या होता है, those compound which are formed by the sharing of electron. तो कोवलेंट कंपाउंड कब बनते हैं, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स से। समझ में आया, क्लियर हो गया। अपन आते हैं बी पार्ट पे। ये मेरा ए पार्ट की पूरी कहानी थी, इधर करते हैं बी पार्ट। सुनना, क्या है बी पार्ट? ये कह रहा है कि भाई give reason why covalent compounds are bad conductors of electricity. ऐसा क्यों है, पूछ रहा है काहे। हाँ डेविल अंजलि सही कह रहे हो, सही कह रहे हो, सही कह रहे हो, सबकी बातें सही हैं। अब ये बताओ कि कोवेलेंट कंपाउंड इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट क्यों नहीं कराते? देखो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कराने के लिए जो बेसिक चीज है, जो मेरे को मैंडेटरी रिक्वायरमेंट है, वो है कि भाई मेरे पास फ्री आयंस होने चाहिए। अगर आपके पास फ्री आयंस है तुम इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करा दोगे। मतलब इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कराने के लिए, करंट फ्लो कराने के लिए मुझे एक मीडियम चाहिए होता है, वो मीडियम होता है मेरे फ्री आयंस, ठीक। तो जब मैं आयनिक कंपाउंड बनाता हूं, आयनिक कंपाउंड, तो Na positive Cl negative charges आ जाते हैं, तो वहां फ्री आयंस आ जाता है। लेकिन जब मैं कोवेलेंट कंपाउंड की बात करता हूं, ये बनते हैं मेरे किससे, शेयरिंग से। शेयरिंग से हाइड्रोजन ने एक इलेक्ट्रॉन बस शेयर किया, क्लोरीन ने अपना एक इलेक्ट्रॉन शेयर किया, बॉन्ड बन गया, तो फ्री आयंस तो है ही नहीं। तो क्या लिखोगे, since, since there is no availability, किसकी, since there is no availability of free ions, therefore covalent compounds, same यही लैंग्वेज लिख के आनी है, इधर उधर मत करना, सेम यही कि भैया फ्री आयंस मेरे पास है नहीं, therefore covalent compounds does not, अब वही जो पूरे लिखा हुआ है, डज नॉट कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी, बस ये भैया इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कराते, इतना सा ही लिखना है बस। समझ में आ गया, क्लियर है? क्वेश्चन नंबर 29 में ए और बी पार्ट में किसी को कोई दिक्कत है तो बताओ, नहीं है तो अंगूठा फेंक दो, अंगूठा दो। Ions will not move freely, devil, free ions है ही नहीं ना, ठीक है, तो मूवमेंट कहां से होगी, इसमें कोई दिक्कत? यस, लव कुमार, अंजलि कुमारी सही है। Absence of free electrons except graphite, that is correct. Graphite में होता है, ग्रेफाइट का स्ट्रक्चर देखा है कभी? ग्रेफाइट जो बॉन्डिंग करता है, एलोट्रॉप की बात कर रहे हो ना, इधर आओ, जो मेरा ग्रेफाइट होता है वो सिर्फ और सिर्फ तीन बॉन्ड बनाता है, एक इसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन होता है जिसको मैं रेडिकल भी बोलता हूँ, ठीक है, ये फ्री इलेक्ट्रॉन, ये क्या करता है भैया, फ्री इलेक्ट्रॉन है, फ्री आयन है, ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कराएगा। तो सिर्फ और सिर्फ एक कार्बन का एलोट्रॉप ग्रेफाइट है जो कि जो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कराता है। बात समझ आई? और हार्डेस्ट नोन सब्सटेंस तो आपको पता ही होगा, वो है मेरा डायमंड, हीरा।
बहुत बढ़िया, चलते हैं अपन आगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन्थ होता है समाप्त। इसी के साथ आ गया है तुम्हारा फिजिक्स की कहानी। फिजिक्स कर लेते हैं, अब ज्यादा नहीं है दोस्त, बस थर्टी टू, थर्टी टू पे आ गए। उसके बाद देखना कितना बचा हुआ है, दिखा देता हूं। तो देखना बत्तीस तैंतीस वही चलेगा, उसके बाद बायो, फिर तो सेक्शन डी छोटी सी है। करते हैं फटाफट कर लेंगे। अरे डरने की बात नहीं है, प्री बोर्ड पढ़ाई कर लो, पढ़ाई कर लो, डर अपने आप निकल जाएगा। बातें बनाओगे तो कुछ नहीं होगा। हाँ भाई फिजिक्स आ गई है।
चलेगा इस तो बहुत देर से हम केमिस्ट्री पढ़ रहे थे, मैं भी साथ में बैठा हुआ था और सर की बातें सुन रहा था। भाई मज़ा आया मुझे भी बहुत। I hope आप सभी को भी अच्छी चीज़ समझ में आ गई होगी। कोई भी कन्फ्यूजन हो किसी क्वेश्चन में तो आप बता सकते हैं, ठीक है। चलिए गाइस, तो अब हम देख लेते हैं भाई, ये फिजिक्स का क्वेश्चन है, ठीक है। आज मुझे बहुत बुरा लग रहा है <laughs> क्योंकि मैंने देखा केमिस्ट्री और बायो के बहुत क्वेश्चन है, फिजिक्स के कम क्वेश्चन है, बट चलिए कोई नहीं, जितने भी हैं उनको बहुत अच्छे से डन कर लेते हैं, समझ लेते हैं, ठीक है गाइस। चलिए तो यहाँ पे हम देख लेते हैं बहुत अच्छे से कि क्वेश्चन में क्या बोला गया है भाई। क्वेश्चन में बोला गया है, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, convex mirror is used in a car having a focal length of 300 centimetre. तो पहले मैं इतना ही डन करता हूँ, मैं क्या करूँ, कॉन्वेक्स मिरर बनाता हूँ, उसकी फोकल लेंथ 300 सेंटीमीटर लेके चलते हैं, ठीक है। चलिए तो हम क्या बनाते हैं भाई, एक कॉन्वेक्स मिरर बना लेते हैं फटाक से, बिना टाइम वेस्ट किए। भाई ये मेरा प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक, और अब बना लेते हैं अब यहाँ पे एक कॉन्वेक्स मिरर। कॉन्वेक्स मिरर कैसा भैया, जो बाहर को बाहर को बढ़ा हुआ होता है, ध्यान रखना बहुत अच्छे से, आपको कॉन्वेक्स और कॉन्केव में फ़र्क अच्छे से पता होना चाहिए। पता लगा आपने डायग्राम ही दूसरा बना दिया तो कॉन्सेप्ट पूरा आपका हिल जाएगा। ये क्या है मेरा कॉन्वेक्स मिरर, ठीक। और आपके जो मैंने बहुत अच्छे से लेक्चर में भी बताया था, आपकी जो हेडलाइट्स होती हैं वो अलग होता है, जो आपके रियर व्यू मिरर होते हैं साइड में जो लगे रहते हैं, ठीक, वो आपको कैसे होते हैं, कॉन्वेक्स मिरर मिलते हैं, ठीक है। अगर आप चाहे कार में देखो चाहे किसी भी व्हीकल में देखो, तो convex mirror is used in a car having a focal length of 300 centimetre. तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि भाई इसकी जो फोकल लेंथ है वो दे रखी है आपको। अगर हम यहाँ पे देखें, आंसर लगाएं यहाँ पे, और यहाँ पे आपको गिवन है कि फोकल लेंथ 300 सेंटीमीटर है। चलिए अब मैंने यहाँ पे गड़बड़ कर रखी है, देखते हैं भाई इस पूरे में बहुत देख के अच्छे से बताओ मैंने यहाँ पे क्या गलत करा। मैं खुद बता रहा हूँ भाई, एक चीज़ मैंने यहाँ पे गलत कर रखी है, या तो मैंने मिरर का नाम गलत लिखा या मैंने डायग्राम गलत बनाया। चलिए देखते हैं कौन बताता भाई इस, इस चीज़ में क्या गलती है। हाँ बच्चा डाउट है तो पूछो। अच्छा अंजलि केमिस्ट्री पढ़ा है, अरे केमिस्ट्री भी पढ़ना है यार, बायोलॉजी भी पढ़ना है, सभी में मज़ा आना चाहिए आप सभी को, ठीक है। फिजिक्स ईजी है, अच्छा इतनी ईजी है फिजिक्स, चलिए अच्छी बात है, ईजी है तो बताओ बच्चा मैंने यहाँ पे क्या गलत चीज़ लिख रखी है। Let's see भाई कितने बच्चों को पता है। आयुष क्या डाउट है बच्चा आपका? अगर आज के सैंपल पेपर से कोई रिलेटेड डाउट है तो आप पूछ लीजिए, वैसा कोई डाउट है तो आप हमारे Telegram Group में डाउट डाल दीजिए, क्योंकि अभी हम बात कर रहे हैं सैंपल पेपर के क्वेश्चंस की। चलिए तो सोनू कमांड एक जवाब दिया।
ठीक है, गोविंदा जी कह रहे हैं सर कॉनकेव मिरर लिखना था यहाँ पे, चलिए बहुत बढ़िया। और, और कोई क्या गलती की है मैंने, लेट्स सी कितने बच्चों का सही है। हाँ बहुत बढ़िया, तो यही चीज़ थी जो मैंने आपको जानबूझ के यहाँ पे गलत करी ताकि आपको पता हो कि कॉन्वेक्स मिरर का जो फोकल लेंथ है वो हम क्या लेंगे, पॉजिटिव लेंगे। तो ये चीज़ें हैं जो आपकी टिप्स पे होनी चाहिए, ठीक है। तो आपने देख लिया भाई इसका कॉन्वेक्स मिरर की फोकल लेंथ आपको यहाँ पॉजिटिव लेनी है। क्यों? क्योंकि इसका जो फोकस है वो इधर पड़ता है, फोकस इधर पड़ता है तो साइन कन्वेंशन के हिसाब से फोकल लेंथ भी आपकी क्या होगी, पॉजिटिव होगी गाइस। आई बात समझ में? बट यहाँ पे दिया है फोकल लेंथ 300 सेंटीमीटर है, तो काफ़ी बड़ी है, तो यानी अगर हम यहाँ पे देखें तो उसका फोकस कहीं यहाँ पे आ सकता है, ये इसका एफ होगा, समझे मेरी बात को। 300 सेंटीमीटर काफ़ी आगे का दे रखा है आपको, यानी काफ़ी बड़ा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉन्वेक्स मिरर है, तो ये आपकी जो डिस्टेंस होगी यही डिस्टेंस आपकी फोकल लेंथ होगी। चलिए तो यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा है if a cycle is located at 100 centimetre from this mirror, find the position, nature and magnification of the image formed in the mirror. तो बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, नॉर्मल आपने देखा होगा, कितना हार्ड भी नहीं लग रहा आपको अब, लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि अगर यहाँ पे आपकी कोई साइकिल है और वो यहाँ से मिरर से 100 सेंटीमीटर की दूरी पे है, तो बच्चा यहाँ पे आपको क्या चीज़ कैलकुलेट करनी है, आपको यहाँ पे यू दे रखा है, ठीक है, और यू मैंने यहाँ पे 100 सेंटीमीटर लिया, क्या कुछ गलत करा? वी आपको कैलकुलेट करना है, मैग्निफिकेशन आपको कैलकुलेट करनी है, तो ये दो चीज़ आपको कैलकुलेट करनी है। यू एस यहाँ पे क्या लिया जाएगा, माइनस लिया जाएगा, क्योंकि साइन कन्वेंशन लगा रहे हैं। इस मिरर के जो भी लेंथ आप या जो भी डिस्टेंस लोगे इधर वो नेगेटिव होगा, इधर जो भी लोगे वो पॉजिटिव होगा, तो इस हिसाब से यू आपका नेगेटिव। अब हम यहाँ पे अपना मिरर फॉर्मूला लगाते हैं, that one upon V plus one upon U is equal to one upon F. आपने अच्छे से इस चीज़ को तो समझ लिया होगा क्या फॉर्मूला है हमारा। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे हमें वन अपॉन वी कैलकुलेट करना है, तो one upon F minus one upon U, उधर जाते ही माइनस, भाई एफ कितना दे रखा है आपको, दे रखा है थ्री हंड्रेड प्लस का माइनस माइनस हंड्रेड, तो माइनस माइनस प्लस, तो यानी यहाँ पे एलसीएम आ जाएगा थ्री हंड्रेड, ठीक। यहाँ पे थ्री हंड्रेड है तो यहाँ पे आएगा वन, माइनस माइनस प्लस, यहाँ पे कितना आएगा थ्री, तो ये हो जाएगा आपका फोर बाय थ्री हंड्रेड। यानी अगर बात करें वी की तो वी आया three hundred by four centimetre. Fraction में किया है मैंने, आप इसको डिवाइड करके लिख लीजिएगा, ठीक है, अच्छे से। अगर हम यहाँ पे देखें, चलो कर लेते हैं, फोर सेवन जो ट्वेंटी एट, ओके फोर सेवन जो ट्वेंटी टू बचा और यहाँ बचा फाइव, तो यहाँ पे आया सेवेंटी फाइव, कितना आया सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर आपको इमेज मिलेगी इधर, ठीक है। तो ये चीज़ हमने बहुत अच्छे से कैलकुलेट कर ली, बहुत बढ़िया। चलो कुछ बच्चों का तो जवाब भी आ गया, ठीक है। तो आई होप बहुत ईजी क्वेश्चन था, कोई कंफ्यूजन कोई डाउट नहीं होगा अभी तक आपका यहाँ पे, ठीक है। अब बात करते हैं इसके मैग्निफिकेशन की। यहाँ एक चीज़ और पूछ रहा है भाई, मैग्निफिकेशन और निकालो, क्या कैलकुलेट करो, मैग्निफिकेशन और कैलकुलेट करो। तो यहाँ हम इस जगह पे मैग्निफिकेशन भी देख लेते हैं, क्या होगी मैग्निफिकेशन। एम आपका क्या होता है, चलो इसको दूसरे कलर से देख लेते हैं।
एम आपका क्या होता है भाई, एम होता है आपका माइनस के वी बाई यू, ठीक है। माइनस we कितना आया आपका 75, यू कितना आया आपका माइनस के 100। तो गाइज एम आ गया आपका माइनस माइनस कैंसिल, 0.75 मैग्निफिकेशन आ गया, ये आपका मैग्निफिकेशन आ गया। इस मैग्निफिकेशन को देख के और इस वी को देख के हमें समझ में आ गया कि हमारी जो इमेज है वो कैसी होगी। Image is virtual erect and, और मैग्निफिकेशन देखो वन से कम आ रही है यानी एंड डिमिनिश्ड, और इमेज आपको कैसी मिलेगी, डिमिनिश्ड मिलेगी। देखो चलो ठीक है, आपने कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से पढ़ा, आपको पता है image virtual erect and diminished होगी, बट आपको मैथमेटिकली शो करना होगा। यहाँ पे हमें we plus का मतलब क्या है भाई, अगर कभी भी आपकी we plus आ रही है तो आप इस चीज में समझ जाए कि आपकी जो इमेज है वो वर्चुअल एंड इरेक्ट होगी मिरर के केस में, और मैग्निफिकेशन आपकी वन से कम आ रही है और पॉजिटिव आ रही है तो आपकी इमेज वर्चुअल एंड इरेक्ट होगी। तो ये चीजें आपको अच्छे से आनी चाहिए। चलिए बहुत बढ़िया, I hope आपको अच्छे से चीज क्लियर है। ठीक है, क्वेश्चन ठीक था, एवरेज क्वेश्चन था, हमने बहुत अच्छे से देख लिया। चलिए तो यहाँ पे हमने देख लिया भाई, तीन मार्क्स हमने डन कर लिया अगर आपको इस टाइप से क्वेश्चन सॉल्व करना आ गया है। अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बात करते हैं आपके अगले क्वेश्चन की। बोला है draw ray diagram for the following cases. In following cases के लिए एक डायग्राम ड्रॉ करो। When a ray of light passing through center of curvature of a convex mirror is incident on it. पहला केस क्या है कि एक रे ऑफ लाइट है, सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होना चाहती है, किसके, कॉन्वेक्स मिरर के। इस चीज को बहुत अच्छे से पढ़ना कि भाई मिरर कौन सा है, ठीक है। तो हम यहाँ पहला पार्ट डन करना चाह रहे हैं, तो उसका डायग्राम कैसा बनेगा गाइस, बहुत अच्छे से देखें। अगर हम बात कर रहे हैं कॉन्वेक्स मिरर की, भाई जिन बच्चों के कॉन्सेप्ट क्लियर है अच्छी है, रिवाइज हो जाएगा उनका, और जिनका नहीं है तो बहुत ध्यान से सुन लें कि आपने मान के चलो एक कॉन्वेक्स मिरर बनाया, आपने एक कॉन्वेक्स मिरर बनाया ऐसे, ठीक। अब इस कॉन्वेक्स मिरर को बनाने के बाद आप क्या करो, सीधा सीधा इस चीज को समझ लो कि आप एक रे लेके आ रहे हो, और वो रे कहाँ से पास होती हुई जानी चाहिए, ये ज़्यादा ही मोटा हो गया यार इसका तो, ठीक है थोड़ा सा इसको, ठीक। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, एक रे ऑफ लाइट को लेके आना चाहते हैं ऐसे, और इसकी जो ये रे ऑफ लाइट है कहाँ से पास कराना चाह रहा है भाई, सेंटर ऑफ कर्वेचर से। तो आपको पता है भाई ये आगे तो जाएगी नहीं, बट एक इमेजिनरी लाइन आप मान के चलो आगे ड्रॉ करोगे जो कहाँ से पास होनी चाहिए, जो इसके सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होनी चाहिए, ठीक। चलिए, और ये आपका फोकस हो गया। अब बताएं कितने बच्चे मुझे बताएंगे कि भाई ये ऐसे गई, अब इसका क्या होगा, ये किस तरफ रिफ्लेक्ट करेगी, इधर करेगी, इधर करेगी, इधर करेगी, इधर करेगी, किधर रिफ्लेक्ट करेगी भाई, फटाक से बताओ मुझे। Let's see कितने बच्चे इसका सही जवाब देते हैं।
संस्कृत का क्या होगा? अरे बच्चा अगर मुझे संस्कृत आती तो मैं ज़रूर पढ़ाता, ठीक है। हिंदी भी जैसे तैसे करके आती है बच्चा, मतलब व्याकरण की बात करें तो, बट मुझे फिजिक्स आती है तो वही पढ़ा रहा हूँ मैं। नेक्स्ट ईयर से कोशिश करेंगे, ठीक है। चलिए तो फिलहाल आप मुझे बताएं हम यहाँ पे आगे क्या रे कहाँ जाएगी। अगर आप सही तरीके से इसका जवाब देते हैं तो मतलब आपका कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर है आपके इन, हाँ बिल्कुल सही। तो सोनू कुमार ने देखा, अंजलि ने जवाब दिया। यार बाकी बच्चे क्या कर रहे हो, चने खा रहे हो, हाथ व्यस्त हैं। अरे मौका मिला है अपने आप को, बताओ कि साबित करो। यस सर मुझे पता है, और आंसर बोलो। तीन ही बच्चे हैं, तीन से चार बच्चे हैं जो जवाब दे रहे हैं। बच्चा आप सभी जितना हो सके जवाब दें, उससे आपका डर खुलेगा। बिल्कुल सही, सेम पाथ पे। क्यों? क्योंकि हम जो नॉर्मल बनाते हैं वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से लेके बनाते हैं। आई बात समझ में? अगर कोई रे ऑफ लाइट नॉर्मल के ही पाथ से आ रही है तो बच्चा वो वापस चली जाएगी। तो यहाँ पे सेंटर ऑफ कर्वेचर से हम नॉर्मल ड्रॉ करते हैं, ठीक है। तो इसका रीजन ये है, बाय मान लो बाय चांस भाई एग्जाम में आ गया, पूछ लिया क्यों सेंटर ऑफ कर्वेचर से आने वाली रे ऑफ लाइट वापस अपने पाथ पे चले जाती है, तो उसका जवाब ये रहा कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से ही हम अपना नॉर्मल ड्रॉ करते हैं और नॉर्मल से आई हुई रे वापस अपने पाथ से चली जाती है। ठीक है गाइस, तो हमने बहुत अच्छे से ए पार्ट डन करा। अब बी पार्ट में क्या कह रहा है, a ray of light incident parallel to principal axis is incident on concave mirror. अब कॉनकेव मिरर की बात कर रहा है, रे ऑफ लाइट है प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही है। कैसे आ रही है? पैरेलल आ रही है। तो ये तो आपका ए, ए था, ठीक है। अब बी का डायग्राम हम देखें तो बी के डायग्राम में क्या बोला उसने कि आपकी रे ऑफ लाइट पैरेलल आ रही है, कुछ इस तरीके से मान के चलें। और यहाँ पे अगर हम अपना मिरर बनाए, कॉनकेव मिरर बनाए, ऐसे करके, ऐसे करके कॉनकेव मिरर बनाए, और यहाँ पे रे ऑफ लाइट को उसके पैरेलल लाएंगे तो कहाँ से जाएगी भाई, फटाक से कमेंट करके बताओ कहाँ से जाएगी भाई। रे ऑफ लाइट आई ऐसे, ठीक, और उसके बाद अगर वो पैरेलल है तो वो जहाँ से जाएगी वो उसका फोकस होगा। और एक चीज़ और ध्यान रखें, क्या सर इस बात का ध्यान रखें कि आपको सेंटर ऑफ कर्वेचर भी इस तरीके से बनाना है। ये कंप्लीट डायग्राम होगा अगर अपना सेंटर ऑफ कर्वेचर आप बना देते हो, ठीक। ये आपका क्या है भाई, ये आपका हो जाएगा फोकस, ये क्या हो जाएगा आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये आपका एंगल आई, ये आपका एंगल आर. तो ये आपका कंप्लीट डायग्राम हो जाएगा भाई। इसमें एक भी मार्क्स आपका टीचर काट नहीं सकता। पोल भी आप बता देना कि ये हमारा पोल है, ठीक है। पोल की भी अपनी एक अलग इंपॉर्टेंस है। तो ये सब चीज़ें आपको शो करनी है, बहुत अच्छे से देख लो डायग्राम में कि कैसे बनाना है एग्जाम में, ठीक है। तो वो बहुत बढ़िया भाई, कुछ बच्चों के तो काफ़ी अच्छे कॉन्सेप्ट हैं और वो सब सही जवाब दे रहे हैं।
ठीक है ठीक है, चलिए बढ़िया। बाकी बच्चे लगता है बहुत शर्मीले हैं या फिर भाई चने खा रहे हैं, हाथ व्यस्त हैं, कोई बात नहीं, ठीक है, सुनते तो रहो, अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर करते रहो, ठीक है। तो भाई खत्री ने भी जवाब दिया, बहुत बढ़िया, पासेस थ्रू फोकस, ठीक है। अब हम तीसरे पार्ट में देखें, a ray of light passing through focus of convex mirror, a ray of light passing through focus of convex mirror is incident on it, यानी अब इस कॉन्वेक्स मिरर में फोकस से पास होके जाना चाह रही है। सी पार्ट में क्या बोल रहा है कि मान के चलो कि आप अपनी कोई ये इस तरीके से बनाते हो, ठीक है, ऐसे, ये आपकी प्रिंसिपल एक्सिस होगी और आप क्या बना रहे हो, अपना कॉन्वेक्स मिरर बना रहे हो ऐसे करके, और इस कॉन्वेक्स मिरर में रे ऑफ लाइट कहाँ आना चाह रही है, इसके फोकस से पास होके जाना चाह रही है, पर ये होने नहीं देगा, ये भी जिद्दी है पूरा। ये आपका पोल हो गया, ठीक। अब यहाँ से हम रे ऑफ लाइट को लेके आ रहे हैं ऐसे करके, ये इसके फोकस से पास होना चाह रही है, कहाँ से पास होना चाहिए, फोकस से। तो हम यहाँ से इसको आगे डॉट डॉट करके ऐसे बना देंगे। ध्यान से रुकना, सुनना इस बात को कि कॉन्वेक्स और कॉन्केव मिरर के डायग्राम बनते कैसे हैं। तो ये वो पॉइंट होगा फोकस, बट ये जाएगी थोड़ी, ये ऐसे टकराएगी और उसके बाद गाइस पैरेलल हो जाएगी। क्या हो जाएगी, पैरेलल हो जाएगी, ठीक है, इस तरीके से ऐसे। तो इसी चीज़ को आपको बहुत अच्छे से ड्रॉ करना है। तो रे ऑफ लाइट आ कैसे रही है ऐसे, जा कैसे रही है ऐसे, और ध्यान से सुनना भाई, एरो बहुत जरूर बना देना। जैसे मैं पहले जहाँ पढ़ाता था, देखता था, तो बच्चे क्या करते थे, बस आके इसको बना देते थे, ये नहीं दिखाते थे कि रे ऑफ लाइट आ कैसे रही है और जा कैसे रही है। अगर आप यही शो नहीं करोगे तो बच्चा एग्जामिनर कंफ्यूज हो जाएगा और गुस्से में आके परेशान होके या तो शीट फाड़ देगा या मार्क्स आपके बिल्कुल जीरो कर देगा। समझे मेरी बात को? तो इसीलिए एरो जरूर दिखाने हैं कि कैसे आ रही है और कैसे जा रही है, ठीक है। तो बहुत प्यारे तरीके से हमने इन रे और डायग्राम को बनाना सीख लिया, ठीक है। चलिए गाइस बहुत बढ़िया। अब तो ये तो इजी लग रहा होगा आपको, ठीक है, अच्छी बात है अगर इजी लग रहा है, बट मैंने जो आपको टिप्स बताए वो जरूर ध्यान में रखिएगा कि रे डायग्राम बनाते हुए किन चीज़ों का आपको ध्यान देना है। तो तीन मार्क्स के आपके डन। अब इसमें लिखा है और, और करके एक क्वेश्चन और है, क्या क्वेश्चन है, ये आपका क्वेश्चन है। तो इन दोनों में से आपको एक ही करने इस तरीके से, अगर आपको और कहीं दिख रहा है तो ऑप्शन है आपको कि आप उनमें से कोई एक क्वेश्चन करें। तो मैं आपको दोनों समझा रहा हूँ। दूसरे पार्ट में बोला the picture demonstrate how the prism disperse the white light. इस पिक्चर को देख के आपको समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पे इन्होंने एक प्रिज्म लेके क्या करा, उसमें से रे ऑफ लाइट को दिखा रखा है कि कैसे रे ऑफ लाइट आगे बढ़ी। चलिए मान के चलते हैं भाई हमारी रे ऑफ लाइट, हम अपना डायग्राम बना लेते हैं ताकि हमें चीज़ें समझ में आए। हमारी रे ऐसे आई, ठीक, तो कलर चेंज करते हैं, ग्रीन बनाते हैं इसको, हरा भरा, ठीक। चलिए, और उसके बाद एक रे ऐसे गई, एक रे ऐसे गई और एक रे आपकी ऐसे गई, ठीक है। उसके बाद ये फिर क्या होती है, डेविएट होती हैं। तो मैं आपको अलग अलग कलर दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये आएगी रेड, क्यों मिलेगी रेड इसका भी जवाब दूंगा मैं आपको। यहाँ पे आपको जो मिलेगी वो मिलेगी ग्रीन।
ठीक है, और आखिरी में आपको क्या मिलेगा, वायलेट कलर, ये मिलेगा आपको वायलेट कलर। ऐसा क्यों हो रहा है, हम यहाँ पे कलर को ऐसे क्यों बता रहे हैं कि यही कलर होगा? भाई ये रेड होगी, क्यों ये रेड होगी, ये ग्रीन होगी, क्यों ये ग्रीन वाली हो रही है, और क्यों ये वायलेट है, आप कैसे कह रहे हो इस बात को? तो इस बात का आपको जवाब देना है। देखिए जैसा आप आगे क्वेश्चन पढ़ेंगे, पूछा है what colour will be the letters P Q and R have also state the reason. आपको पता है बहुत अच्छे से कि अगर आप प्रिज्म में देखते हो तो आपको क्या मिलता है, विबग्योर मिलता है, violet, indigo, blue, green, yellow, orange और रेड। ठीक है, आपको पता गया भाई सबसे कम जो डेविएट होता है वो रेड होता है, लीस्ट डेविएट होता है। क्यों लीस्ट डेविएट होता है? क्योंकि इसकी जो वेवलेंथ है वो लॉन्गर है, लॉन्गर वेवलेंथ, और ये आपका मोस्ट डेविएट होता है। तो ये दोनों तो आपने बहुत अच्छे से जवाब दे दिया, क्यों? क्योंकि इसकी शॉर्ट वेवलेंथ होती है। बट ग्रीन का आप कैसे कह सकते हो ये ग्रीन है? देखो बच्चा, इसमें बिल्कुल इन्होंने मिड में एक लेके बनाई है, तो मिड में कौन सा कलर आता है भाई? एक दो तीन, एक दो तीन, तो बीच में एक ही कलर रह गया जो कि है ग्रीन, तो मिडल कलर आपका ग्रीन होगा। इस तरीके से आप इसका जवाब दोगे। आई बात समझ में? तो बहुत अच्छे से आपने चीज़ देख ली, क्यों होती है वो भी मैंने आपको बता दिया। भाई लॉन्गर वेवलेंथ के वजह, जिसकी जितनी ज़्यादा वेवलेंथ होगी वो उतना कम डेविएट होता है अपने पाथ से, ठीक है, और जिसकी जितनी ज-, कम वेवलेंथ होती है वो ज़्यादा डेविएट होता है अपने पाथ से। तो ये चीज़ आपको इसमें लिखनी है एग्जाम में, because the red colour has longer wavelength, that's why it it, it deviate the least, and the violet colour has the short wavelength, that's why it deviate the most, and the green colour is come in between this pattern. Spectrum में बिटवीन में आता है आपका ग्रीन, इसलिए हम कहेंगे कि ग्रीन कलर के वजह से ही हो रहा है। चले गाइस, तो कोई कंफ्यूजन, कोई डाउट? हाँ अच्छा, बिंदास कह रहा है रेड, रेड ऑरेंज येलो। <laughs> चलिए कोई नहीं। अब बताओ भाई, क्रिस्टल क्लियर है? अगर crystal clear show me your thumbs यार, क्योंकि ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा था, इसका आपको अच्छे से जवाब देना आना चाहिए। लिख लोगे ना एग्जाम में भाई, लैंग्वेज कैसे लिखनी है, ठीक है भाई। आई होप आपको अच्छी चीज़ समझ में आ गई होगी। सर येलो होगा, अरे नहीं बिंदास, राशि राशि नहीं, अच्छे से देखो समझो। यहाँ पे मिडल में बना रखा है ये भाई, मिडल में येलो कैसे आ जाएगा? रेड ऑरेंज येलो, नीचे से वायलेट इंडिगो ब्लू, बीच में आपका ग्रीन आएगा, ग्रीन कलर ही इसका जवाब है। कोई कंफ्यूजन, कोई डाउट स्टिल? चलिए तो भाई Rashi, Anjali, devil, Suresh, Anamika, Khatri, show me your response. Okay, तो दो बच्चों का तो रिस्पॉन्स आए, बाकी बच्चे क्या कर रहे हो यार? इतने तो अच्छे तरीके से पढ़ा रहे हैं, समझा रहे हैं आपको हर एक चीज़। चलिए चलिए, आई होप आपको सब चीज़ क्लियर है। अब हम बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन तो आपका बायोलॉजी का है, तो आपको हमारी मैम बताएंगी, ठीक है, कि इसका क्या जवाब होना चाहिए।
हाँ जी <clears throat> हाँ जी बच्चों, तो बताओ कैसा चल रहा है सेशन आपका? फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ने में मज़ा आ रहा है? होप सो बायोलॉजी में भी मज़ा आ रहा होगा। चलो मज़े लूटते हैं आगे। अब हम कर रहे हैं थ्री मार्क्स वाले जो क्वेश्चन हैं। तो क्वेश्चन क्या पूछा है हमारे? Sia was amazed to know that in plants there are tiny pores called stomata. ठीक है, उसको क्या बोलेंगे हम? Stomata present on the epidermis of leaves and other green part of the plant. ठीक है, These stomatal pore help in gases exchange. ये जो पोर्स प्रेजेंट होते हैं एपिथेलियल लेयर पे, वो क्या काम करते हैं? गैसेस एक्सचेंज में, जो हमने पीछे क्वेश्चन में भी पढ़ा था। मतलब एक ही टॉपिक पे दो क्वेश्चन आए हैं, बट यहाँ पे नंबर ज़्यादा है तो हमें उसके बारे में थोड़ा ज़्यादा बताना है। ठीक, These stomatal pore help in gases exchange, हाँ जी, and this opening is in turn guarded by specialized kidney shaped cell called guard cell. उनको हम बोलेंगे गार्ड सेल। ठीक है, वो भी हमने देख लिया था। But he was unable to understand how these guard cell open and close. पर वो ये चीज़ नहीं जानती कि ये जो गार्ड सेल है ये कैसे ओपन और कैसे क्लोज होते हैं। सिया की आपको हेल्प करनी है ये चीज़ एक्सप्लेन करने में, ठीक है, कि how guard cell regulate the opening and closing of stomata. तो हम यहाँ पे ये चीज़ समझेंगे कि सिया ने जो गार्ड सेल देखे हैं, ठीक है। क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि जो हमारा लीव्स होते हैं, ठीक है, वहाँ पे क्या होते हैं, हमारे स्टोमेटाज होते हैं, एक पोर होते हैं, ठीक है। उन पोर किस कैसे होते हैं, वो पोर कैसे खुलेंगे, वो पोर्स पोर्स क्या होते हैं, एक छेद होगा, छेद ओपन होता है और क्लोज होता है। वो कैसे क्लोज होगा, क्योंकि उसमें क्या होगा, बीन शेप्ड, किडनी शेप्ड, ठीक है, किडनी शेप्ड क्या होंगे, दो गार्ड सेल होंगे। चलो पहले यहाँ पे ना हम एक डायग्राम ही बना लेते हैं उनकी, है ना, तब जल्दी समझ में आएगा। देखो किडनी इस तरह की ही होती है, यहाँ तक मुझे पता है, है ना। क्या मैं सही बता रही हूँ? जल्दी से बताएंगे मुझे चैट सेक्शन में बच्चे, क्या मैं किडनी सही बना रही हूँ ये? ठीक है, इस तरह से होंगे हमारे दो, हमारे हो गए ये गार्ड सेल। क्या बोलेंगे इनको हम? गार्ड सेल, ठीक है, गार्ड सेल। अब हमें ये चीज़ जाननी है कि जो सिया थी उसको पता नहीं है प्रोसेस का। हाँ जी बिल्कुल सही बता रहे हो, कुछ बच्चे बहुत समझदार है, बहुत स्मार्ट है, उनको पता है आंसर पहले से ही, बट जिन बेचारों को नहीं पता उनको मैं बता दूं, ठीक है। तो क्या होता है कि पहले हमने ये गार्ड सेल बना दिया, ठीक। गार्ड सेल के बाहर हमने पहले पढ़ा था सब्सिडरी सेल्स होते हैं, ठीक है, जो क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं हमारे गार्ड सेल को, और क्या करते हैं, रिजर्वायर करते हैं वाटर को, और उसके बाद हमारे एपिथेलियल सेल्स होते थे, ठीक है। अब हमने देखा है कि वाटर जो है, वाटर कैसे ट्रांसपोर्ट होता है प्लांट्स में, कैसे ट्रांसपोर्ट होता है?
ठीक है, कैसे ट्रांसपोर्ट होगा? जाइलम के थ्रू क्या होगा, हमारा वाटर ट्रांसपोर्ट होता है, ये चीज़ सभी जानते हैं। और क्या होगा, फ्लोएम के थ्रू क्या होगा हमारा, फ्लोएम के थ्रू हमारा जो फूड है वो ट्रांसपोर्ट होता है। बेटा मैडम पगला गई नहीं है, तुम भी पगला गए हो, ठीक है। बीन शेप भी किडनी शेप के जैसे ही होती है। बीन्स अगर खाई नहीं है तुमने तो आज ही देख लो जाके, ठीक, मम्मी ने अगर खिलाई होंगी तुम्हारी तो। देखो अब क्या होता है कि जब वाटर इसके अंदर एंटर करेगा, ठीक है, वाटर एंटर कर रहा है इसके अंदर, ठीक है, कंटिन्यू वाटर जब एंटर कर रहा है तो कोई भी मान लो, ठीक है, ये एच टू ओ एंटर कर रहा है, ठीक है, वाटर ही एंटर करता जा रहा है इसके अंदर, ठीक है। जब वाटर इसके अंदर एंटर करेगा तो ये क्या हो जाएंगे, एक्सपेंड हो जाएंगे, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल सही, जाइलम के थ्रू क्या होता है, वाटर ट्रांसपोर्ट होता है, सबने पढ़ा है जाइलम के थ्रू वाटर ट्रांसपोर्ट होता है। अब मुझे ये बताओ कि जाइलम के थ्रू जो वाटर ट्रांसपोर्ट होता है उसकी डायरेक्शन क्या होती है, यूनिडायरेक्शनल होता है या बाई डायरेक्शनल होता है, ये कौन बताएगा मुझे, फिर मैं बताऊंगी। हाँ जी बिल्कुल, अंजलि ने बिल्कुल सही बताया। तो जो हमारे गार्ड सेल होते हैं ना, वो क्या कम कर, ये हमारा कैसा है, ये ओपन है, ठीक है, ये हमारा ओपन है, ओपन स्टोमेटा। अब ये जब क्लोज होगा ना तो ये बिल्कुल ऐसे दिखेगा भी नहीं हमें, ठीक है, इस तरह से क्लोज होगा, ठीक है, ये हमारा आ गया क्लोज, ठीक है, इसके बाहर ये सब्सिडरी सेल्स। और इस टाइम क्या होगा, जब ये क्लोज हो जाएगा, बिल्कुल क्लोज है ना ये, तो जब ये क्लोज है तो उस टाइम गैसेज एक्सचेंज बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक। और जब ये ओपन, हाँ जी, यूनिडायरेक्शनल जो है, जाइलम का जो फ्लो है वो हमेशा यूनिडायरेक्शनल होता है और जो फ्लोएम का होता है वो बाई डायरेक्शनल होता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे दिया है जब वाटर एंटर करेगा, जो हमारे गार्ड सेल हैं वो अपटेक करेंगे, टेकअप करेंगे पोटेशियम को, ठीक है। पोटेशियम जैसे इसके अंदर एंटर करेगा तो ये क्या कैसे एंटर करेगा, एक्टिव ट्रांसपोर्ट के थ्रू, ठीक है। एक्टिव ट्रांसपोर्ट के थ्रू जब पोटेशियम एंटर करेगा गार्ड सेल के अंदर, ठीक है, किस प्रोसेस के, by the process of osmosis, ठीक है। ऑस्मोसिस के थ्रू आपने ये एक्टिव ट्रांसपोर्ट, पैसिव ट्रांसपोर्ट जब सेल पढ़ा होगा तो उसमें ज़रूर पढ़ा होगा, ठीक है। ये चीज़ें आपने थ्योरी में पढ़ी, यहाँ पे हम बस क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, है ना। हाँ जी, अपवर्ड, अपवर्ड मूवमेंट, ठीक है। तो जब ये opening and closing of stomata जो है ना, ये टर्गर प्रेशर पे डिपेंड करता है, किसके थ्रू, देखो यहाँ पे लिखते हैं हम opening and opening and closing of stomata किस पे डिपेंड करता है, डिपेंड्स ऑन टर्गर प्रेशर।
ठीक है। टर्गर प्रेशर किस पे, जब हमारे गार्ड सेल जो हैं वो टर्जिड हो जाएंगे तो क्या हो जाएंगे, एक्सपेंड हो जाएंगे, और जब वो एक्सपेंड हो जाएंगे तो उनके अंदर ओपनिंग हो जाएगी, तो ओपनिंग की वजह से क्या होगी, गैसेस एक्सचेंज हो जाएगी, ठीक है। और जैसे ही हमारे क्या हो जाएंगे गैसेस एक्सपेंड, जब हमारे जो है वाटर लॉस हो जाएगा गार्ड सेल से, जब उन्होंने वाटर लॉस कर दिया तो वो क्या हो जाएंगे, क्लोज हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि जो हमारे गार्ड सेल है वो फैसिलिट हो जाएंगे, ठीक है, तो उससे हमारे गैसेस एक्सचेंज भी रुक जाएगा। तो सिया को मुझे लगता है समझ आ गया होगा, है ना, यही बस इतनी सी स्टोरी है ये, ठीक। जब हमारे गार्ड सेल ओपन हो जाएंगे, guard cell, guard cell open हो जाएंगे तो ये क्या करेंगे, एक्सपेंड करेंगे, ठीक है, और रिजल्टिंग क्या होगा, ओपनिंग ऑफ स्टोमेटा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, in a country like India the rate of female feticide is quite high and always female is held responsible for giving birth to a female child. बहुत इंपॉर्टेंट बात लिखी हुई है यहाँ पे। फीटिसाइड मतलब कि फीमेल कोई भी बच्चा है, कंट्री लाइक इंडिया, यहाँ पे इंडिया को ही बदनाम किया जा रहा है, चलो कोई नहीं। देखो इन्होंने क्वेश्चन पूछा कि कंट्री लाइक इंडिया, इंडिया में क्या होता है कि फीमेल फीटिसाइड का जो रेट है, जैसे पेस्टिसाइड नाम सुना होगा ना, उसी तरह जो पेट में फीमेल जो चाइल्ड होगी उसकी डेथ, ठीक है, उसको मार देना, उसको बोलते हैं हम फीमेल फीटिसाइड, ठीक है। तो वो क्या है, क्वाइट हाई है, ठीक है। ऑलवेज फीमेल इज रिस्पॉन्सिबल, समाज हमारा क्या बोलता है कि हमेशा जो है फीमेल ही इस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है कि ये बच्ची को, लड़की को जन्म देती है, ठीक है। Rama was against this thought, जो रमा है वो इस थॉट के अगेंस्ट है, ठीक है, वो ये चीज़ बिल्कुल भी नहीं मानती, वो इस चीज़ से अगेंस्ट है। She raised her voice and started a campaign to create awareness among peoples, help her to explain this. उसने एक कैंपेन चलाई है और वो उसकी, उसने एक आवाज़ निकाली है, ठीक है, मतलब कि उसने बोला है कि मैं इस चीज़ को सपोर्ट नहीं करती, ठीक है। तो हमें उसकी हेल्प करनी है। कैसे हेल्प करोगे आप लोग उसकी कि ये जो रमा बोल रही है इसको हम कैसे एक्सप्लेन करेंगे? हमें साइंटिफिकली कुछ बताना होगा कि नहीं, जो फीमेल है वो रिस्पॉन्सिबल नहीं है किस चीज़ के लिए, कि जो फीमेल का बर्थ होता है, कि हमारी सोसाइटी क्या बोलती है कि female always responsible for giving birth to a female, तो फीमेल ही रिस्पॉन्सिबल नहीं है। तो यहाँ पे आपको एक बहुत ही सिंपल तरीके से क्रॉस बनाते हैं हम, ठीक है। आप सभी ने पढ़ा है कि हमारी बॉडी में क्या होते हैं, क्रोमोसोम्स होते हैं, सेक्स क्रोमोसोम्स होते हैं, ठीक है, और दोनों में।
हाँ जी बिल्कुल, बोथ मैटरनल एंड पैटर्नल होगा, बट कैसे होगा तो वो हम क्या करते हैं, क्रॉस बनाते हैं। अब हमने देखा है कि फीमेल्स जो होती है वो कैसी होती है, होमोजाइगस, मतलब कि उसमें जो दोनों क्रोमोसोम होंगे ना वो क्या होगा, उनका सेम नंबर होगा। लेकिन जो मेल होते हैं वो हेटेरोजाइगस होते हैं, ठीक है, उनका जो क्रोमोसोम्स होंगे वो क्या होंगे, अलग अलग होंगे। कैसे होंगे, देखो ये हमारी फीमेल है, ठीक है, इसमें जो क्रोमोसोम होंगे वो होंगे हमारे एक्स एक्स, ठीक, एक्स एक्स। और जो हमारा मेल है, मेल में जो क्रोमोसोम होंगे वो हमारे होंगे एक्स और वाई, ठीक। इतनी चीज क्लियर होगी। अब जब हम इनके गैमेट्स अलग करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा एक एक्स और यहाँ पे भी एक एक्स, ठीक। और इनके जब ये आगे गैमेट्स आगे, वो कैसे आगे हमारे एक्स और ये आगे हमारे वाई, ठीक। इतनी चीज क्लियर है। देन उसके बाद जब इनकी हम फ्यूजन करवाते हैं, ठीक है, जब इनमें फ्यूजन होगी तो अगर मेल का एक्स और फीमेल का एक्स फ्यूज कर जाते हैं तब क्या होगा कि तब चाइल्ड कैसा होगा, फीमेल, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे डबल एक्स हो जाएगा और डबल एक्स क्या बोला हमने, वो क्या होगी, फीमेल ही होगी। जब फीमेल का एक्स और इसका वाई ये फ्यूज कर जाएगा तो क्या होगा, यहाँ पे, यहाँ पे होगा चाइल्ड बॉय, ठीक है, मेल चाइल्ड होगा। जब फीमेल का एक्स और मेल का वाई, मेल का भी एक्स, यहाँ पे जब फ्यूज कर जाएंगे तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे फिर से चांसेस किसके हैं, फीमेल के, ठीक है। तो यहाँ पे भी इस केस में भी चांसेस क्या है कि फीमेल ही होगी। और इसमें क्या होगा, जब हम इसकी फ्यूजन करते हैं तो क्या होगा, यहाँ पे फीमेल का एक्स और मेल का वाई जब फ्यूज करेंगे तो यहाँ पे एक्स वाई देखने को मिलेंगे। तो क्या हो गया, यहाँ पे हमें 50-50 प्रोबेबिलिटी देखने को मिलती है, भाई दोनों ही रिस्पॉन्सिबल हैं। तो रमा ने जो आवाज़ उठाई थी वो बहुत सही थी, क्योंकि सिंगल सिर्फ मदर जो है वो रिस्पॉन्सिबल नहीं है फीमेल को बर्थ देने के लिए, ठीक ठीक। तो यही इन्होंने क्वेश्चन पूछा है, होप सो आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Draw a neat and clean label diagram of human alimentary canal, name and label the following, ठीक है, उसको हमें नेम भी देना भाई, एलिमेंट्री कैनाल की हमें डायग्राम बनानी है और नीट एंड क्लीन तो होनी ही चाहिए वो, ठीक। उसके बाद दूसरा क्या पूछने, पार्ट्स क्या है, part carrying the food for to the stomach through peristaltic movement. ये पेरिस्टालिक मूवमेंट क्या होता है बताओ।
पेरिस्टालिक मूवमेंट। अब देखो आप लोग खाना खाते हो, है ना, तो हम जब खाना खाते हैं वो सीधा स्टमक में पहुंच जाता है, थ्रू किसके, इसोफेगस से। जब आप लेटे हुए हो तो तब भी वो खाना स्टमक तक पहुंच जाता है। वो कैसे पहुंचता है? ऐसा क्यों नहीं होता कि बीच में फंस गया स्टमक इधर इसोफेगस में? नहीं होता ना ऐसा। वो तो सीधा क्या होता है, ऐसे तो आपने देखा कि कोई भी चीज़ है वो ग्रेविटी उसको नीचे खींचती है, है ना। तो खाना जो है जब आप खड़े हो तब तो नीचे जा रहा है, ठीक है, ये समझ में आता है। लेकिन जब आप लेटे हुए हो, बेड पे लेटे हो, तो ऐसा हो जाना चाहिए ना कि खाना बीच में ही रुक जाए कहीं फूड पाइप के। होता है ऐसा? नहीं भाई, वो सीधा हमारा स्टमक तक जाता है। तो वो कैसे जाता है स्टमक तक? वो जाता है हमारा पेरिस्टालिक मूवमेंट के थ्रू, ठीक है। ये क्या होती है, वेव लाइक मोशन है, ठीक है, वेव लाइक मोशन है, ठीक है, वेव लाइक मोशन है, जिसमें क्या होता है, खाना जो है ऐसे वेव की तरह जो होगा, हमारे जो स्मूथ मसल्स होंगे हमारे इसोफेगस में, उसकी मूवमेंट के थ्रू जो है हमारा खाना कहाँ तक, स्टमक तक पहुंच जाता है। तो इस मूवमेंट को क्या बोलते हैं हम, पेरिस्टालिक मूवमेंट, ठीक। Then उसके बाद organ producing a substance responsible for emulsification of fat. कौन सा ऑर्गन है जो ऐसा सब्सटेंस प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या दिया इन्होंने, तो ये कौन सा पार्ट होगा हमारा, यहाँ पे पेरिस्टालिक मूवमेंट किस में होगी, हमारे इसोफेगस में, ठीक है। यहाँ पे आपको इसोफेगस देना है, ठीक, और उसमें आपको ये थोड़ा एक्सप्लेन कर देना है कि पेरिस्टालिक मूवमेंट क्या होती है, ठीक। मैंने आपको समझा दिया अपनी लैंग्वेज में, आपको जिस तरह से भी लिखना होगा, ठीक है, जैसे आपको बेस्ट लगे आप वैसे उनको लिख के दे सकते हो, ठीक। Then उसके बाद दूसरा हमारा क्वेश्चन है, organ producing a substance responsible for emulsification of fats. Emulsification of fats क्या होता है? Gall bladder, liver, peristaltic movement. हाँ जी, हाँ जी बिल्कुल, लीवर या बाइल। देखो तो हमारा जो लीवर है, हम सबने पढ़ा है कि जो लीवर है वो बाइल जूस सिक्रीट करता है, ठीक। और कहाँ पे स्टोर होगा वो हमारा बाइल, जाके हमारे गाल ब्लैडर में स्टोर होगा, ठीक है। तो इमल्सिफिकेशन में क्या होता है कि ऐसे कोई दो सब्सटेंस मिक्स हो जाएंगे जो अनमिक्सेबल होंगे, ठीक है। तो वो किसकी वजह से होंगे, हमारे बाइल की वजह से। और बाइल कहाँ से रिलीज होगा, वो होगा हमारे, बनता तो कहाँ पे है, बनता कहाँ पे है वो हमारे लीवर में, लेकिन स्टोर कहाँ पे होगा, वो स्टोर होगा हमारे गाल ब्लैडर में, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन लिखना है, यहाँ पे आप दोगे यहाँ पे गाल ब्लैडर, ठीक, यहाँ पे आपको गाल ब्लैडर देना है।
अब ऑप्शन थ्री दे रखा है इन्होंने। थर्ड क्वेश्चन क्या पूछा, ऑर्गन स्क्रीटिंग ट्रिप्सिन एंजाइम, कौन सा ऑर्गन है जो स्क्रीट करता है ट्रिप्सिन एंजाइम्स, ठीक है। तो जब आपने डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ा है तो उसमें ये सारी चीज़ें पढ़ी होंगी, जिसने बहुत अच्छे से पढ़ा है वो मुझे बहुत जल्दी रिस्पॉन्स करेंगे, है ना। तो जो हमारा ट्रिप्सिन है वो कहाँ से रिलीज होता है, हमारा जो पेनक्रियाज है ना वहाँ से वो रिलीज होता है, पर वहाँ पे ना वो इनएक्टिव फॉर्म में होता है, ठीक है। और वो एक्टिव कहाँ पे होता है, जब वो स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंच जाता है। तो जब वो उसकी एक्टिव फॉर्म है ना तो उसको हम बोलेंगे ट्रिप्सिनोजन, और जब वो इनएक्टिव है तब उसको हम बोलेंगे ये ट्रिप्सिन है, ठीक। तो कहाँ पे होगा ये हमारा, बनेगा हमारा पेनक्रियाज में, ठीक है। और एक्टिवेट कहाँ पे होगा, एक्टिवेट होगा स्मॉल इंटेस्टाइन में। स्मॉल इंटेस्टाइन में इसको हम क्या बोलेंगे, ट्रिप्सिनोजन, ट्रिप्सिनोजन, ठीक है। और ये किस में हेल्प करता है, हमारे प्रोटीन की डाइजेशन में, ठीक। ट्रिप्सिन, पेप्सिन, रेनिन, ये सारी आपने पढ़ी होंगी टाइप्स इसकी जब आपने डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ा है। अब बारी आती है हमारी नीट एंड क्लीन डायग्राम बनाने की, किसकी, डाइजेस्टिव या फिर एलिमेंट्री कैनाल जिसको हम बोल लेते हैं। तो चलो भाई बनाते हैं हम अपनी क्या, नीट एंड क्लीन डायग्राम किसकी, एलिमेंट्री कैनाल की। देखो एलिमेंट्री कैनाल स्टार्ट कहाँ से होती है, हमारी माउथ से स्टार्ट होती है। तो चलो ठीक, ये हमारा समझ लो माउथ है, ठीक, ये हमारा माउथ है। देन उसके बाद नीचे आ जाओ तो नीचे क्या होता है, सबका स्टमक देखने को मिलता है ना, स्टमक होगा यहाँ पे, और इसके जस्ट इस साइड पे होगा हमारा लीवर, ठीक। लीवर कैसा होता है, ट्रायंगुलर सा होता है, ये तो मैंने रेक्टेंगुलर बना दिया भाई, ठीक है। ट्रायंगुलर सा लीवर देखने को मिलेगा, और इसी के अंदर हमें क्या देखने को मिलेगा, गाल ब्लैडर, ठीक है, गाल ब्लैडर यहाँ पे देखने को मिलेगा। ये हमारा आ गया लीवर, ठीक है। देन लीवर के जस्ट जो हमारा स्टमक है, स्टमक के पीछे जस्ट बिहाइंड द स्टमक क्या मिलेगा हमारा, पेनक्रियाज, ठीक है, पेनक्रियाज स्टोर होगा। फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होती है पेनक्रियाज की, ठीक है, ये भी सबने पढ़ा है, ठीक। देन उसके बाद नीचे आ जाओ, बना देते हैं हम अपना लार्ज इंटेस्टाइन, ठीक, इस तरह से कुछ होगा हमारा लार्ज इंटेस्टाइन, ठीक।
ठीक। और यहाँ पे नीचे आ जाएगा हमारा एनस और रेक्टम। यहाँ से अब हमारा स्टार्ट होता है स्मॉल इंटेस्टाइन। स्मॉल इंटेस्टाइन भी होता है ना हमारे अंदर, ठीक है। यहाँ पे ये हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक। अब इनको लेबल कर लेते हैं भाई। चलो, ये हमारा था माउथ, ये आ गया हमारा स्टमक, ठीक। ये हमारी फूड पाइप या फिर जिसको हम बोलेंगे इसोफेगस, ठीक है, इसको बोलेंगे हम oesophagus. Then just behind the stomach, stomach के थोड़ा सा पीछे क्या होगी हमारी पेनक्रियास, ठीक है, ये होगी हमारी पेनक्रियास, ठीक। देन उसके बाद ये आ गई हमारी लार्ज इंटेस्टाइन और बीच में आ गई हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक। उसके बाद यहाँ पे हमारा रेक्टम और लास्ट में हमारा एनस और ये हमारा अपेंडिक्स। अपेंडिक्स को क्या बोलते हैं? Store house of the bacteria. यहाँ पे मोस्टली बैक्टीरियाज देखने को मिलते हैं। तो ये होगी हमारी डायग्राम किसकी? एलिमेंट्री कैनाल की, ठीक। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा? अगला क्वेश्चन तो ये बायो का नहीं लग रहा मुझे, ये हमारे केमिस्ट्री का क्वेश्चन है। तो चलो आप पढ़ो केमिस्ट्री।
सुरेश लाइव आ जाओ भैया, पुराना पीछे का देख रहे हो, कार्बन निकल चुका है, लाइव आ जाओ। पीछे वाली वीडियो देख के, मतलब पीछे हो तुम और रिप्लाई मार रहे हो। बाकी एनीवे अपने तीन सेक्शन कंप्लीट हो चुके हैं, section A, section B, section C. अब आए हैं सेक्शन डी, पाँच नंबर आना स्टार्ट हो गए हैं, ठीक है। तो फटाफट से क्वेश्चन कर लेते हैं। हाँ भाई, अभी तक किसी को कोई दिक्कत, कोई doubt section A, section B, section C, physics, chemistry, bio में, तो मुझे बताना, तो बताओ फटाफट, ठीक है। अगर नहीं है तो अपने केमिस्ट्री के क्वेश्चन फटाफट सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। अब मेरा आखिरी है, मतलब एक यही क्वेश्चन है, इसके बाद और वाला पार्ट होगा, उसके बाद फिजिक्स और बायो के ही क्वेश्चन बचे हैं, ठीक है। तो फटाफट ये कंप्लीट कर लेते हैं, <clears throat> ठीक है, बहुत बढ़िया। आ जाओ, ये अपना मेटलर्जी वाला पार्ट है, ठीक है, मेटल्स एंड नॉन मेटल पे वाला पार्ट है। क्या पूछा गया है? Pratyush was studying about extraction of matter, ठीक है, metallurgy. He came to know about new, मतलब उसको नए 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 टर्म्स मिले, मिनरल्स, ओर्स, गैंग क्या होता है, ये सब अपन फटाफट देख लेते हैं।
ठीक है, यश पांडे मैम अभी फिर से आएंगी, उनसे पूछ लेना। मजा आ रहा है, ठीक है प्रियांशी बढ़िया। अब देखना होते क्या है मिनरल्स, क्या होते हैं, फटाफट मुझे डेफिनेशन चाहिए। तो देखो ए थर्टी फोर का ए का मैं फर्स्ट लिखूंगा। देखना मिनरल्स क्या है, minerals are naturally occurring elements और कंपाउंड्स, मतलब जो नेचुरली अकरिंग एलिमेंट्स हैं और कहां से मिलते हैं, अर्थ क्रस्ट से, मैं उनको क्या बोलता हूं, मिनरल्स। ठीक है, इतना लिख दोगे कि नेचुरली अकरिंग एलिमेंट्स और compounds that are found from earth crust are known as minerals. ठीक, उसके बाद आते हैं ओर्स। ऐसे मिनरल्स जिसमें मुझे मेटल्स मिले, और मेटल्स भी इतना कि अगर मैं वहां से मेटल एक्सट्रैक्ट कर लूं तो मुझे प्रॉफिटेबल हो। ऐसा ना हो कि भैया तुमने मेटल एक्सट्रैक्ट करने में इतना पैसा लगा दिया और जितनी मेटल मिली वो उस पैसे से कम थी। तो ओर्स वो होती है कि प्रॉफिटेबली मैं किसी मिनरल से अगर मेटल निकालता हूं तो मैं उनको नाम देता हूं ओर्स। ठीक है, तो अगर बोला जाए तो what are ores, तो क्या बोलोगे, enriched with metals, those minerals which are enriched with metals and are profitably extracted are known as ores. Clear? तो मिनरल्स और ओर्स समझ आ गया? हाँ भाई, नेचुरली अकरिंग सब्सटेंस ही होते हैं। अब मैं आता हूँ गैंग के पास। अब ये गैंग क्या है, देखो मिनरल आया, मिनरल में से कुछ ऐसे मिनरल हैं जिसमें से मेटल भी मुझे मिल रही है, मैंने उनको नाम दिया ओर। अब वो जो ओर है, ओर में मेटल के साथ कुछ अनवांटेड पार्टिकल्स भी आएंगे, जैसे डस्ट है, अनवांटेड पार्टिकल्स है, डस्ट हो गई, सैंड हो गई, उनको मैं बोलता हूं क्या, वो होती है मेरी गैंग। ठीक है, तो गैंग में क्या लिखोगे आप, ये वाली गैंग नहीं है, ये है आपकी unwanted, unwanted particles such as, कौन से हैं, सच एज आपकी सॉइल है, ठीक है, सैंड है, रॉक्स, सैंड्स है and rocks comes with ore is known as, is known as gangue. ठीक है, तो इनको मैं बहुत इजीली फिल्टर कर, कर लेता हूं। इनको अगर मैं पानी से भी धो दूंगा तो ये तुम्हारा अलग हो जाएगा। तो मिट्टी वो सब जिसको मुझे बिल्कुल भी जरूरत नहीं है वो है गैंग। और एक बारी अगर आप गैंग निकाल दोगे फिर मुझे मिलेगी वो, वो जो मेरी मेटल है। अब वो मेटल किसी से कंबाइन करेगी तो मैं उसको रिड्यूस करके करा दूंगा। क्लियर है? यस, वो इंपॉर्टेंट है कि अगर आपके पास और है तो उसमें से भाई प्रॉफिटेबली हो। आप अगर गोल्ड, अब गोल्ड की माइनिंग कर रहे हो, मालूम पड़े तुमने माइनिंग में इतना पैसा लगा दिया और गोल्ड निकला तुम्हारा मान लो पचास ग्राम, तो क्या ही फायदा हुआ। ठीक है, तो प्रॉफिटेबली होगा तभी मैं उसको और बोलूंगा। बहुत बढ़िया, ठीक, तो ये हो गया। अब आ जाओ इधर, write any two properties of titanium that makes it useful. हाँ आ जाओ भाई, टाइटेनियम में ऐसा क्या है? देखो टाइटेनियम की एक बहुत अच्छी प्रॉपर्टी ये है कि ये कभी भी कोरोजन में इन्वॉल्व नहीं होता। कोरोजन समझते हो, जंग लग जाती है। अगर मैं ज़्यादा टाइम तक किसी मेटल को एयर में रखूंगा तो वो कोरोड हो जाता है। लेकिन इसकी एक बहुत अच्छी प्रॉपर्टी है कि it can not या फिर बोलो it takes very long period of time, very long period of time for corrosion, corrosion. एक तो ये हो गया। दूसरा है, दूसरा क्या है, ये मेरे यूज आते हैं किसमें, जो मेरे वेपन्स होते हैं, ठीक है, वॉर वेपन्स हैं जो लोग अपनी डिफेंस में यूज करते हैं, तो टाइटेनियम वहां बहुत काम आता है, ठीक है। तो वॉर वेपन्स, वॉर वेपन्स में होता है, और वॉर वेपन्स में ये इसलिए यूज किया जाता है क्योंकि जो टाइटेनियम है वो बहुत ज़्यादा लाइट वेट का होता है, लाइट वेट होता है और साथ साथ बहुत स्ट्रॉन्ग भी होता है। बस इतनी कहानी बहुत है, ठीक है। वेपन्स में यूज क्यों करते हैं, लाइट वेट है भैया, अब तुम्हारे पास बंदूक है, लाइट वेट है, बढ़िया चलेगी, अब वही इतनी भारी है कि तुम उठा नहीं पा रहे हो तो क्या ही फायदा है। हाँ भाई, वेपन्स मेकिंग में भी काम आती है, खतरी सही कह रहे हो। डस्ट पार्टिकल्स तुम्हारा सॉइल सैंड उसी में आ जाएगा, ठीक है। तो उसी के साथ ये तुम्हारा थर्टी फोर्थ में किसी को कोई दिक्कत है तो बताओ फटाफट बोलो, फिर उसका और वाला पार्ट करते हैं, उसी के साथ तुम्हारा केमिस्ट्री का पार्ट खत्म हो जाएगा, इसके बाद तुम्हारी फिजिक्स और बायो का चलेगा, क्योंकि सेक्शन ई में पता है तीन आपके केस स्टडी आते हैं चार नंबर के, तो ये है पांच नंबर का, तीन नंबर इधर, दो नंबर इधर से ले जाना। समझ में आ गया? चलें आगे, चलें चलें। हाँ भाई दशरथ मीना सही है, आ जाओ फिर चलते हैं, देख लेते हैं भाई। बड़ा सा क्वेश्चन है लेकिन बढ़िया है। वही मेटलर्जी, वो जो मेटलर्जी का दूसरा पार्ट है कि भाई अब मेरे पास जो मेटल है वो दूसरी दूसरी अपने केमिकल से रिएक्ट कर जाती है, तो उसको एक्सट्रैक्ट कैसे करें, प्योरीफाई कैसे करेंगे मेटल्स की, वो वाली बात है। बहुत बढ़िया, सुनना। Iron is removed from iron sulphate aqueous solution by the element X, ठीक है भाई। If the element X is treated with aqueous solution of copper sulphate, zinc sulphate and silver nitrate, तो होगा क्या, मतलब लिस्ट योर ऑब्जर्वेशन। क्या बोल रहा है, पहली लाइन पढ़ना। Iron is removed from the iron sulphate, मतलब F E S O four, ठीक है। इसकी रिएक्शन अगर मैं एक्स से कराता हूं तो आयरन यहां से रिमूव हो जाता है और मेरा क्या बनता है, X S O four plus F E. ये एक मुझे रिएक्शन मिली, ठीक है, ये मुझे मिल गया। उसके बाद हुआ क्या सुनना, उसके बाद इन्होंने ये जो एक्स है इसको रिएक्ट कराया किससे, सबसे पहले कॉपर सल्फेट से। तो देखना जब मैं एक्स की रिएक्शन कॉपर सल्फेट से कराऊंगा तो बताओ रिएक्शन होगी या नहीं होगी। देखो एक्स आयरन के सल्फेट को मतलब डिस्प्लेस कर दे रहा है, रिएक्टिविटी सीरीज में आयरन ऊपर आता है कॉपर नीचे आता है, तो ऑब्वियसली मेरा जो एक्स है वो कॉपर सल्फेट में से कॉपर को तो डिस्प्लेस कर ही देगा। तो यहां से मेरा yes X S O four plus F E hundred percent reaction होगी। एफ ई क्यों आएगा, फिर तुम्हारा क्या आएगा, कॉपर। <clears throat> उसके बाद है जिंक, जिंक को छोड़ो, सबसे पहले अपन उससे कराते हैं A G N O three present है, सिल्वर नाइट्रेट। अब देखना A G N O three, एजी कहाँ आता है भैया? सिल्वर नीचे, मतलब पहले हाइड्रोजन आता है उसके नीचे आता है, तो ये तो बहुत कम रिएक्टिव है भाई। एक्स तुम्हारा आयरन तक को डिस्प्लेस कर दे रहा है तो सिल्वर को तो इजीली कर ही देगा, तो यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो जाएगी आपका X N O three plus A G बन जाएगा। दिक्कत आएगी कहाँ? X plus Z N S O four में। देखना होगा क्या, मेरा जेड एन एस ओ फोर है जिंक सल्फेट, जो जिंक है वो आयरन के ऊपर आता है, तो अब यहां पे एग्जैक्टली आप बता नहीं सकते हो कि रिएक्शन होगी, मतलब डिस्प्लेसमेंट होगा या नहीं होगा। तो आप यहां क्या लिखोगे, मे और मे नॉट, मतलब रिएक्शन हो भी सकती है नहीं भी हो सकती है, डिपेंडिंग, इस पर डिपेंड करता है, depending on the depending on the reactivity of X, depending on the reactivity of X. बात समझ आई? तो एक्स कितना रिएक्टिव है उस पर डिपेंड करता है। बाकी अगर आयरन से डिस्प्लेस कर दे रहा है, आयरन को डिस्प्लेस कर दे रहा है, तो आयरन के नीचे जो भी आता है हर किसी को डिस्प्लेस कर देगा। Good evening Anish. X में एमजी नहीं हो सकता है खतरी, डेली तो नहीं पर एक दो दिन छोड़ के, हाँ पर इतना कंफर्म है कि डेली आपको टेंथ का कुछ ना कुछ तो मिलेगा। सैंपल पेपर नहीं तो oneshot होगा फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स बायो में से किसी का, नहीं तो मेंटी होगी, नहीं तो पीवाईक्यू होगा, तो कुछ ना कुछ तो रहेगा। तो बने रहिए, चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो ये था मेरा ए पार्ट, ए पार्ट खत्म होता है इधर, ठीक है। ए पार्ट को अपन कर देते हैं साइड। अब आते हैं बी पार्ट पे। बी क्या कह रहा है सुनना, आ जाओ बी पार्ट पे। रैपिड इफरविस्केंस इज प्रोड्यूस्ड, मतलब झाग बन रहा है एकदम से, ठीक है। तो rapid effervescence is produced when hydrochloric acid is used to treat ore. Name the type of ore with one example. मुझे बताना इफरविस्केंस रिएक्शन कब कब होती है। मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि कहीं भी अगर लिखा है कि इफरविस्केंस हो रहा है तो इसका मतलब ये है कि वहां से CO2 निकल रही है। तो अब मेरे को कोई ऐसी और चाहिए जहां से CO2 प्रेजेंट हो। CO2 मतलब कार्बोनेट की ओर। तो एक काम करो ना, सुनो, मैं लेके आता हूं तुम्हारा जिंक मतलब जिंक कार्बोनेट की ओर, ZnCO3। और ये होता क्या है, इस ये आती है कौन सी ओर से, ये आती है कैलामाइन, ठीक है। इसकी जो ओर है वो है कैलामाइन। अब होता क्या है सुनना, जब मैं इसकी रिएक्शन कराता हूं तो यहां से निकलता है आपका जिंक क्लोराइड ZnCl2। Effervescence हो रहा है तो इसका मतलब हाँ CO2 निकलेगी, CO2 निकलेगी और साथ साथ थोड़ा बहुत पानी भी निकल जाएगा। बात समझ आई? तो इंपॉर्टेंट चीज ये है कि ये जो मेरी CO2 निकल रही है, यहां से मालूम पड़ा मुझे कि कोई कार्बोनेट की ओर होगी, तो मैंने जिंक कार्बोनेट ले लिया, कैलामाइन ले लिया, कोई दिक्कत? गुड इवनिंग रेणु सिंह, आ जाओ।
खतरी इंग्लिश अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, पर कोई नहीं, अभी हमारे पास लिमिटेड रिसोर्सेज ही हैं, धीरे धीरे स्टार्ट कर देंगे, उसकी टेंशन मत लो, तुम बने रहो बस। अगर ये बात समझ आ गई है तो अपन आते हैं सी पार्ट पे, ठीक है। ये भी अपनी कहानी हो गई है खत्म। आ जाओ सी पार्ट। सी पार्ट क्या है सुनना। सी का फर्स्ट, अब स्पेस नहीं है पर मैं उसको आगे बता दूंगा, अभी आ जाओ सी के फर्स्ट पे, जितना हो रहा है देख लेते हैं। Aluminium, magnesium and sodium oxides can not be converted to their corresponding metals by carbon. ये कह रहा है कि जो मेरी एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम और सोडियम की ऑक्साइड्स है, बोले तो कौन कौन सी, A L two O three, A L two O three और क्या है मैग्नीशियम मतलब एम जी ओ, एंड उसके साथ साथ क्या है तुम्हारी सोडियम ऑक्साइड एन ए टू ओ। ये कह रहा है अगर मैं इन तीनों की रिएक्शन अगर कार्बन से करा दी तो ये रिएक्शन होती नहीं है। दोस्त ये वाली जो मेरी मेटल है एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम, सोडियम, ये क्या है, ये बहुत ज़्यादा रिएक्टिव है, ये बहुत ज़्यादा रिएक्टिव है, ठीक है। बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होने की वजह से होता क्या है कि जो मेरी ऑक्सीजन एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है उससे ही रिएक्शन कर लेती है। तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे कि हायर एफिनिटी, ठीक है, क्या लिखोगे, higher affinity of oxygen than carbon. तो क्या होता है, ऑक्सीजन से रिएक्शन कर जाती है, ऑक्साइड बन जाता है। क्लियर, कुछ कह रहे हो? ठीक है भाई, आ जाओ, इतनी बात है। अब आ जाओ सेकंड वाले पे, क्या लिखा हुआ है, in the reactivity series where are these metals liquided located. मतलब ये वाली जो मेटल्स है एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम, सोडियम, ये कहाँ आती है, रिएक्टिविटी सीरीज में ऊपर आती हैं। मैंने बताया है, अगर आपको पूरी सी रिएक्टिविटी सीरीज याद रखनी है, लीपोबे सरके ना मर गए अल्लू मंजन करके हाई कॉपर पारा चांदी पिट गए सोना, वो पूरी रिएक्टिविटी सीरीज है, उसमें ऊपर आती है एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम और सोडियम। तो यहाँ क्या लिखोगे, <clears throat> यहाँ कर दोगे on the top of, on the top of reactivity series, इतना बोलना है बस, on the top of reactivity series. अब अगर ये रिएक्टिविटी सीरीज में ऊपर आती हैं तो मुझे एक बात बताओ कि अब आप इनको कैसे एक्सट्रैक्ट करोगे, मतलब मेरे पास इनकी और है, अब इसको प्यूरिफाई कैसे करोगे, रिएक्टिविटी बहुत ज्यादा है, ये तो किसी से भी रिएक्शन कर जाएंगी भाई, कहीं भी प्रेजेंट है, मान लो कार्बन इनके इसके आसपास है तो कार्बोनेट बना दिया, सल्फर है तो सल्फेट बना दिया, इतनी ज्यादा रिएक्टिविटी है। तो इसकी जो हम प्योरिफिकेशन करते हैं वो अपना केमिकल मेथड है जिसको अपन इलेक्ट्रोलिसिस बोलते हैं, ठीक है। आओ थर्ड वाले में, वही थर्ड वाले में वही पूछ रहा है कि use an illustration to describe the extraction process. तो होता क्या है, आना थर्ड वाला मैं इधर कर देता हूँ, थर्ड पार्ट मैं लेता हूँ NaCl, मैंने NaCl लिया, ठीक है, इसमें इसकी मैं इलेक्ट्रोलिसिस कराऊंगा, इलेक्ट्रोलिसिस। तो इलेक्ट्रोलिसिस आपको पता होगा एनोड होता है, कैथोड होता है, ठीक है। तो होगा क्या, यहाँ Na पॉजिटिव और Cl नेगेटिव दो आयंस मेरे प्रेजेंट होंगे। मेरे पास है एनोड, एनोड की मुझे एक बात पता है कि भैया एनोड पे मैं ऑक्सीडेशन कराऊंगा, ऑक्सीडेशन होगा। अब इनमें से ऑक्सीडेशन होगा किसका? ऑक्सीडेशन होता क्या है कि लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, अगर इनमें से कोई भी इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तो उसका ऑक्सीडेशन होगा, दैट मींस वो मेरी एनोड पे प्रेजेंट रहेगा। तो यहां देखो सोडियम पे पहले से ही पॉजिटिव चार्ज है तो ये तो लूज नहीं कर पाएगा, क्योंकि सोडियम अब कैसा दिख रहा है, वैसे होता 281 है, पर जब Na पॉजिटिव हो गया तो 28 है, स्टेबल है, इलेक्ट्रॉन लूज नहीं करेगा। तो होता क्या है कि यहां तुम्हारा Cl नेगेटिव जाके कन्वर्ट हो जाता है हाफ Cl2, ये गैस है उड़ जाती है, ठीक है, बाहर निकल जाती है, और यहां से एक इलेक्ट्रॉन निकलता है, इलेक्ट्रॉन लूज कर गया। इसका मतलब क्या है कि भैया यहां हुई है मेरी ऑक्सीडेशन। अब ये जो इलेक्ट्रॉन है वो चल के जाएगा कैथोड के पास, कैथोड पे गया, सोडियम बैठा हुआ है, सोडियम क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन खाएगा, एक इलेक्ट्रॉन खाया और ये कन्वर्ट हो गया किसमें, Na सॉलिड में। तभी तो मैं बोलता हूं कि एनोड और कैथोड में से जो मेरी कैथोड है वो इलेक्ट्रोलिसिस में मोटी हो जाती है और एनोड पतली हो जाती है। मैं करता क्या हूं कि एनोड पे रखता हूं तुम्हारा इम्प्योर, जो मेरी ओर है, इम्प्योर ओर है वो रखता हूं, और कैथोड पे क्या है, प्योर वाली थोड़ी सी रखते हैं, और जब रिएक्शन कंप्लीट हो जाती है तो कुछ ऐसा दिखता है। मेरी ये है, ये थोड़ी सी कम हो जाती है, इसको आप स्लाइटली ऐसे दिखा देना कि भाई ये आपकी डिप्लीट कर जाती है, एग्जैक्ट वर्ड है, डिप्लीट कर जाती है, और कैथोड विद टाइम हल्की सी बढ़ जाती है। क्यों? यहाँ पे तुम्हारा सोडियम इकट्ठा हो गया है। क्लियर? ऐसे ये कर देना, समझ में आया? ठीक है। और वो जो गैंग की बात हो रही थी, गैंग अनवांटेड पार्टिकल, यहाँ पे भाई तुम्हारी इम्प्योर हो रहा है, वो अनवांटेड पार्टिकल मुझे इधर नीचे मिल जाते हैं, जिसको मैं क्या बोलता हूँ, ये होती है मेरी एनोड मड। एनोड मड, मिट्टी मेरी साइड में आ जाती है। क्लियर? बोलो तो ओवरऑल रिएक्शन क्या होगी? अब यहाँ पे लिख देना ओवरऑल क्या हो जाएगा, इन दोनों को ऐड कर दो, इलेक्ट्रॉन इधर है इधर है, काट देना, यहाँ से आएगा मेरा C L negative plus N A positive, क्या आएगा उधर, यहाँ से आपकी निकलेगी half C L two, C L two gas निकल रही है, और यहाँ आ जाएगा सोडियम। तो क्या चाहिए था मुझे, क्या निकलेगा मेरा, मेरा सोडियम निकलेगा, वो भी प्योर फॉर्म में, तो प्योर फॉर्म में मुझे मिल जाएगा। यही होती है मेरी extraction of metal with the help of electrolysis. कोई दिक्कत? सर क्लास थोड़ा पहले कर दीजिएगा नेक्स्ट क्लास, ठीक है भैया कर देंगे। और कुछ? ठीक है, इसी के साथ तुम्हारा ये वाला पार्ट और ये क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर्थ ए, मतलब ए पहला पार्ट और, और वाला कंप्लीट होता है। और इसी के साथ इस सेशन में मतलब केमिस्ट्री का पार्ट कंप्लीट होता है, बस फिजिक्स और बायो का बचा हुआ है, तो फटाफट वो भी कर लेते हैं, सर को बुला लेते हैं। ठीक है, जाने का मन नहीं कर रहा तो मत जाओ, फटाफट पढ़ाई कर लो। चलते हैं अपन आगे, और आ गया है मेरा फिजिक्स का पार्ट, फिजिक्स ही है, टिंडल इफेक्ट। ठीक है, आ जाओ फटाफट कर लो, मैं मिलूंगा आपको कल शाम को, अपना बायोमोलिक्यूल का oneshot है वो करेंगे। ठीक है, तब तक के लिए आगे कंटिन्यू।
चलिए तो स्टार्ट करते हैं फिजिक्स के पार्ट को। आई होप आपको बहुत अच्छे से सर ने समझाया, कोई कन्फ्यूजन कोई डाउट नहीं होगा किसी के माइंड में। और जो बच्चे अच्छे से हमें देख रहे हैं, समझ रहे हैं और लग रहा है कि प्लेटफॉर्म बहुत जेन्युइन है, तो प्लीज़ गाइस सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के साथ साथ जो आपका बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिएगा, क्योंकि नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। और बहुत ही ज़ोरों शोरों से अब आपके फेब्रुअरी ट्वेंटी फेब्रुअरी तक बढ़िया करके क्लास चलेंगी, ताकि आप board examination के लिए अच्छे से प्रिपेयर हो जाएँ। तो उसके लिए आपको सब्सक्राइब करके रखना है। बाकी शेयर अगर लिंक कर देंगे तो अच्छा रहेगा, क्या ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमें देख पाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे अच्छे से एग्जाम को कर पाएंगे, ठीक है। और आपको भी दुआ देंगे, भाई बहुत बढ़िया लिंक भेजा है यार तूने, मज़ा आ गया, अच्छे से क्लियर होगी चीज़ें। और वीडियो को लाइक जरूर कर दिया गाइस, अगर लग रहा है कि हाँ भाई अच्छे से चीज़ें क्लियर हो रही हैं, एक्सप्लेन एक्सप्लेनेशन अच्छा मिल रहा है, ठीक है। चलिए गाइस <clears throat> ठीक है, तो बहुत अच्छे से हमने चीज़ों को क्लियर करा। अगर कोई कन्फ्यूजन कोई डाउट है, अच्छा कह रहे सर प्रवीण कह रहा भाई there is not zinc chloride on the left then how will zinc. रुको बच्चा, अगर कन्फ्यूजन है थोड़ी देर रुको, फिजिक्स वाला पार्ट कर लो, कंप्लीट कराने के बाद मैं शिखर सर को बोल दूंगा, ठीक है। चलिए गुड इवनिंग रेनू भाई। कुछ बच्चे जो टिके हुए हैं उन्हीं के मार्क्स आने वाले हैं। क्यों? क्योंकि आपके जो हैवी क्वेश्चंस हैं वो आपके सेक्शन डी और ई में ही रखे जाते हैं। नेक्स्ट टाइम से शायद मुझे लग रहा है मुझे ऐसा कराना चाहिए कि आपको पहले सेक्शन ई और डी हम करा दें, उसके बाद हम बाकी सेक्शन पे देखेंगे तो डिस्कस करने के बाद हम बात करेंगे। बट पहले इस क्वेश्चन को देख लेते हैं, क्या क्वेश्चन है भाई, कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। क्या पूछ रहा है? When from earth we see sky, it appears in different colors like blue, white, yellow, grey, etc. But for astronaut in space, sky only appears to be dark. Explain the reason for this. इस टाइप का क्वेश्चन गाइस कई बार आपके सीबीएसई में आया है, ठीक है। क्वेश्चन क्या है आपका, ए पार्ट क्या बोल रहा है, इसको समझाने के लिए हम चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। नेक्स्ट पेज पे क्या बोल रहा है भाई आपका, ए पार्ट क्या बोल रहा है? ए पार्ट ये बोल रहा है कि अगर आपका अर्थ अगर माने, अर्थ के अंदर तो आपको अलग अलग कलर दिखते हैं स्काई के। अगर हमारा ये अर्थ है, ठीक है, और ये हमारा सन है, हमें क्या दिखता है भाई अर्थ पे हमारा जो स्काई होता है वो अलग अलग कलर तरीके से दिखता है, ठीक है। कभी ब्लू दिखता है, ठीक, कभी हल्का हल्का रेडिश दिखता है, कभी ग्रे दिखता है, मान के चलो इस तरीके से आपको दिखता है। वो ऐसा क्यों हो पाता है? क्योंकि आपके अर्थ के एटमॉस्फेयर में पार्टिकल्स होते हैं, एयर पार्टिकल्स होते हैं, एयर में पार्टिकल्स होते हैं, जिसपे आपकी लाइट आके क्या करती है, स्कैटर करती है। आपने बहुत अच्छे से इस बात को याद याद करो, लाइट क्या करती है, स्कैटर करती है। तो मान के चलो कोई लाइट आई, इस पे गिरी, उसके बाद लाइट कैसे हो जाए, स्कैटर हो जाती है, ऐसे करके ऑल डायरेक्शन में क्या हो जाती है, ऑल डायरेक्शन में स्कैटर हो जाती है। इसलिए आपको जो कलर है वो कैसा दिखता है गाइस, आपको जो कलर है, कलर दिखते हैं, ठीक है। तो हमने बहुत अच्छे से देखा कि due to scattering of light, due to scattering of light.
Due to scattering of light by very fine particles, the color of sky changes, the color of sky changes. ठीक है, आपको इस क्वेश्चन के अंदर ये भी लिखना है, ठीक है, कि आपके कलर का स्काई, स्काई का जो कलर है वो क्यों आपका बार बार अलग अलग कलर में दिखता है। लेकिन क्या होता है जब एस्ट्रोनॉट बाहर जाते हैं तो वहां पे हमें क्या दिखता है कि वहां पे कोई भी, कोई भी आपका कलर नहीं दिखता, ब्लैक दिखता है। क्यों ऐसा क्यों? क्योंकि गाइज वहां पे स्कैटरिंग ऑफ लाइट होती नहीं है। इन स्पेस, स्पेस के अंदर क्या होता है, देयर इज नो एटमॉस्फेयर, तो कोई भी एटमॉस्फेयर ना होने के वजह से कोई भी पार्टिकल नहीं है, और अगर पार्टिकल नहीं है तो गाइज आपकी लाइट स्कैटर नहीं होगी। There is no atmosphere means there is no particles, hence इसीलिए scattering of light is not possible, scattering of light is not possible, scattering of light is not possible. तो ये आपकी ह्यूमन आई चैप्टर से एक अच्छा क्वेश्चन है, ठीक। तो हमने बहुत अच्छे से देखा इसका क्या रीजन है, आया समझ में क्या रीजन है, किस वजह से आपको एस्ट्रोनॉट को स्पेस बिल्कुल डार्क दिखता है, ठीक है। चलिए आई होप आपको अच्छे से समझ में आया, <clears throat> ठीक। चलिए गाइस, सो ठीक, तो एज आई कैन सी किसी को कन्फ्यूजन कोई डाउट नहीं है। प्यारा क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया इसलिए बोल रहा हूँ बहुत अच्छे से देखें कि आपको वहाँ पे लिखना क्या है। आप अपनी लैंग्वेज भी बना के लिख सकते हैं, बट आपको एक्सप्लेन अच्छे से करना है, पॉइंट टू पॉइंट एक्सप्लेन करना है। चलिए इसका ए पार्ट हमने डन करा। बी पार्ट में बोल रहा है इलिस्ट्रेट विद थ्री एग्जाम्पल्स, तीन एग्जाम्पल दे के how colloidal particle show Tyndall effect. Colloidal particles Tyndall effect कैसे शो करते हैं। चलिए तो इसमें हम आगे बढ़ते हैं। तो आपके लिए यहाँ पे मैंने तीन इमेजेस रखी हुई हैं। इन तीन इमेजेस में हम देख सकते हैं, क्या देख सकते हैं कि इन तीन इमेजेस से आप पता कर सकते हो कि आपका टिंडल इफेक्ट क्या होता है। टिंडल इफेक्ट में गाइस ध्यान से सुने बहुत अच्छे से, पहले मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं यहाँ पे कि उसकी एक कंडीशन होती है। कंडीशन क्या है? पहली चीज टिंडल इफेक्ट छोड़ो, स्कैटरिंग ऑफ लाइट की अगर जो मेन कंडीशन देखी जाए, टिंडल इफेक्ट तो बाद में सुनेंगे, पहले हम स्कैटरिंग ऑफ लाइट की कंडीशन क्या है। स्कैटरिंग ऑफ लाइट की कंडीशन है भाई, कौन बताएगा? लेट्स सी, कमेंट में कर देना भाई कि क्या कमेंट है। Size of particle is comparable to wavelength of light.
Wavelength of light. अगर आपका साइज बहुत ज्यादा बड़ा है वेवलेंथ ऑफ लाइट से तो क्या स्कैटरिंग ऑफ लाइट नहीं होगा। स्कैटरिंग ऑफ लाइट तभी पॉसिबल है जब आपका पार्टिकल, जब आपका पार्टिकल, ये जो पार्टिकल है आपका, ठीक है, इसका जो साइज है वो वेवलेंथ ऑफ लाइट के कंपैरिजेबल हो। समझिए मेरी बात को, अगर ऐसा नहीं है तो स्कैटरिंग ऑफ लाइट नहीं होता। इसलिए अगर आपने देखा होगा कभी वाटर सॉल्यूशन में आप टॉर्च मार के देखो तो क्या होता है कि आपको लाइट एक एंड पे दिखती है और दूसरे एंड पे दिखती है ग्लास के, लेकिन बीच में आपको कोई भी पैटर्न देखने को नहीं मिलता। वो इसीलिए क्योंकि वाटर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो इतने ज़्यादा छोटे हैं कि कंपेयर ही नहीं कर पाते। ज़्यादा भी छोटे हो गए तब भी स्कैटरिंग ऑफ लाइट नहीं होगा, ज़्यादा बड़े हो गए तब भी स्कैटरिंग ऑफ लाइट नहीं होगा। एक रेंज में होने चाहिए, ठीक। चलिए, तो ये सीन है आपका, ये है आपका पहला canopy of desert, canopy of tree, sorry canopy of tree, desert बोल रहा हूँ, sorry for that, canopy of tree. एक एग्जाम्पल ये रहा कि आपके किसी डेंस फॉरेस्ट में जहां फॉरेस्ट बहुत सारे हैं उनके कैनोपी में से जो रेज ऑफ लाइट आती है वो आपके स्कैटरिंग ऑफ लाइट के जैसा पैटर्न बनाती है, ठीक। दूसरा आपका ये आप देख सकते हो यहाँ पे कोलाइडल सॉल्यूशन बोलते हैं, क्या कोलॉइडल सॉल्यूशन, कौन सा है इनमें से कोलाइडल सॉल्यूशन? भाई ये वाला आपका कोलाइडल सॉल्यूशन है। मतलब कि मान के चलो मिल्क है, मिल्क के अंदर ग्लोब्यूल्स होते हैं, उनके अंदर आपका क्या होता है कोलाइडल सॉल्यूशन, मान के चलो मिल्क है, मिल्क के अंदर गाइस फैट और प्रोटीन के ग्लोब्यूल्स होते हैं, फैट और प्रोटीन के ग्लोब्यूल्स होते हैं जिनका साइज कंपेरेबल टू होता है वेवलेंथ ऑफ लाइट। इसी वजह से आपको इसके अंदर स्कैटरिंग ऑफ लाइट दिखती है, जिसके वजह से अगर आप इस पर रे डालोगे, भाई अगर वाटर है तो यहाँ पे रे दिखेगी, यहाँ पे दिखेगी, लेकिन अगर आपका कोलोइडल सॉल्यूशन है तो आपको कुछ इस तरीके से रेज ऑफ लाइट जाती हुई दिखेगी। क्यों? क्योंकि इसके अंदर के जो पार्टिकल हैं वो स्कैटरिंग ऑफ लाइट कर रहे हैं, ठीक। इसी वजह से आपको वहाँ पैटर्न दिखता है। एक आप ये देख सकते हो कौन सा एग्जाम्पल है कि भाई आपके किसी भी रूम में एक विंडो है, उस विंडो से जब आपकी बीम ऑफ लाइट आगे निकलती है तो आपको कुछ इस तरीके का पैटर्न देखने को मिलता है। तो ये तीन एग्जाम्पल्स हैं विद एक्सप्लेनेशन, एक अच्छे स्टेटमेंट के साथ आपको इसका जवाब देना है। मैंने आपको डिटेल में समझा दिया, ठीक है। तो अंजलि का जवाब है भाई यहाँ कुछ फाइन पार्टिकल्स लाइट को एब्जॉर्व कर लेते हैं और अपने डायरेक्शन में स्कैटर और स्पेस में फाइन पार्टिकल प्रेजेंट नहीं। चल छे पहले वाला wavelength of light equal to fine particle, equal या कंपेरेबल टू, ध्यान से सुनना, कंपेरेबल की बात हो रही है। अगर आप इक्वल लिख दोगे तो वो स्टेटमेंट ठीक है, बट ज्यादा करेक्ट ये होगा कंपेरेबल लिखना, ठीक।
चलिए, तो बहुत अच्छे से आपको ये चीज़ क्लियर है, अगर क्लियर है तो बहुत बढ़िया गाइस। तो show me your response with your thumbs. Yes sir, ये क्वेश्चन क्लियर हो गया, अच्छे से समझ में आ गया, तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। अब बस आपके कुछ ही क्वेश्चंस रह गए हैं, थोड़े देर में 10 से 15 मिनट में आपका ये लेक्चर एंड हो जाएगा और जो सबसे प्यारे क्वेश्चंस हैं वो आपके एंड में ही आते हैं, ठीक। तो इन्हीं क्वेश्चंस को आप देख लें। स्टार्टिंग में क्वेश्चन बहुत हल्के थे, अब आपको देखने को कुछ अच्छे खासे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे फिजिक्स के। हेलो संतोष, ठीक है बच्चा, अगर प्लेटफॉर्म पे नए हैं तो अच्छे से वीडियो देखने के बाद, लेक्चर देखने के बाद एक बार सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि आपकी पढ़ाई अच्छे से होती रहे और एग्जाम में अच्छे मार्क्स आ जाएं। ठीक है गाइस, अब आप आगे देख सकते हो ये और में करके है, इसी में आपके साथ और में एक क्वेश्चन है, how did Newton demonstrate the presence of seven colours in the sun's white light? How, मतलब इसमें आपको स्टेटमेंट के थ्रू एक आंसर देना है इसका। तो ये आपका ए पार्ट है, कैसे न्यूटन ने कैसे आपका डेमोन्स्ट्रेट किया presence of seven colours in the sun white, white light, कैसे करा? तो आप देख सकते हो कि Newton was the first person, Newton was the first person to observe, was the first person who observed the phenomena of dispersion of light, phenomena of dispersion of light, ठीक है। लेकिन वो इस बात पे आए कैसे? वो इस बात पे आए गाइस, ध्यान से सुनना, उन्होंने क्या करा, he, he made an arrangement, he made an arrangement of two prisms, one is inverted, एक उसमें से उल्टा था, with respect to first one, with respect to other, other के रिस्पेक्ट में एक आपका कैसा था, इन्वर्टेड था, ठीक है। He made an arrangement of two prism, one is inverted with respect to other and he observed that white light disperse into seven colors and again become white. ठीक, उन्होंने इस अरेंजमेंट में क्या देखा कि पहले प्रिज्म से आपकी जो लाइट है वो सेवन कलर्स में टूट गई, उसके बाद वो ही सेवन कलर्स वापस दूसरे जो इन्वर्टेड प्रिज्म था उसमें गई और वापस से व्हाइट लाइट बन गई। इसी चीज को उन-, उन्होंने देखा और समझा कि हाँ भाई, इसका मतलब ऐसा ही है कि आपके प्रिज्म से व्हाइट लाइट आपके सेवन कलर्स में टूट जाती है, इसी को आप डिस्पर्जन ऑफ लाइट बोल देते हो। मैथ्स का कब से अंजलि, डोंट वरी, अगर आपने सब्सक्राइब करके रखा है, बेल आइकन दबाया हुआ है तो बच्चा आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। पेशेंस रखो, सब मिलेगा, ठीक है।
चलेगा तो आई होप आपने सब चीज़ अच्छे समझ ली है, ठीक, ओके। अगर आप अच्छे समझ में आ रहा है तो please show me your response with your thumbs guys, okay, ठीक। तो यहाँ पे हमने देख लिया। बी पार्ट में बोला क्या है, he used two identical glass prism. उसने क्या करा, दो आइडेंटिकल ग्लास प्रिज्म लिए, create a ray diagram to depict the path of light when two identical glass prism are placed next to each other in an inverted position and a narrow white light beams is allowed to fall obliquely. देखो obliquely मतलब कुछ एंगल बनाती हुई, on one of the first prism focus. तो देखें इस वाले क्वेश्चन में बोला कि डायग्राम बनाओ, आपने बहुत अच्छे से देखा, आपको समझ में आ गया कि इसमें तो यार आपका रे डायग्राम बनेगा। रे डायग्राम कौन से वाला बनेगा, जो अभी हमने इसके ए पार्ट में बात डिस्कस करी उसी का आपका रे डायग्राम बनेगा। उन्होंने क्या बनाना है, आपको दो प्रिज्म लेने हैं, ठीक है, दो प्रिज्म में से एक आपको उल्टा बनाना है। कैसा बनाना है, उल्टा बनाना है। इसको हम उल्टा कर देंगे ऐसे करके, और ये हमने इसको उल्टा कर दिया, ठीक भाई, उल्टी पुल्टी, ठीक। अब यहाँ पे हमने कर दी उल्टी पुल्टी। उल्टी पुल्टी करने के बाद यहाँ पे हम क्या दिखाएंगे कि आपकी एक रे ऑफ लाइट आ रही है ऑब्लिक्यूली। ऑब्लिक्यूली मतलब कुछ एंगल बनाती हुई, ठीक है, नॉर्मल मतलब उसके फेस पे ऐसे पड़ रही है बिल्कुल नॉर्मली परपेंडिकुलरली। तो ऑब्लिक्यूली आपको समझ में आना चाहिए भाई वर्ड इसका क्या मीनिंग है। अब यहाँ से रे ऑफ लाइट क्या होगी आपके सेवन कलर्स में टूट जाएगी। मान के चलो ऐसे आई, यहाँ पे हम दो ही रेज ऑफ लाइट से इस पैटर्न को दिखाएंगे, सारी नहीं बनाना गाइज आपको, आप दो ही से बनाना। एक ऐसे गई ऊपर, एक ऐसे गई नीचे। जो ऊपर गई वो रेड वाली आपको पता है, नीचे वाली वायलेट है। फिर यहाँ से ये रे ऑफ लाइट इस पे ऐसे गिरेगी, ठीक है, एक इस पे से भी आपकी ऐसे करके इस पे गिरेगी, ठीक है, ऐसे थोड़ा सा उसको ऑब्लिक ऐसे करके बनाना है आपको, ठीक। चलिए इस तरीके से आपने बना दिया। चलिए तो बहुत अच्छे से देखिए कि ये वाली आपकी ऐसे गई, ये आपकी रेड है ऊपर वाली, और नीचे वाली आपकी वॉयलेट है, ठीक है। ये इस पे जाके गिरी और उसके बाद आपकी ये दोनों के दोनों क्या होंगी, वापस से रिफ्रैक्ट होंगी इसके अंदर जाने के बाद। तो वापस से जब ये रिफ्रैक्ट होंगी तो ये गाइस कैसा होगा भाई, ये फ्लैट ऐसे गई, ध्यान से देखना कि अब ये दोनों जाके एक जगह मिलेंगी इस तरीके से, ठीक है, और उसके बाद फिर ये फाइनली वाइट लाइट बन के बाहर निकलेगी। क्या निकलेगी, वाइट लाइट बन के बाहर निकलेगी। तो ऑब्लिक्यूली दिखाना आपको ये भी कुछ इस तरीके से। आया समझ में? कोई चीज़ में कंफ्यूजन हो तो आप पूछ लीजिए, ठीक। तो ये आपकी क्या है, रेड है, ये वॉयलेट है, और फिर से ये आपकी वाइट लाइट में कन्वर्ट हो गई। तो आपको ये भी लिखना है कि वाइट लाइट है, ये भी लिखना है आपको क्या है ये, ये आपकी वाइट लाइट है, और सिर्फ वाइट लाइट ही आपके सेवन कलर के बैंड में टूटती है। तो ये डायग्राम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से समझ लीजिएगा, ठीक है। बहुत बढ़िया, अगर वाइट आएगी वाइट जाएगी तो अच्छे से पता है आपको शिखा, अच्छी बात है। <laughs> उल्टी उल्टी बस रहे हो। चलिए।
ठीक है गाइस, आई होप आपको चीज़ अच्छे से क्लियर है। भाई जो बच्चे हमारे प्लेटफॉर्म पे नए हैं, ठीक है, आई रिपीट प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए गाइस। देखिए सब्सक्राइब करने से हमारे से ज़्यादा आपका फ़ायदा है, तो अपने फ़ायदे के लिए सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। ठीक है, तो हमने यहाँ पे चीज़ देख लिया अच्छे से, बहुत चीज़ समझ ली। ये आपका बी पार्ट था, तो ए पार्ट ये रहा गाइस, और बी पार्ट मैंने यहाँ पे आपका ड्रॉ कर दिया। सी पार्ट में क्या बोल रहा है, list two prerequisites for seeing a rainbow. भाई एक रेनबो देखने के लिए दो कंडीशंस बताओ जो होनी चाहिए रेनबो देखने के लिए। तो भाई रेनबो देखने के लिए rainbow formation condition, rainbow formation condition क्या है रेनबो फॉर्मेशन की? दो कंडीशन है गाइस। पहली कि आपका जो सन है वो behind the sun should be behind the, आपको ऐसे लिखना है, sun should be behind the observer, observer के पीछे होने चाहिए, बिहाइंड द ऑब्जर्वर. भाई जो ऑब्जर्व कर रहा है उसके पीछे होना चाहिए सन। दूसरी कंडीशन क्या है कि आपका या तो वाटरफॉल होना चाहिए, पानी तो होना ही चाहिए क्योंकि यहाँ पे पानी प्रिज्म का काम करता है, ठीक है, वाटरफॉल और वाटर, वाटर ड्रॉप्स, ठीक, या फिर आप कह सकते हैं और rain, after rain, after rain भी आपने कई बार देखा है, या फिर आप इसको अच्छे से अगर लिखना चाहो तो आप लिखोगे वाटरफॉल और वाटर ड्रॉप्स और रेन, ठीक। तो ये आपकी दो कंडीशंस है, अगर ये दो कंडीशंस हो रही हैं तो इसका मतलब आपको रेनबो वाला पैटर्न देखने को मिल सकता है। क्या सभी को चीज़ क्लियर है? देखो गाइज इसमें डायग्राम बनाने को नहीं बोला, सिर्फ कंडीशन पूछी है, डायग्राम भी आपको बनाना आना चाहिए। मैंने नॉर्मल लेक्चर्स में और oneshot में भी बहुत अच्छे से आपको चीज़ क्लियर करवाई थी कि आपका डायग्राम ही बनाना आना चाहिए आपको। पहला चैप्टर और दूसरा चैप्टर में डायग्राम्स की बहुत इंपॉर्टेंस है गाइज, ठीक है, बिल्कुल सही खतरी। चलिए, तो आई होप आपका ये वाला कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होगा होगा। अब आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 36, 5 मार्क्स का क्वेश्चन है, बट बहुत इजी तरीके से आप इसको डन कर लोगे अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है। क्या बोला गया है, इन अ हॉर्स शू मैग्नेट, ये क्या है आपकी, ये आपकी एक हॉर्स शू मैग्नेट है, आप देख सकते हो ये, ये क्या है आपकी हॉर्स शू मैग्नेट है। इसमें ये नॉर्थ पोल है, ये आपका साउथ पोल है, ये नॉर्थ पोल है और ये आपका साउथ पोल है, ठीक है। ये कुछ इस तरीके से ऐसे ऐसे करके बना रखी है और इसके बीच में आपका एक कंडक्टर रखा हुआ है, ठीक, जैसे कि आप देख सकते हो, ठीक। In a horseshoe magnet a current carrying conductor, और इसमें करंट भी फ्लो हो रहा है, is placed perpendicular to the magnet field. देखो क्या बोला गया, अगर यहाँ पे देखो आप देख सकते नॉर्थ ये रहा, तो दूसरे कलर से देख लेते हैं, देखो नॉर्थ ये रहा, साउथ ये रहा। मैग्नेटिक फील्ड कैसे जाता है भाई? नॉर्थ टू साउथ जाता है, इनसाइड नहीं आउटसाइड अगर बात करें तो नॉर्थ टू साउथ ऐसे जाएगा। मान के चलो ये इसकी मैग्नेटिक फील्ड हो गया, तो बी की डायरेक्शन आपको मिल गई, ये मिल गई, ठीक है। उसके बाद इसमें कंडक्टर इस तरीके से रखा गया कि जो करंट इसमें फ्लो हो रहा है वो उसके परपेंडिकुलर होना चाहिए। तो मतलब भाई मान के चलो करंट आपका कंडक्टर ऐसे है, ठीक, और ये आपका करंट है आई, और आई स्केलर होता है, इसमें आप वेक्टर नहीं लगाओगे, ठीक है। तो आपको पता लग गया कि भाई मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन ये है, करंट की डायरेक्शन ये है, और ये दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, मतलब भाई थीटा यहाँ पे 90 डिग्री है, ठीक है। तो ये कंडीशन यहाँ पे दी गई है। The conductor is displaced upward, what will happen to the displacement of the conductor? क्या हुआ कि ऐसा करने के बाद जब इसमें करंट फ्लो हुआ तो आपका जो कंडक्टर है ये ऊपर को मूव करने लगा। नॉर्मल लेक्चर में इस बारे में हमने बहुत अच्छे से बात की थी कि कोई करंट कैरिंग कंडक्टर है, उसके आसपास मैग्नेटिक फील्ड है, तो आपका जो वायर होगा वो फ्लक्चुएट करेगा, ठीक है। और करंट की डायरेक्शन चेंज करोगे तो उसका जो फ्लक्चुएशन अगर वो इधर हो रहा है तो फिर वो इधर होने लगेगा, ठीक। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हो कंडक्टर इज डिस्प्लेस अपवर्ड, इस केस में जो कंडक्टर है वो ऊपर की तरफ डिस्प्लेस हो रहा है, किधर? ऊपर की तरफ, ऐसे ऐसे रखा हुआ है, ठीक है। जैसे इसमें करंट फ्लो हो तो ये ऐसे ऐसे ऊपर की तरफ जा रहा है, समझे मेरी बात को, अपवर्ड डिस्प्लेस कर रहा है। तो इसमें इन्होंने आगे क्या पूछा है, what will happen to the displacement of the conductor. Conductor के डिस्प्लेसमेंट पे क्या फर्क पड़ेगा, मतलब डिस्प्लेसमेंट का मतलब यहाँ पे यह है कि, कि ये कितना डिस्प्लेस करेगा। भाई अगर कम करंट है, कम मैग्नेटिक फील्ड है तो कम ही डिस्प्लेस करेगा, लेकिन अगर आप मैग्नेटिक फील्ड या करंट की पावर बढ़ा देते हो तो ये भी ज़्यादा फ्लक्चुएट करेगा, ज़्यादा डिस्प्लेस करेगा। तो पहले क्या पूछ रहा है, current in the conductor is increased. पहला केस क्या है कि करंट आपने बढ़ा दिया, करंट इंक्रीज कर दिया। तो गाइस करंट इंक्रीज कर दिया तो नॉर्मल लेक्चर में हमने एक बात की थी कि आपको एक फॉर्मूला बताया था मैंने, फोर्स, कौन सा फोर्स जो मैग्नेटिक फील्ड इस कंडक्टर पे लगाएगा, वो फोर्स किस किस पे डिपेंड करता है, वो इसके magnetic field, current I, length of the conductor और sine theta, B I L sine theta, जो एंगल बन रहा है किस किस के बीच में, आपके करंट और मैग्नेटिक फील्ड के बीच में जो एंगल बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अगर हमने करंट इंक्रीज कर दिया तो हम बहुत अच्छे से कह सकते हैं करंट इंक्रीज तो बच्चा आपका जो फोर्स है, फोर्स भी इंक्रीज करेगा, है ना। अगर आप करंट इंक्रीज कर रहे हो तो आपका जो फोर्स है वो भी इंक्रीज करेगा, क्योंकि directly proportional to each other. अब क्या बोल रहा है सेकंड केस में, लेकिन ये पूछ रहा है displacement, what will happen to the displacement. तो आपको हिसाब सी बात है ज्यादा फोर्स होगा तो ज्यादा डिस्प्लेसमेंट होगा। So displacement, displacement will increase. Displacement क्या होगा, बढ़ेगा। आई बात समझ में? क्या फर्स्ट पार्ट डन है, क्लियर है? चलिए अच्छी बात है। तो जितने भी बच्चे सुन रहे हैं भाई, एज I can see तेईस चौबीस बच्चे हैं सुन रहे हो, तो क्या सिर्फ दो ही बच्चों ने ठेका उठा रखा है भाई कमेंट करने का? बच्चा लोग आप भी कमेंट करो यार, इंटरेक्शन करो। इंटरेक्शन नहीं करोगे तो क्या होगा, क्या होगा बताओ, आपके डाउट्स रह जाएंगे माइंड में। ठीक, अगर डाउट है तो आप कर सकते हैं कमेंट, ठीक है, बिना किसी झिझके पूछ सकते हो, कोई कन्फ्यूजन कोई डाउट आ रहा हो। चलिए, तो यहाँ पे मैं देख सकता हूँ एज I can see भाई अंजलि खत्री और शिखर शिखा, ठीक है, और हर्ष राणा, यही बच्चे हैं जिनके थोड़े कुछ कमेंट हैं, और संतोष ने भी भाई। चलो बहुत बढ़िया, अगर सभी को अच्छे से क्लियर है तो हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हम देख सकते हैं सेकंड पार्ट में बोला है a horseshoe magnet is replaced by another stronger horseshoe magnet. Stronger horseshoe magnet का मतलब कि अब अगर आप इसको हटा के कोई अनदर वो लाते हो, होर्सशू मैग्नेट लाते हो जिसका मैग्नेटिक फील्ड इससे ज़्यादा बड़ा है, तो मतलब मैग्नेटिक फील्ड बढ़ गया, मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीजेस। तो अगर मैग्नेटिक फील्ड बढ़ गया गाइस, यानी बी आपने बढ़ा दिया, तो बहुत अच्छी से आपको समझ में आ जाएगा that force is also increases, force भी आपका बढ़ेगा, फोर्स बढ़ेगा तो डिस्प्लेसमेंट भी बढ़ेगा, डिस्प्लेसमेंट will increase. आई बात समझ में? ठीक। अब इसके थर्ड पार्ट में बोल रहा था length of the conductor is increase, भाई लेंथ भी बढ़ा दो, यहां से देखने को मिल रहा है, तो थर्ड पार्ट से भी आप क्या बोल दोगे, that third part में भी आप बोल दोगे भाई लेंथ अगर इंक्रीज हुई तो साफ सी बात है फोर्स भी आपका इंक्रीज होगा, then displacement will also increase. ठीक है, चलिए I hope आपको चीज क्लियर है। अब आते हैं पीछे, बी पार्ट में बोला है, बी पार्ट में बोला है which device can be used to maintain the potential difference between the two ends of the conductor। बताओ भाई कौन सा डिवाइस यूज करते हैं हम दो एंड्स में पोटेंशियल डिफरेंस मेंटेन रखने के लिए। Explain the process by which this device does so, उस प्रोसेस को भी एक्सप्लेन करो जिसके वजह से ये डिवाइस ऐसा कर पा रहा है। तो ये आपका ए पार्ट था, ठीक है, और ये आपका ए पार्ट का ही था। अब हम चलते हैं बी पार्ट पे। बी पार्ट में क्या बोला है इसने भाई, बी पार्ट में बोला है कौन सा ऐसा डिवाइस है, तो बच्चा याद करो बहुत अच्छे से, वो डिवाइस का नाम है बैटरी और सेल। बैटरी और सेल की हेल्प से आप क्या कर पाते हो, बैटरी और सेल के हेल्प से ही आप पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट कर पाते हो। इसका ये एंड मान के चलो नेगेटिव है, ये पोटेंशियल है, ये आपका बैटरी या सेल, सेल और बैटरी।
ठीक है, अब इसके अंदर हुई हुई केमिकल रिएक्शन के वजह से ही क्या होता है, इसके अंदर एक पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो जाता है। ठीक है, चाहे भले ये आउट ऑफ सर्किट हो, मतलब सेल और battery used to maintain potential difference between two end, between two ends. चलिए ये तो आपको चीज समझ में आ गई। ठीक है, with the help of chemical reaction, chemical reaction की हेल्प से, with the help of chemical reaction battery और सेल या सेल और battery maintain the potential difference between two ends. ठीक, तो एक आप क्या कराते हो, केमिकल रिएक्शन ही कराते हो। ठीक है, जब आप क्या करते हो गाइस, ये सेल और बैटरी आपने सर्किट में नहीं लगाई, तब भी यहाँ पे क्या होता है भाई, इसको बोलते हैं लो पोटेंशियल रीजन। ये कौन सा रीजन है, ये आपका लो पोटेंशियल रीजन। मैंने बहुत अच्छे से आपको डिस्कस करा था इस बात को, लो पोटेंशियल रीजन है। ये क्या है आपका भाई, ये आपका हाई पोटेंशियल रीजन है। ठीक है, तो ये आपका क्या करता है भाई, पोटेंशियल डिफरेंस मेंटेन करके रखता है। जैसे ही आप इसको सर्किट में लगाते हो, जहां भी लगाते हो, मान के चलो आपने यहाँ पे एक वायर लगाया, तो इस वायर के अक्रॉस भी आपका जो रीजन होगा वो लोअर पोटेंशियल रीजन होगा। यहाँ आपने एक वायर लगाया, इस वायर के आसपास जो आपका रीजन है वो हाई पोटेंशियल रीजन है। आई बात समझ में? चलिए भाई, गौरव यादव अंजलि को तो हाई हेलो कर रहा है, हमें भी कर ले भाई, ठीक है, और पढ़ाई पे ध्यान दे ले, अच्छी बात होगी। दूसरों को डिस्टर्ब और करते रहो यार, अच्छी बात नहीं है ना। हेलो टेक्नो गेमर्स भाई, कुछ सीख इससे, संस्कार सीख, पहले टीचर को हाई हेलो बोलना होता है, ठीक है। चलेगा इस तो अच्छे से आपने चीज़ क्लियर कर दी। नवनीत बच्चा, अगर नवनीत आपने सब्सक्राइब करके रखा है तो क्लास ट्वेल्थ का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। आज क्लास टेंथ की क्लास चल रही है, ठीक है। ठीक है, तो हमने बहुत अच्छे से इन चीज़ों को देख लिया, आपको मैंने अच्छे से कॉन्सेप्ट समझा दिया, ठीक है। ये आपका बी पार्ट था इसका। अब आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन की। ये आपका फिजिक्स का सेक्शन ई में है, ठीक है, और ये लास्ट क्वेश्चन है गाइस, इसके बाद फिजिक्स का पार्ट खत्म हो जाएगा। चार मार्क्स में क्वेश्चन है, चार मार्क्स कैसे लाने हैं इस क्वेश्चन को देख लो। मैं अगर किसी को लगता है कि भाई इसकी फिजिक्स बहुत स्ट्रांग है तो बच्चा फटाक से कैलकुलेट करके मुझे आंसर दे दो। अगर कोई इसको कर पाता है भाई तो मैं मान जाऊंगा कि भाई इसको इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर बहुत अच्छे से आ गया है समझ में।
नहीं कर पा रहे हो तो मेरी बात सुनो अच्छे से। क्वेश्चन क्या है, Reha connected two or more resistance, Rehan ने दो और दो से ज्यादा रेजिस्टेंस को इस तरीके से कनेक्ट करा that the same potential difference gets applied to each of them. मतलब सेम पोटेंशियल डिफरेंस, अगर आपको कभी भी ये सुनने में आ रहा है कि कुछ ऐसे रेजिस्टर्स हैं या कुछ ऐसे मटेरियल है जिनके सभी के एंड्स एक जगह जुड़े हुए हैं, मतलब क्या भाई, मतलब ये है कि आपने एक वायर लिया ऐसे, दूसरा वायर लिया एक ऐसे, तीसरा वायर लिया एक ऐसे, इन तीनों वायर्स में आप सेम पोटेंशियल डिफरेंस कैसे क्रिएट कर सकते हो, इनको पैरेलल कॉम्बिनेशन करके। तो लिख रहा है this kind of connection is said to be parallel when she join two or more resistance in parallel to one another, then the same current gets additional paths to flow and the overall resistance decreases. ये बात तो हमें पता है कि अगर आप पैरेलल में लगा देते हो तो इनमें से करंट बढ़ जाएगा और सेम ही इन तीनों में पोटेंशियल डिफरेंस होगा, ठीक है, आई बात समझ में। और आपका रेजिस्टेंस, जो इफेक्टिव रेजिस्टेंस है वो घट जाएगा क्योंकि हम इनको पैरेलली में देखते हैं। फॉर्मूला आपको पता है भाई अच्छे से, ठीक है। उसके बाद इन्होंने बोला ए पार्ट में क्या करना है आपको, as shown three resistors are connected. जैसा कि आप देख सकते हो तीन रेजिस्टर यहाँ पे कनेक्टेड है। Calculate the equivalent resistance between point A और बी। ए और बी के बीच में कितना इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है भाई, हम यहाँ देख सकते हैं कि अगर हम यहाँ से करंट डिवाइड कर ला रहे हैं तो वो तीन हिस्सों में टूट जाएगा, इधर इधर और इधर। तो जैसे ही आपको दिख रहा है कि करंट जहां पे तीन हिस्सों में बटे, तो बच्चा फटाक से समझ जाओ कि वो आपका पैरेलल कॉम्बिनेशन है। ठीक, कैसा कॉम्बिनेशन है, पैरेलल कॉम्बिनेशन है। तो आप मान के चलो सिक्स ओम का रेजिस्टेंस ये था, थ्री ओम का ये है और वन ओम का ये है। ये तीनों कैसे हैं, पैरेलल में कनेक्टेड हैं। तो ये पहला पार्ट तो आपको बहुत ईजी दिख रहा है, ठीक है। आप इसका इफेक्टिव रेजिस्टेंस निकाल दोगे फटाक से, कैसे, वन अपॉन आर पी करके, जिसमें से पहले वाला है वन अपॉन सिक्स, दूसरे वाला है वन अपॉन थ्री और लास्ट है वन अपॉन वन। इसका आप एलसीएम लोगे सिक्स आएगा, तो यहाँ आएगा वन, यहाँ आएगा थ्री टू जा और यहाँ आएगा सिक्स वन जा सिक्स। तो यहाँ पे आपको छः और दो आठ और एक नौ, नौ नौ बाई सिक्स, ठीक है। इसको आप उल्टा कर दोगे तो आर पी आपको क्या मिल जाएगा, six by nine, three three जा थ्री टू जा, तो आपको मिला टू बाई थ्री ओम। तो ये आपको मिल गया रेजिस्टेंस, इफेक्टिव रेजिस्टेंस पहले पार्ट का। ये कौन सा है आपका ए पार्ट है, ठीक है। क्वेश्चन आया समझ में यहाँ तक कोई चीज? गुड इवनिंग यतेंद्र। चलिए बच्चा, अगर प्लेटफॉर्म पे नए हो तो बच्चा क्या करना है आपको, अच्छे से पूरा वीडियो देख लेना है, समझ लेना है और चैनल पे जाके देख लेना है कि भाई पढ़ाई कैसी कराई गई है। सब्सक्राइब कर देना गाइस ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलता रहे। और प्यार अगर हमसे हो रहा हो थोड़ा बहुत भी तो बच्चा लाइक जरूर कर देना वीडियो को, ठीक है। तो आगे हम बात करते हैं बी पार्ट की।
बी पार्ट बहुत मेन है, लेट्स सी कि बी पार्ट को कौन डन करता है। मैं आपको समझा देता हूं। बी पार्ट में बोला है when a 12 मीटर वायर, अगर 12 मीटर लंबा तार लोगे, is divided into 3 equal pieces, उसको तीन हिस्सों में, बराबर हिस्सों में काट दोगे, and its end are then twisted together, देखो और उसके जो एंड्स हैं उसको ट्विस्ट करके एक लगा दोगे, ट्विस्ट कर दोगे सभी एंड्स को एक साथ, find the resultant equivalent resistance. आई बात समझ में? ठीक है। बी में दो ऑप्शन है कि पहले वाला करो या बाद वाला करो। बाद वाले में बोला इफ थ्री रेजिस्टेंस 3, 7 और 9 are connected in parallel then what will be the equivalent resistance. ज्यादा अगर बच्चे तीसरे इस वाले पार्ट को करना चाहेंगे, क्यों? क्योंकि सर इजी है, पहले वाले में सर घूम रहा है, बट बच्चा मान लो एग्जाम में आ गया और ऑप्शन ना दिया तब क्या करोगे? तो दोनों पार्ट में आपको करा देता हूँ, ठीक है। अगर कोई बच्चा मेरे से पहले कर देता है भाई ये तो अच्छी बात है, मज़ा आ जाएगा। ओके गरिमा, अच्छा आप हो, ठीक है गरिमा भाई, पहले का तो दे दिया जवाब, दूसरे पार्ट का दो ना बी का, मज़ा तो तब आए। दूसरे पार्ट में क्या बोला गया है सुनो बहुत अच्छे से, कि आपका 12 मीटर का तार है, मान के चलो कि ये मेरा वो तार है, अरे तार तो तारू बन गया, ये तार है भाई। अब इस तार को तीन बराबर हिस्सों में आपने तोड़ दिया, एक हिस्सा ये हो गया, दूसरा हिस्सा ये हो गया और तीसरा हिस्सा ये हो गया। तीनों कैसे हैं? इक्वल पार्ट है, समझे मेरी बात को। एक हिस्सा ये, दूसरा हिस्सा ये और तीसरा हिस्सा ये। अच्छा बराबर नहीं लग रहा तो बराबर मार देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और तीसरा हिस्सा ये, तीन हिस्सों में तोड़ दिया इसको। ये पूरा जो आपका वायर है वो 12 मीटर लंबा था। अगर 12 मीटर लंबा है तो एक हिस्सा कितने का हो भाई? 4 मीटर का ये हो गया यहां से यहां तक, ठीक है, 4 मीटर का ये हो गया यहां से यहां तक, और 4 ही मीटर का ये हो गया यहां से यहां तक, और ये तीनों इक्वल पार्ट्स हैं। उसके बाद क्या करा, इनको ट्विस्टेड टुगेदर। देखो आगे क्या लिखा हुआ है, and its end are then twisted together. इन इसके तीनों के क्या करा है, and its end are then twisted together. भाई इसका जो एंड है, मान के चलो कि ये वाला एंड और ये वाला एंड ट्विस्ट करके, मतलब ऐसे ऐसे घुमा के ऐसे लगा दिया। तो गाइस इस तरह के कॉम्बिनेशन को समझ जाना कि भाई वो पैरेलल कनेक्टेड करने को कह रहा है। ये कैसे कनेक्ट करने को कह रहा है? पैरेलल कनेक्ट करने को कह रहा है। ये तीनों कनेक्ट कैसे हैं? पैरेलली कनेक्टेड है। आई बात समझ में? ये तीनों पैरेलल कनेक्टेड है। चलिए ये तो आपको समझ में आ गया कि 4 मीटर का ये है, 4 मीटर का ये है और 4 मीटर का ये, आपने इनको पैरेलल कनेक्ट कर दिया, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि यार इसमें रेजिस्टेंस नहीं दिया। क्या नहीं दिया इसमें? Find the resultant equivalent resistance. भाई रेजिस्टेंस दिया ही नहीं है तो कैसे कैलकुलेट करोगे? तो मेरी बात सुनो, हम क्या मान के चलेंगे, लेट, यहाँ पे एक आपको अजम्पशन लेनी होगी, let 12 metre wire have 12 ohm resistance, ठीक है, कि 12 मीटर के तार के पास जो रेजिस्टेंस है वो 12 मीटर है। देन ईच पीस, तो एक पीस के अंदर कितना होगा, then each piece have तो एक पीस के पास कितना रेजिस्टेंस होगा? तो बच्चा एक पीस के पास हो जाएगा ट्वेल्व बाय थ्री और आंसर आ जाएगा फोर ओम। यानी इसके पास भी चार ओम का रेजिस्टेंस, इसके पास भी चार ओम का रेजिस्टेंस, इसके पास भी सर हटो हटो, अब तो हम कर लेंगे, हाँ तो कर ही लोगे, मेन कॉन्सेप्ट था तो मैंने बता दिया आपको। अब क्या बचा है इसमें, ठीक है, अब तो फॉर्मूला लगाओगे आंसर आ जाएगा फटाक से। बताओ समझ में आया भाई? देखो जो बच्चा एंड तक टिका रहेगा उसी के सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, क्योंकि जो हैवी हैवी प्यारे प्यारे क्वेश्चन हैं वो आपके सेक्शन डी और सेक्शन ई में ही मिलने देखने को मिलते हैं, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा मार्क्स के होंगे तो ज़्यादा दिमाग खपाना पड़ेगा, सिंपल सी बात है। चलेगा, शो मी your response. अगर आया समझ में तो अच्छे से बता दो, थोड़े दिन का मैं पॉज लेके देख रहा हूँ, स्टिल आपको कितना टाइम दे रहा हूँ और बताओ, ठीक है। चलिए, तो I hope आप सभी को चीज़ समझ में आ गई। Show me your response guys, all of you please just show me your response. एक बार तो रिस्पॉन्स कर दो, ये सर समझ में आ गया। भाई कुछ बच्चे अगर शर्मा रहे हैं मैसेज करने में और उनको दिक्कत है समझने में, तो बच्चा कर दो रिस्पॉन्स, अभी भी टाइम है, ठीक है। अच्छे से आपने चीज़ समझ ली। अगर आप यहाँ फॉर्मूला लगाओगे तो आपको क्या मिलेगा, आपको ये मिलेगा one upon R P is equals to one upon four, one by four, one by four, यानी आपको मिला थ्री बाई फोर। यानी फाइनल अगर आप इसको रेसिप्रोकल करके लिखोगे तो लिखेगा फोर बाई थ्री ओम, ठीक है। चलिए, तो आपने बहुत अच्छे से कर लिया। अब इसमें और वाला ऑप्शन भी है भाई, और वाला भी देख लो आप, बहुत आराम से कर लोगे। बस तीन रेजिस्टेंस है, तीन को पैरेलल में, एक एक बटा तीन, एक बटा सात, एक बटा नौ। तो इसमें आप कैसे करोगे, बी पार्ट में वन अपॉन आर पी कैसे निकालोगे, one upon three plus one upon seven plus one upon nine, यही है ना, तीन सात और नौ, हाँ यही है, ठीक है। इसमें आप क्या करोगे, एलसीएम ले लोगे और इसका आंसर कर लोगे, सिंपल सी बात है। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गई। मैं यहाँ पे इसलिए छोड़ रहा हूँ बच्चा क्योंकि टाइम ज़्यादा हो रहा है, आप नॉर्मल कैलकुलेशन कर लोगे। कॉन्सेप्ट मैंने आपको समझा दिया, कोई कन्फ्यूजन कोई डाउट है तो बता सकते हैं। हाँ साइकेडेलिक डूम बहुत टिप्स हैं बच्चा, मैं अगर आप मेरे oneshot देखोगे तो टिप्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है। साइकेडेलिक डूम अच्छे से प्लेलिस्ट में जाओ और बहुत ही दस से पंद्रह मिनट में ही आपको पता लग जाएगा कि प्लेटफॉर्म जेन्युइन है, क्या चीज़ यहाँ पढ़ाई जाती है क्या नहीं। और प्लेलिस्ट में जाना गाइस, मैं आप सभी को सजेशन देता हूँ जो हमारे प्लेटफॉर्म पे नए हैं वो प्लेलिस्ट में जाएं, हर एक प्लेलिस्ट अलग है, ठीक है। और अगर अच्छे से और जुड़ना है तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है टेलीग्राम का, उसको ज्वाइन कर ले। वहाँ पे हर एक लेक्चर के बाद आपको नोट्स मिल जाते हैं, ये जो देख रहे हो इसका भी नोट्स आपको वहाँ प्रोवाइड हो जाएगा, ठीक है। चलिए अच्छी बात है, कर लिया तो गरिमा, ठीक। तो गाइज I hope आपको अच्छी चीज़ समझ में आ गई, ठीक। तो अब हम यहाँ देखते हैं, अब आपका क्वेश्चन है, तो दो क्वेश्चन बचे हुए हैं, दो क्वेश्चन है बायोलॉजी के, पाँच से सात मिनट में आपके ये क्वेश्चन भी खत्म हो जाएंगे। तो बच्चा अच्छे से इन क्वेश्चंस को करके जाना और आप देखेंगे कि आपका कॉन्फिडेंस इंप्रूव हो जाएगा, ठीक। चलेगा गाइस,
हाँ जी प्यारे बच्चों, समझ आ रहा है सब कुछ? अगर समझ में आ रहा है तो एक बार सेशन को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दें, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा थर्टी एट्थ क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन क्या पूछा है हमें कि नेहा विजिटेड मुगल गार्डन, ठीक है। मुगल गार्डन जिस जो कहीं गया है मुगल गार्डन कहाँ पे है मुझे बताएंगे बच्चे, ठीक है। Neha visit Mughal garden as show in the picture. Picture में यहाँ पे आपको मुगल गार्डन देखने को मिल रहा है। अरे ये तो शो ही नहीं हो रहा, ठीक है ना। यह पिक्चर में आपको मुगल गार्डन देखने को मिल रहा है। She felt so happy and amaze to see different type of flower. उसने वहाँ पे अलग अलग तरह के फ्लावर देखे, ठीक है, और बहुत खुश भी हुई वो उनको देख के। Having different colour and fragrance, अलग अलग कलर के थे और बहुत अच्छी अच्छी खुशबू दे रहे थे, ठीक है। She told her teacher, उसने अपने टीचर को कहा that flower beautify our environment and refresh our mood and we have should plant more and more flowering plant to enjoy this beauty. उसने अपने टीचर को बोला कि हमें और ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट लगाने चाहिए। हाँ जी बिल्कुल, उसने अपने टीचर को बोला कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्लांट लगाने चाहिए ताकि हमारा जो इन्वायरमेंट है वो रिफ्रेश रहे और हमारा मूड भी जो है वो बिल्कुल अच्छा रहे। उसके टीचर ने उसकी बात सुन के रिप्लाई क्या दिया, पहले स्टेटमेंट पढ़ लेनी है बच्चा, जल्दी जल्दी में आके आप लोग स्टेटमेंट नहीं पढ़ते हो तो उसके हाव भाव में आके ना आप ये चीज़ें गलत कर देते हो, ठीक। तो इसलिए पहले ये स्टेटमेंट पढ़ लेनी है हमें। गुड इवनिंग बेटा। देखो, हर टीचर टोल्ड हर, उसके टीचर ने उसको जवाब दिया that flowering plants are called as angiosperm. याद रखना है, जो जिन फ्लावर्स पे, जिन प्लांट्स पे फ्लावर आते हैं वो कौन से होते हैं हमारे एंजियोस्पर्म। आपने फ्लावरिंग उसमें देखा होगा, पढ़ा होगा, ठीक है। अब they are only not only beautify our surrounding but also form an important part of our ecosystem. हाँ, इकोसिस्टम लिखा है, ठीक है ना। ये इन्होंने बोला कि ये सिर्फ हमारे वातावरण को ही अच्छा नहीं करते बल्कि ये हमारे इकोसिस्टम का भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। अब आपको क्वेश्चन पूछा है, बिल्कुल सही, बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट बच्चे हैं। अब यहाँ पे आपको पहला क्वेश्चन क्या पूछा है, where is the male and female gamete formed in flowering plants. अब मुझे यहाँ पे आपको ये बताना है कि कहाँ पे मेल गैमेट्स होते हैं और कहाँ पे फीमेल गैमेट्स पाए जाते हैं। तो मुझे यहाँ पे बच्चे का, हाँ जी, कथरिया का रिप्लाई आया मुझे कि मेल गैमेट्स जो है वो एंथर में, बिल्कुल सही, एंथर में जो है वहाँ पे हमें मेल गैमेट्स देखने को मिलते हैं और फीमेल गैमेट्स कहाँ देखने को मिलेंगे, female gametes are found in male gametes.
मेल गैमेट्स कहाँ देखने को मिलेंगे हमें? एंथर में। एंथर क्या है? फी-, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, और female gametes found in ovary, ठीक है। ये क्या है? एक फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, और ये क्या है? मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, ठीक है। शॉर्ट फॉर्म में लिख रही हूं मैं यहाँ पे, ठीक। एक क्वेश्चन हो गया हमारा, है ना, फर्स्ट क्वेश्चन हो गया हमारा। यही चीज तो पूछी है उन्होंने। हाँ जी, टैको गेमर बिल्कुल सही। Which part of the flower become seed after fertilization? कौन सा फ्लावर का पार्ट है जो बाद में सीड बन जाता है, फर्टिलाइजेशन के बाद में जो क्या सीड बन जाएगा? तो क्या होता है कि आफ्टर फर्टिलाइजेशन, आफ्टर फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन के बाद क्या होता है कि जो हमारे ओव्यूल्स होते हैं ना, वो क्या बन जाते हैं? सीड बन जाते हैं, ठीक। और जो ओवरी की वॉल होती है वो हमारा फ्रूट बन जाता है, ठीक। तो जो आप लोग फ्रूट खाते हो ना, वो एक राइपेंड ओवरी है, ठीक है। पकी हुई ओवरी जो होती है वो क्यों बनती है? ताकि सीड अंदर बचा रहे, ठीक है। सीड के बचाव के लिए नेचर ने क्या किया है, बाहर उसकी कवरिंग जो है वो पक जाती है और मोटी हो जाती है, ठीक है। हाँ जी, तो क्या होता है यहाँ पे आफ्टर फर्टिलाइजेशन, अब फर्टिलाइजेशन के बाद क्या होता है कि जो हमारे ओव्यूल है बिकम सीड्स, ठीक है, सीड्स, और ओवरी वॉल जो है वो क्या बन जाएगी? फ्रूट, ठीक। हमारा सेकंड क्वेश्चन भी हो गया, यही चीज पूछी है इन्होंने, है ना, which part of the flower, तो वो कौन सा था हमारा? ओव्यूल। ओव्यूल जो है वो क्या होता है? फर्टिलाइजेशन के बाद हमारा सीड बन जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा इन्होंने, identify the part label as A B and C. हमें भाई यहाँ पे जो पार्ट दिए हुए हैं इनको आइडेंटिफाई करना है, पहचानना है। तो जब आपने, अ, प्लांट रिप्रोडक्शन पढ़ा होगा, ठीक है, तो वहाँ पे दिया है कि ये हमें एक फ्लावर देखने को मिल रहा है। तो ये वाला जो पार्ट है ना, ये पूरा, इसमें जो सबसे ऊपर वाला है इस तरह से होता है ये, ठीक है। इसको हम अलग करके अगर बनाए, ठीक है, तो पहली बात तो ये कि ये क्या है, मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, ठीक। इसमें कौन कौन से पार्ट है, ये जो सबसे ऊपर वाला है ना, जिसको इन्होंने ए बोला है, ये क्या है हमारा स्टिग्मा, ठीक। इसको क्या बोलेंगे हम, स्टिग्मा, ठीक। अब ये जो लंबी सी ट्यूब दिख रही है ना हमें स्टिग्मा के नीचे से, इसको हम क्या बोलेंगे, जिसको इन्होंने बी लिखा है, इसको बोलेंगे हम स्टाइल, ठीक है, ये हमारा है स्टाइल। और ये जो हमें सी दे रखा है इन्होंने, ये जो हमें वो दिख, दिख रहा है नीचे वाला सबसे लोअर वाला पार्ट, ये क्या हमारा ओवरी, ठीक है। और यही इसी की जब वॉल पक जाती हैं तो वो हमारी क्या बनाती हैं, फ्रूट्स, ठीक, समझ में आई बात, ठीक। अब जो हमारा स्टिग्मा है इसका क्या काम होता है कि ये जब पोलन ग्रेन रिप्रोडक्शन जब होती है, ठीक है, जब पोलन ग्रेन उड़ के आएंगे, ठीक है, किसी भी तब बहुत सारे सोर्सेज के थ्रू पॉलिनेशन होती है, ठीक है, विंड के थ्रू होती है, एनिमल्स के थ्रू होती है, ठीक है, वाटर के थ्रू होती है, जिस भी तरह से अगर पोलन ग्रेन इसके पास आते हैं, ठीक, यहाँ पे पोलन ग्रेन क्या करेंगे, रुकेंगे, ठीक है, इस जगह पे पोलन ग्रेन रुकेंगे, ठीक है। अगर ये कंपैटिबल हुए, अगर मान लो रोज का, रोज में फर्टिलाइजेशन हो रही है, ठीक है, तो अगर पोलन ग्रेन जो होंगे वो रोज के ही होंगे, तब ये इसको अलाउ करेगा और क्या करेगा, नीचे उसको उन पोलन ग्रेन्स को नीचे जाने देगा, ठीक है। पोलन ग्रेन किसका, स्टिग्मा का हमारा ये काम है। बट अगर ये कंपैटिबल नहीं हुआ, अगर मान लो वो सनफ्लावर के बीज उड़ के आगे बैठ गए इस पे, तो वो क्या ओपन होगा, बिल्कुल भी नहीं होगा। वहां पे क्या होगा, इसकी बॉल जो है वो इसको एक्सेप्ट ही नहीं करेंगी, ठीक। फिर उसके बाद जो हमारा स्टाइल है, स्टाइल का क्या काम है कि ये कंडक्ट करता है किसको, एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है और ये किसको कंडक्ट करता है, हमारे स्टिग्मा और ओवरी के साथ उसको कंडक्ट करता है, जिसके थ्रू क्या होते हैं हमारे जो पोलन ग्रेन है वो मूव करते हैं कहाँ की ओर, हमारे, हाँ जी बिल्कुल कटरिया ने बिल्कुल सही बताया, ओवरी तक ये मूव करते हैं। और यहाँ पे आपको डॉटेड सा स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है, ये हमारे क्या हैं, ओव्यूल्स हैं, ठीक है। अब हमारा इसमें आपको एक और क्वेश्चन पूछा है इन्होंने, in which of the following category would you classify hibiscus flower, explain, give and one example of unisexual flower, explain sterile flowers. अब आपको बताना है कि हम जो है हमारा जो हिबिस्कस फ्लावर है जिसको चाइना रोज बोलते हैं, आप सभी ने देखा होगा, आपके घरों में भी होगा, तो इसको हम कौन सी कैटेगरी में रखेंगे, एक बात। और दूसरी बात यह है कि यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स कौन से होते हैं और स्टराइल फ्लावर्स कौन से होते हैं। तो जो हमारा हिबिस्कस है ना बेटा, ये क्या हमारा बाइसेक्सुअल है, ठीक, पहली बात बाइसेक्सुअल है, ठीक है, मतलब both male and female reproductive organs are present, organs are present. इसमें क्या होगा, दोनों मेल्स और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जो होंगे इसमें प्रेजेंट होंगे। कैसे होंगे, देखो कुछ इस तरह से हमारा ये मान लो फूल है, ठीक।
ये हमारा फ्लावर है, ठीक। यहाँ पे हमने देखा, मैंने आपको बता दिया कि ये जो स्टिग्मा है ये क्या है, फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, और इसके नीचे जो आ रहा है ये हमारा स्टाइल है, और यहाँ पे हमने बना दिया ओवरी, ठीक। इस तरह से ही होता है फ्लावर। अब आपने कभी फूल को हाथ में लेके देखा होगा और क्लोज से क्लोज से देखा होगा तो उसके साइड में कुछ इस तरह से भी होते हैं, होते हैं ना, जिन्होंने देखा वो हैंड रेज करें जल्दी से, ठीक। इस तरह से होता है कुछ फ्लावर्स का पार्ट अगर आपने पास से देखा होगा, ठीक। तो अब देखो इसमें जो ये वाला पार्ट है ना, ये तो हो गया हमारा स्टिग्मा, ठीक, ये आ गया हमारा स्टाइल, और ये आ गई हमारी ओवरी, ठीक है। और ये क्या हमारा फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, जिसको हम क्या बोलेंगे, पिस्टल, ठीक है, क्या बोलेंगे इसको हम, पिस्टल, ठीक। Then उसके बाद ये जो दिख रहा है ना हमें साइड में जो इस तरह से होंगे, ये हमारा एंथर, और ये जो स्टॉक से दिख रही है ना इसको बोलते हैं हम फिलामेंट, फिलामेंट। और इसको हम एक साथ क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे हम इसको एक साथ, यस आई सी, हाँ जी बिल्कुल, ये सबने देखा होता है बेटा, बहुत कॉमन है ये। इसको हम एक साथ बोलेंगे स्टेमन, ठीक है, इनको हम एक साथ बोलते हैं, ये है हमारा स्टेमन। तो इस तरह से क्या है, ये हमारा जो हिबिस्कस होगा, हिबिस्कस को अगर आप हाथ में देखोगे तो, हाथ में लेके देखोगे तो उसमें कुछ इस तरह सा स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा आपको, ठीक है। तो ये क्या होता है हमारा बाइसेक्सुअल, मतलब इसमें मेल और फीमेल दोनों ही रिप्रोडक्टिव ऑर्गन हमें देखने को मिलेंगे। Then उसके बाद और क्या पूछा क्वेश्चन में, क्वेश्चन भूल गया हम, हाँ, explain give one example of unisexual flower. हमें कोई एक एग्जाम्पल देनी है यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स की, ठीक। यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स कौन से हो गए, जिनमें सिर्फ एक ही रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होगा, आइदर मेल और फीमेल, ठीक, आइदर मेल और फीमेल। तो इसकी एग्जाम्पल क्या है, यूनिसेक्सुअल में क्या होगा, आइदर मेल और फीमेल, ठीक। तो इसकी एग्जाम्पल अगर मैं आपको बता दूं तो इसमें हमें एक एग्जाम्पल देनी है, तो वाटरमेलन सबने खाया है ना, तरबूज सबने खाया है ना, तो वाटरमेलन इसकी एग्जाम्पल है। या पपाया भी सबने खाया है, ठीक है, पाइन देखा होगा सबने, ठीक है, अगर पहाड़ों में चले जाओ तो हमें पाइन्स देखने को मिलते हैं, ठीक है, तो वो भी क्या है, यूनिसेक्सुअल, ठीक है। तो ये हमारी किसकी एग्जाम्पल है, यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स की एग्जाम्पल है। अगर हम बात करें और क्या पूछा है इन्होंने क्वेश्चन में हमें, हम्म यूनिसेक्सुअल फ्लावर। अब हमें क्या करनी है, एक्सप्लेन स्टराइल फ्लावर्स। तो बेटा स्टराइल फ्लावर्स कौन से होते हैं, नॉन फंक्शनिंग फ्लावर्स, मतलब उनमें ना मेल ऑर्गन होगा और ना ही फीमेल ऑर्गन होगा।
ठीक है। स्टेराइल ऑर्गन्स कौन, स्टेराइल फ्लावर्स कौन से होंगे? जिसमें both male and female reproductive organs, reproductive organs are absent, ठीक है, या फिर उनको हम क्या बोलते हैं, नॉन फंक्शनल फ्लावर्स, ठीक है, नॉन फंक्शनल फ्लावर, ठीक। समझ में आ गई बात? इतनी सी बात उन्होंने पूछी है, ठीक। कहाँ आ गए हम, क्वेश्चन कहाँ है? यहाँ यही चीज इन्होंने पूछी। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? इस क्वेश्चन में तो इतना ही इन्होंने पूछा है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? ऑन अ साइट विजिट, हाँ जी, on a site visit Raj saw the poor condition of river due to plastic pollution and overuse of pesticide. Pesticide सब जानते हैं, ठीक है, and fertilizers as show in the picture. इस पिक्चर में आपको देखने को मिल रहा है ओवर यूज हो रहा है प्लास्टिक का, ठीक है, हमारे नाले वगैरह बंद हो गए हैं, किसकी वजह से? पेस्टिसाइड, प्लास्टिक के यूज से और फर्टिलाइजर, ठीक है। गिव जो हमें नीचे दिया है, India is facing the problem of contamination of water, overuse of resources and plastic pollution. Nowadays a campaign has also started to avoid single use plastic, ठीक, ये आप सभी ने सुना होगा। Effort such a such be made to develop environment friendly substitute and effective method of safe plastic disposal in agriculture practice. Also, there is excessive use of pesticide and fertilizers. These pesticides are absorbed by plant from the soil and from the water bodies. These pesticides are broken up by the aquatic animal and plant, which severely affect them. These chemicals get accumulated in the body of plant, animal and even human being. बहुत बड़ी कहानी लिख दी है, पर आपके लिए पढ़ दी मैंने, ठीक। चलो, तो क्या बोल रहा है ये कि बात यहाँ पे ओवरऑल किसकी हो रही है कि ये जो पेस्टिसाइड, फर्टिलाइजर और जो प्लास्टिक बैग यूज करते हैं, ठीक है, उसका क्या इफेक्ट पड़ रहा है हमारे इन्वायरमेंट से। तो हम क्या समझे इस क्वेश्चन से कि ये क्वेश्चन है हमारा इन्वायरमेंट के चैप्टर से ये हमारा क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसमें क्वेश्चन क्या क्या दिए हैं इन्होंने। If a river is found to be contaminated with coliform bacteria, mixing of which pollutant in water is responsible for this? तो भाई इससे हमें कॉलीफॉर्म, पहले तो कॉलीफॉर्म बैक्टीरिया जो है ना ये कहाँ होता है, आप लोगों ने सुना होगा कि ह्यूमन बॉडी में क्या होता है, बहुत सारे बैक्टीरियाज होते हैं, ठीक। पढ़ा आप सभी ने कि हमारा जो लार्ज इंटेस्टाइन है इसमें बहुत सारे बैक्टीरियाज हमें देखने को मिलते हैं, ठीक। तो ह्यूमन फीकल मैटर जो है ना, ह्यूमन फीकल मैटर जो है इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस, ठीक है। पहले क्वेश्चन का तो यही आंसर होगा। क्यों? क्योंकि जो कॉलीफॉर्म बैक्टीरिया है ना हमारा, कहाँ पे देखने को मिलता है हमें? हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में, ठीक है। स्मॉल इंटेस्टाइन में हमें हमारा ये बैक्टीरिया देखने को मिलता है, ठीक है, वहां पे ये हमारा बैक्टीरिया होता है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा हमें? In compare in comparison to biopesticide, chemical pesticides are more dangerous, why? हमें बताना है कि जो बायोपेस्टिसाइड्स हैं उनके कंपैरिजन में जो केमिकल पेस्टिसाइड्स हैं, पेस्टिसाइड्स क्या होते हैं? जो हम पेस्ट को मारने के लिए केमिकल्स यूज़ करते हैं, ठीक है, तो उनको वो क्या है, हार्मफुल है। और क्यों है हार्मफुल? देखो, आपने अगर कोई केमिकल अपनी खेती में डाला, ठीक है, पेस्ट को मारने के लिए कोई भी केमिकल आपने अगर अपने खेतों में डाला, तो वो ना सिर्फ उस कीड़े को मारेगा, उसके साथ साथ जो और भी चीज़ें होंगी ना उनको भी वो किल कर देगा, ठीक है। तो पहला चीज़ तो यही बनती है कि जो केमिकल पेस्टिसाइड्स होते हैं वो नॉन स्पेसिफाइड होते हैं, या फिर तुम ऐसे भी बोल सकते हो नॉन टारगेट होते हैं, मतलब वो सिर्फ अपने एक टारगेट को नहीं, उसके साथ साथ और भी चीज़ों को किल कर देते हैं, ठीक है। अगर तुम कोई केमिकल डालने जा रहे हो, ठीक है, खेतों में आपने अगर कोई किसान घर के बच्चे हैं तो उन्होंने देखा होगा अपने दादाजी पापा को ये सब करते हुए, है ना, तो वो अपने पूरे हाथ वगैरह कवर कर लेते हैं, पूरा एक शीट पहन के जाते हैं। अदरवाइज वो अगर ऐसे जाएँ जो हमारे क्या है स्ट्रॉन्ग केमिकल्स हैं, वो उनके अगर बॉडी को लग जाएं तो वो उनको बहुत सारी क्या है बीमारियां भी कर सकते हैं, ठीक है, या उनको भी हार्म कर सकते हैं वो, है ना। पीवाईक्यू भी करवाएंगे बेटा, पहले आप ये तो कर लो, ठीक। तो अब क्या है, पहली कंडीशन क्या बताई हमने कि जो हमारे केमिकल पेस्टिसाइड्स हैं वो तो नॉन स्पेसिफिक होते हैं, मतलब वो किसी भी स्पेसिफिक चीज़ के लिए आपने, चलो ठीक है कोई कीड़ा है उसको मारने के लिए आपने लगाया, लेकिन वो सिर्फ उस कीड़े को ही नहीं मारेगा, उसके साथ साथ बाकी जो आएंगे ना उसके पास उनको भी वो मार देगा, ठीक। तो पहली कंडीशन क्या है, chemical pesticides are chemical pesticides और नॉन स्पेसिफिक, या फिर बोल सकते हो नॉन टारगेट, ठीक है, मतलब ये सिर्फ अपने टारगेट को ही नहीं मारेंगे, उसके साथ साथ बाकी चीज़ों को भी किल कर देंगे। उसके साथ इसका दूसरी क्या चीज़ है कि यार ये बहुत एक्सपेंसिव होते हैं, है ना, बहुत महंगे महंगे केमिकल्स आते हैं ना, तो दूसरी चीज़ ये भी हो सकती है मोर एक्सपेंसिव।
ठीक है, मोर एक्सपेंसिव। तो इसी वजह से क्या है हमारे, हमें ज़्यादा प्रेफर क्या करने चाहिए, बायोपेस्टिसाइड्स, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है, What is the term used for accumulation of bio non-biodegradable pesticide in the food chain in increasing amount at each higher trophic level and explain. देखो इसमें डेफिनेशन दे रखी है और आपको उस टर्म का नाम देना है, ठीक, सिंपल सी बात है इसमें। तो डेफिनेशन इन्होंने क्या दे रखी है, अलग भी होगा, पहले इस वाले को ख़त्म कर लो, ठीक है, इस वाले को कर लो पहले अलग, बाकी भी करवाएंगे आपको, ठीक। तो यहाँ पे आपको टर्म दे रखी है कि जो हमारे नॉन बायोडिग्रेडेबल, नॉन बायोडिग्रेडेबल कौन से पेस्टिसाइड्स होते हैं, नॉन बायोडिग्रेडेबल कौन से होते हैं, जो क्या है हमारे बैक्टीरियाज जो हैं, ठीक है, या जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं उनके द्वारा जो क्या होंगे, टूटेंगे नहीं, ठीक है, सिंपल कंपाउंड में नहीं कन्वर्ट होंगे, ठीक है, या उनको वो डिस्ट्रॉय नहीं कर पाएंगे या उनको खा नहीं पाएंगे, तो वो हमारे क्या होंगे, नॉन बायोडिग्रेडेबल, ठीक। तो उनका क्या होगा कि जब वो एक्यूमुलेट हो जाएंगे ना हमारे फूड चेन में, तो यहाँ पे एक स्पेसिफिक टर्म यूज होती है और उसका क्या नाम है, बायोमैग्निफिकेशन, या फिर बोल सकते हैं बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन, एक और नाम है बायो एक्यूमुलेशन, ठीक है, या बायो कंसेंट्रेशन, ठीक। ठीक, कौन सी टर्म यूज होगी यहाँ पे, बायोमैग्निफिकेशन, ठीक है, बायोमैग्निफिकेशन यहाँ पे टर्म यूज होगी। या फिर हम एक और चीज लिख सकते हैं bio contamination, bio contamination, but ज़्यादातर बच्चे, ज़्यादातर बुक्स में सिर्फ बायोमैग्निफिकेशन ही दे रखा होता है, ठीक है। तो हमें एक यहाँ पे टर्म यूज़ करते हैं कौन सी, कि जब कोई भी नॉन बायोडिग्रेडेबल सब्सटेंस है वो हमारे किस में, फूड चेन में एंटर करता है और वो इंक्रीज होता है हर ट्रॉफिक लेवल पे जैसे आप बढ़ते हो, ठीक। तो इसमें एग्जाम्पल क्या दी है हमने, इसमें एग्जाम्पल है हमारी जैसे डीडीटी, ठीक है, ये क्या है, एक पेस्टिसाइड है, ठीक है। तो उसको क्या है, ये किस लिए यूज होता है, पेस्ट को मारने के लिए, पेस्ट को किल करने के लिए ये यूज होता है। लेकिन जब ये एक्यूमुलेट कैसे होता है, अब हम देखते हैं और क्वेश्चन क्या पूछा है पहले, ठीक है, या फिर single use plastic should be avoided by, ठीक है, पहले हम इसको एक्सप्लेन कर लेते हैं, ठीक। इसमें क्या दे रखा है इन्होंने, देखो मैंने आपको बोला कि डीडीटी, ठीक है, डीडीटी ये है, इसको एज अ पेस्टिसाइड यूज करते हैं, है ना। हाँ, बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन, बिल्कुल। तो डीडीटी जो है ये हमारा एक बायोलॉजिकल वो है, मैग्निफिकेशन है, ठीक है, बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन में इसको वो करते हैं। डीडीटी, सॉरी डीडीटी जो है ये हमारा क्या है, पेस्टिसाइड है, ठीक है। तो पेस्टिसाइड क्या करेगा कि जब आपने किसी, मान लो ये आपकी फील्ड है, ठीक है, यहाँ पे आपने अपनी खेती लगा रखी है और अपनी खेती में आपने क्या दिया, डीडीटी डाल दिया, वहां पे पेस्ट हो रहे थे बहुत ज्यादा, आपने डीडीटी डाल दिया, ठीक। फिर वो डीडीटी रन ऑफ होके किसी वाटर बॉडी में चला जाएगा। आपके आसपास वहां पे क्या है, एक तालाब है, ठीक है, पॉन्ड है कोई, ठीक है, वाटर, ठीक है। अब इस पानी में चला जाएगा वो। अब पानी में क्या क्या होता है, जू प्लैंकटॉन्स होंगे, ठीक है, जू प्लैंकटॉन्स होंगे तो वो इसको लेंगे, ठीक है, जू प्लैंकटॉन्स इसको खाएंगे। जू प्लैंकटॉन्स को कौन खाती है, हमारी जो स्मॉल फिशेज होंगी वो खाएंगी इसको, ठीक, उसको खाएंगी हमारी स्मॉल फिशेज, ठीक है। स्मॉल फिशेज को खाएंगी हमारी लार्ज फिशेज, बड़ी वाली मछलियां खाएंगी। और फिश को कौन खाएगा, हमारा फिश ईटिंग बर्ड्स, ठीक है। और इसमें सबसे ज्यादा डीडीटी, ये जो डीडीटी जा रहा है यहाँ से, ठीक है, सबसे ज्यादा कंसंट्रेशन किसमें होगी, इसमें, क्योंकि अल्टीमेटली किसमें जा रहा है ये, इसमें सबसे ज्यादा किसमें इकट्ठा हो रहा है, एक्यूमुलेट किसमें हो रहा है, इसमें। तो ये क्या हो गया, एक फूड चेन में एंटर कर गया डीडीटी, ठीक है, समझ गए बात, इतनी सी ही बात थी ये। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, कंसंट्रेशन इंक्रीज हो रही है, इंक्रीज कंसंट्रेशन ऑफ डीडीटी, ठीक। चलिए आज की क्लास के लिए इतना ही बच्चों। अगर आपको सेशन अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें, इसको चैनल, इसको शेयर करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि इसी से रिलेटेड जो भी वीडियोस आपको आएंगी उनकी अपडेट मिलती रहे आपको, है ना। हम और भी बहुत सारे सैम्पल पेपर करवाएंगे और उनके साथ आपको ये सारे सैम्पल पेपर सॉल्व करने हैं। सैम्पल पेपर बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, ठीक है। अगर आप पढ़ लेते हो और आपको कुछ आइडिया ही नहीं कि किस टाइप का क्वेश्चन आएगा, सो वहाँ पे भी आपके कहीं ना कहीं स्कोर डाउन होने के चांसेस रहते हैं, तो इसलिए सैम्पल पेपर ज़रूर करने हैं और बाकी भी जो इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है वो आपके पास आती रहेगी। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक। तो चलिए आज की क्लास के लिए इतना ही। Thank you for your patience learning. Until we meet next, be happy and keep learning.